Live. Hello everyone, good morning to all of you, welcome to engineers Wallah. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूं बहुत बहुत अच्छे होंगे। एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर जबरदस्त तरीके की एनर्जी दिखनी चाहिए। It's our first class DDA JE के लिए हम लोग पढ़ रहे हैं, but it is also useful for SSC JE, NHPC and other JE and AE exams. तो एक बार कमेंट बॉक्स में जबरदस्त तरीके की एनर्जी दिख जानी चाहिए। Then हम लोग शुरू करेंगे इसको काफी एनर्जेटिक वे में, और स्टोन चैप्टर का एकदम कंप्लीट डिटेल मैं आपको इस सेशन में बताने वाला हूं। एक बार कमेंट बॉक्स में आप लोगों का प्यार दिख जाना चाहिए और हम लोग इसको जल्दी से शुरू करेंगे विद इन टू और थ्री मिनट। तो एक बार आप लोग जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि आप लोगों की तैयारी कैसी है। जो ssc je वाले बच्चे हैं <clears throat> या हमारे पेड बैचेज में जो बच्चे पढ़ रहे हैं, उन सभी को इस क्लास में काफी ज्यादा सरप्राइजेस मिलने वाले हैं। सो बी रेडी, मैं काफी डिटेल में आप लोगों को ये बताऊंगा, ठीक है ना। तो एकदम नया नवेला सा एकदम फॉर्मेट आपको दिखाई दे रहा होगा आप लोगों के कई सारी चीजों को क्लियर करने के लिए। लाइक ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग सा दिख रहा है ना स्क्रीन, तो ऐसा ही इंटरेस्टिंग इस सेशन को बनाने का हमारा काम रहेगा। सो बी रेडी गाइस। तो देखेंगे एक बार जल्दी से। सबसे पहले DDA JE civil crash course है ये। अब क्रैश कोर्स का आप मतलब समझते हो कम समय में ज्यादा कंटेंट कैसे पढ़ते हैं, आपको समझ में भी आएगा कि रिवीजन कैसे होगा। दूसरी चीज, इसमें मैं आपको theory as well as questions दोनों सॉल्व कराऊंगा। सो आप लोग सेशन में लगातार बने रहिएगा, एकदम हाई एनर्जी रखेंगे स्टार्टिंग से लास्ट तक, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि ये दो घंटे कितने इफेक्टिव हमारे लिए हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करेंगे। एक बार कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए कि सर हम लोग शुरू कर सकते हैं and we are extremely ready with high energy. जल्दी से एक बार बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर, फिर मैं शुरू करूंगा इस चीज को। ओके सर, हम भी आए हैं रिवीजन करने के लिए, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया, रिवीजन के लिए आए हैं, वेरी नाइस। ये बताओ कौन कौन पहली बार पढ़ रहा है bmc को, है कोई ऐसा? और दूसरी चीज, पाठक सर के लिए कितना प्यार है आपके मन में वो भी एक बार दिखा दीजिए, और पाठक सर से bmc किस किसने पढ़ रखी है और किस लेवल की पढ़ी है वो भी एक बार बता दें। चलिए हम लोग शुरू करेंगे bmc में स्टोन चैप्टर को। काफी सारे बच्चों का ये पॉइंट था कि सर आपको cement स्टार्ट करना चाहिए था, बट नहीं, हम लोग यहां से शुरू करेंगे। टफ चैप्टर है, एग्जाम में सबसे ज्यादा आने वाला चैप्टर है, ठीक है। चलिए वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। तो सबसे पहला, सबसे पहली जो आपकी क्लास रहेगी, देख रहे हो एकदम जबरदस्त है, bmc का पहला टॉपिक हम, हम, हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। सबसे मेन पॉइंट है कि यहाँ पे हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, टुडेज टारगेट पहले समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले टुडेज टारगेट समझते हैं, इन this class हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं पहले इस क्लास के अंदर, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे एक बार, ठीक है। ओके, रिवीजन और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है सर, बिल्कुल रिवीजन और क्वेश्चन प्रैक्टिस दोनों होंगी, ठीक है। ओके चलिए, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शानदार। देखेंगे एक बार, Basics of the rock and the classification. Basics समझेंगे रॉक का और उसका क्लासिफिकेशन, लाइक स्टोन या रॉक मान लीजिए, उनका क्लासिफिकेशन समझेंगे। देन उसके बाद second is the process of stone. Stone की क्या प्रोसेस है, स्टोन को कैसे अचीव किया जाता है, स्टोन को कैसे बाहर निकाला जाता है, उसके बारे में डिस्कशन करूंगा। देन उसके बाद test of the stone, stone के क्या क्या टेस्ट होते हैं उनके बारे में डिस्कशन करूंगा। देन उसके बाद में important stone and their uses, कौन कौन से ऐसे स्टोन्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ स्टोन है और उनके यूजेस के बारे में हम लोग यहां पे बात करेंगे। समझ में आ गया? क्लियर है सभी को? वेरी नाइस। चलिए अब हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिएगा एक बार, सबसे पहले ये बात समझ में आ गई, हम लोग building मटेरियल पढ़ रहे हैं, स्टोन चैप्टर को पढ़ रहे हैं। दूसरी चीज, हम लोग स्टोन चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। So be ready guys, be ready. Start करते हैं। सबसे पहले इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे, मजा आता जाए क्लास में तो बताते हुए चलना, मजा आता जाए क्लास के अंदर तो कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए, दिल विल हार्ट वर्ड आग वाग सब लगा दिया करो क्लास के अंदर, मुझे एनर्जी बनी रहनी है, ठीक है। क्लास के अंदर मुझे बोलने की जरूरत ना पड़े, आप लोगों का ये जो फेथ है, ये जो भरोसा है, इसे टूटने नहीं दूंगा। It's promise from Pathak sir side, ठीक है। Let's start our session. देखेंगे एक बार सबसे पहले क्या कह रहा हूं मैं, जितने भी बेटा civil engineering स्ट्रक्चर होते हैं, जितने भी civil engineering स्ट्रक्चर होते हैं, सबके सब बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। आपके घर में पत्थर लगा होगा, ईंट लगी होगी, cement लगा होगा, सैंड लगी होगी, एग्रीगेट लगा होगा, प्लास्टिक लगा होगा, कांच लगा होगा, या फिर ग्लास कह सकते हो, ग्लास लगा होगा, स्टील लगी होगी, आरसीसी के रूप में भी लगी हो सकती है, या फिर सीधा कोई एल्यूमिनियम फ्रेम, एल्यूमिनियम लगा होगा। इस इसके अलावा आपके घर में और कौन सा कौन सा मटेरियल है बताओ जरा। डीपीसी लगा होगा, पेंट लगा होगा, डिस्टेम्पर लगा होगा, बात सही है, एकदम कवरिंग मटेरियल के फॉर्म में कई कई घरों में वार्निश भी होता है, फर्नीचर में टिम्बर यूज किया गया होगा। तो बेटा ये सारे के सारे जो मटेरियल हैं, क्या कह रहा हूं मैं, सारे के सारे जो मटेरियल हैं उन सभी मटेरियल का जो कॉम्बिनेशन होता है उसी से आपका एक building स्ट्रक्चर तैयार होता है, ठीक है ना। तो ये सारा क्या है बेटा, कॉम्बिनेशन है। जैसे आपके घर में ब्रिक लग गई, स्टोन लग गया, ये सारे मटेरियल, ब्रिक है, cement है, कंक्रीट है, सैंड है, रेनफोर्समेंट है, ग्लास है, प्लास्टिक है, वुड है और टाइल्स है, ठीक है। ओके, वेरी नाइस। देखो एक बार किसको मैं दिखाता हूं, आपसे मिला देता हूं, सुबह सुबह मजा आ जाना चाहिए। एक बार यशवंत सर मेरे साथ में है, सो एक बार यशवंत सर के लिए जबरदस्त एकदम एनर्जी दिख जानी चाहिए कमेंट बॉक्स के अंदर, फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे इस चीज को, ठीक है। चलिए, आज सर पहली क्लास है और आज हम लोग एकदम धमाल मचाने वाले हैं। आज से DDA JE और चाहे कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, मजा आने वाला है हर सब्जेक्ट के अंदर इसी तरीके का, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं आगे, बिल्कुल। तो देखें बेटा, brick, cement, concrete, sand, reinforcement, glass, plastic, wood, tiles, ये सभी जो मटेरियल्स होते हैं इन सभी मटेरियल्स को मिलाकर के एक building स्ट्रक्चर तैयार होता है। बात सही है बेटा? चलिए बहुत ही बढ़िया। तो देखो एक बार यहाँ पे लिखा हुआ है all the civil engineering structures are the combination of different type of material. जितने भी आप लोगों के पास में civil engineering मटेरियल्स होते हैं वो आप लोगों के डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बने होते हैं। ठीक है बेटा, जैसे कि ब्रिक है, cement है, सैंड है, कंक्रीट हो गया, reinforcement, glass, plastic, wood and tiles. Got it? समझ में आया बच्चों को? बहुत ही बढ़िया। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे सर। देखिए अभी जो डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल्स हैं ये building स्ट्रक्चर में किस तरीके से होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। ओके, क्लियर है? देखो on the basis of their use in the field of construction, अगर हम लोग यूजेस के आधार पर देखें तो building मटेरियल जो होती हैं उनको कितने टाइप्स में डिवाइड किया गया है या कितने तरीके के आपके मटेरियल्स होते हैं। सबसे पहले बात करेंगे building मटेरियल्स को। देखो एक होते हैं सॉलिड मटेरियल्स, एक होते हैं building बाइंडिंग मटेरियल, एक होते हैं बेटा प्रोटेक्टिव मटेरियल्स। गॉट इट? समझ में आ रही कहानी? मतलब कि मैंने बोला कि एक स्ट्रक्चर है, उस स्ट्रक्चर को अलग अलग टाइप ऑफ मटेरियल के कॉम्बिनेशन से हम लोग बनाते हैं। ओके, चलिए अब आगे बढ़ेंगे तो यहां पे लिखा हुआ है कि सर यहां पे तीन तरीके के आपके मटेरियल्स होते हैं। एक है solid material, binding material, protective material. Solid material वो मटेरियल होते हैं जिनसे बेसिकली स्ट्रक्चर का एक रिजिड फ्रेम तैयार किया जाता है, जैसे कि ब्रिक है, टिम्बर है, स्टील है, आयरन है। ये क्या है बेटा? सॉलिड building मटेरियल के रूप में जाने जाते हैं। समझ में आ रहा है सभी को? एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बता देंगे, जरूर बता देंगे, ठीक है। ओके चलिए आगे बढ़ेंगे। बाइंडिंग मटेरियल कौन से होते हैं? ऐसे मटेरियल जो दो मटेरियल को आपस में बांध के रखने का काम करते हैं, बॉन्डिंग करने का काम करते हैं। क्या लिखा हुआ है? Clay, lime, cement, bitumen, asphalt, coal, tar, ETC. मतलब कि क्ले हो गया आपका, लाइम है, cement है, बिटुमिन है, एसफाल्ट है, कोल है, तार, ये सभी क्या है बेटा? बाइंडिंग मटेरियल है, बांध के रखने का काम करते हैं। कौन से? ये वाला material. Next is the protective material. अब देखो प्रोटेक्टिव मटेरियल को देखेंगे तो प्रोटेक्टिव मटेरियल कैसे, जैसे आपके स्ट्रक्चर पे पानी से, मान लो लकड़ी का आपने गेट लगाया, अब वो पानी से फूल जाएगा तो उसको बचाने के लिए क्या करोगे? पेंट करोगे। तो क्या लिखा हुआ है? प्लास्टर। दीवार को बचाने के लिए क्या करते हो? प्लास्टर। वो एक प्रोटेक्टिव मटेरियल की तरह काम कर रही है तो उसको प्लास्टर। दूसरा पेंट, पेंट भी क्या करता है? दीवार को, या फिर तुमने गेट पे किया है तो गेट को, या वुड लकड़ी के एक सरफेस के ऊपर, आयरन के सरफेस पर कर रहे हो तो रस्टिंग से बचा रहा है, रस्टिंग समझते हो, जंग वगैरह से बचा रहा है, ठीक है। ऐसी वार्निश भी फर्नीचर की ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है, लंबे समय तक चलाने के लिए प्रोटेक्टिव मटेरियल की तरह यूज किया जाता है। डिस्टेम्बर, बिटुमिन, टार और एस्फाल्ट, तीन ऐसे नाम है। देखो यहां पे देखो, बिटुमिन, एस्फाल्ट और टार, ये आपके बाइंडिंग मटेरियल का भी काम करते हैं, ये आप लोगों के प्रोटेक्टिव मटेरियल का भी काम करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया, ठीक है।
वाटर नॉट बेटा, वाटर आपका बाइंडिंग मटेरियल नहीं है, वाटर आपका बाइंडिंग मटेरियल नहीं है, वो एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है, ठीक है ना, क्लियर है सभी को, वो एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। चलिए अब ये बात समझ में आ गई सर, building मटेरियल मतलब कोई भी एक civil engineering स्ट्रक्चर होता है, जितने भी civil engineering स्ट्रक्चर होते हैं वो अलग अलग टाइप के मटेरियल के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। दूसरा पॉइंट सर हमने ये समझा कि जो building मटेरियल्स होते हैं on the basis of their use in the construction field, वो आपके कुछ तीन तरीके के होते हैं, solid material, binding material, protective material. ये समझ में आ गया। अब इसके बाद में on the basis of their origin, origin के आधार पर आप लोगों के कितने, ओरिजिन के आधार पर आप लोगों के कितने यहां पर टाइप्स होते हैं मटेरियल के। पहला ऑर्गेनिक मटेरियल्स, दूसरा है इनऑर्गेनिक मटेरियल्स। ऐसे मटेरियल जिनमें कार्बन की उपस्थिति होती है उनको हम लोग ऑर्गेनिक मटेरियल कहते हैं, और ऐसे मटेरियल जिनके अंदर कार्बन की उपस्थिति नहीं होती, कार्बन प्रेजेंट नहीं होता मेरे प्यारे बच्चे, उसे हम लोग कहते हैं इनऑर्गेनिक मटेरियल, ठीक है। Organic material, the material which contain the carbon, एक ऐसे मटेरियल जिनके अंदर कार्बन पाया जाता है उसे हम लोग कहेंगे कार्बनिक या ऑर्गेनिक मटेरियल। तो इससे, इसके एग्जांपल क्या है, स्टील, टिम्बर, प्लास्टिक, इन सभी में कार्बन पाया जाता है। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट समझेंगे, material which doesn't contain the carbon, जिसमें कार्बन नहीं पाया जाता उसमें आयरन है, स्टोन है, ब्रिक है, ये सभी के अंदर आपका कार्बन नहीं पाया जाता। आप बोलोगे बहुत सारे बच्चों सर आयरन के अंदर तो कार्बन पाया जाता है, नहीं बच्चे, आयरन के अंदर जो कार्बन होता है वो एक तरीके का कह सकते हो एक मटेरियल है जिसकी मात्रा के कम या ज्यादा होने के ज्यादा होने के आधार पर हम लोग स्टील के टाइप को डिसाइड करते हैं। लेकिन मेनली अगर आपके पास जितना कम आपके पास में कार्बन कंटेंट होता है आपके आयरन के अंदर, उसके आधार पर स्टील की डक्टिलिटी डिसाइड की जाती है। आप लोगों को ये चीज पता होगी बहुत अच्छी से, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो यहां तक बेटा समझ में आ गया। अब हम लोग मेनली अपना देखते हैं रॉक के बारे में। क्या समझते हैं बेटा रॉक के बारे में? कमेंट बॉक्स में एक बार आ जाना चाहिए बेटा, समझ में आ गया यहां तक, क्लियर है सभी को? Okay sir, just qualified in prelims JE civil Odisha वाले में, preparing for mains, very nice, बहुत बढ़िया बेटा, लगे रहो हो जाएगा सब, लगे रहो बस हो जाएगा, सारा कुछ क्लियर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अभी हम लोग। क्या लिख रहा है सर? लिखा हुआ है sir the rock classification of rock समझेंगे। सबसे पहले मैंने क्या बोला था, हम लोग क्लासिफिकेशन एंड टाइप बेसिक समझेंगे रॉक्स का, क्लासिफिकेशन समझेंगे। क्लासिफिकेशन से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में हमेशा आते रहे हैं, ठीक है ना। समझ में आ गई बात? स्टार्ट करें। क्या लिखा हुआ है, बात समझ में आई थी अभी? civil engineering मटेरियल क्या है, उनके अलग अलग टाइप में हम लोग कैसे उनको क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं, बात समझ में आ गई। तीसरा जो पॉइंट है वो अब यहां पे आ गया classification of the rocks. Rocks के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे हम लोग, सबसे पहले हम लोग देखेंगे, ओके, सर कार्बन आयरन में कार्बन कंटेंट वाला समझ नहीं आया, सिंपल तरीके से बात समझते हैं। देखो अगर कार्बन जो आपके पास में आयरन होता है ना, वो शुद्ध रूप में उपलब्ध नहीं होता, वो ना ओर्स के रूप में, यानी कि ओर्स मतलब उसके अयस्कों के रूप में वो उपलब्ध होता है। अब अयस्क जो होते हैं उनको हम लोग निकाल लेते हैं कहां से, हम लोग उसको खदानों से निकाल लेते हैं, उसकी माइनिंग से निकाल लेते हैं। अब उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको हम लोग धीरे धीरे उसका अलग अलग, जैसे अलग अलग ओर्स मिल जाएंगे, हेमेटाइट मिलेगा, सीडेराइट मिलेगा, लिमोनाइट मिलेगा, ये अलग अलग टाइप के आपके अयस्क होते हैं, ओर्स होते हैं। उनको निकालने के बाद कार्बन कंटेंट की उपस्थिति के आधार पर हम उनको शुद्ध करते करते स्टील का उत्पादन करते हैं, स्टील का प्रोडक्शन करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। बात क्लियर है? ये बोल रहा हूं मैं कि कार्बन कंटेंट की उपस्थिति के आधार पर आयरन को धीरे धीरे हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग टाइप की स्टील उससे बनाते हैं, ये मतलब था, ठीक है। चलिए ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। लिखा हुआ है the rocks may be classified on the basis of their geological formation, physical characteristics and the chemical composition as shown in figure. मतलब कि अगर कोई आप लोगों से ये पूछता है कि सर आपके पास कितने टाइप के कितने टाइप के आपके पास में रॉक के क्लासिफिकेशन होते हैं, तीन तरीके से रॉक क्लासिफाइड की जाती है, ध्यान रखिएगा। पहला जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, दूसरा फिजिकल क्लासिफिकेशन, तीसरा केमिकल क्लासिफिकेशन। क्लियर है? क्लियर समझ में आ गया आप लोगों को? क्लियर समझ में आ गया? चलिए अब देखो यहां पे क्या बोल रहा हूं मैं, रॉक्स के अंदर जियोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल तीन तरीके का क्लासिफिकेशन होता है रॉक्स का। अब यहां पे मैंने ऊपर इस लाइन को इस तरीके से लिखा है कि rocks may be classified on the basis of their geological formation. Rocks को हम लोग जियोलॉजिकल फॉर्मेशन के आधार पर, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर और केमिकल कंपोजिशन के आधार पर हम लोग यहां पर समझते हैं या फिर क्लासिफाई करते हैं। अब यहां पे रॉक्स तीन तरीके का आपके सामने दिखाई दे रहा है। फर्स्ट आपका है जियोलॉजिकल, फिजिकल, केमिकल। सबसे पहले जियोलॉजिकल जब हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ पे तीन नाम आपको पढ़ा रहा हूं, इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में लिखेंगे जियोलॉजिकल और उसके आगे लिखेंगे, उसके आगे लिखेंगे I S M. जल्दी से बताएंगे। सबसे पहले क्या करोगे आप लोग, जल्दी से देखें क्या करना है आप लोगों को, मैं बताता हूं। आप लोगों ने यह करना है कि सर सबसे पहले लिखना है जियोलॉजिकल, सबसे पहले आप लोगों को लिखना है जियोलॉजिकल, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे जियोलॉजिकल और उसके बाद लिखेंगे इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक। आईएसएम लिखेंगे जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है ना, इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक। ओके, अब इनके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे। Next is rock physical classification को देखेंगे तो स्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड, फॉलिएटेड रॉक, इनको अभी इन्हीं से कंबाइन करूंगा, डोंट वरी, बहुत जबरदस्त तरीके से आपको बताऊंगा। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे सर केमिकल क्लासिफिकेशन तीन तरीके का होगा, आर्जिलेसियस, कैल्सीरियस और सिलीसियस। आर्जिलेसियस, कैल्सीरियस, सिलीसियस, इनको भी आपस में, तीनों को आपस में इंटररिलेट करके आप लोगों को समझाऊंगा एक बढ़िया तरीके से सिस्टमैटिक वे में, डोंट वरी। चलिए अब एक एक करके आगे समझने की कोशिश करते हैं। रिवाइज भी कराता हुआ चलूंगा क्लास के अंदर क्या क्या पढ़ चुके हैं। तो civil engineering मटेरियल कॉम्बिनेशन होता है, डिफरेंट आपके क्लासिफिकेशन है इनके यूजेस के आधार पर और इनके कॉम्बिनेशन मतलब कि इनके ओरिजिन के आधार पर। फिर आपका क्लासिफिकेशन कुछ इस तरीके से है। अब हम लोग सबसे पहला क्लासिफिकेशन देखेंगे। कुछ क्लासिफिकेशन इनके कुछ बेसिक क्लासिफिकेशन भी होते हैं, उनको भी हम लोग समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले देखेंगे लिखा हुआ है स्टोन के बारे में। स्टोन लिख दीजिए, चाहे आप इसको रॉक लिख दें, ठीक है, क्योंकि रॉक से ही आपके स्टोन्स आपके यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। देखेंगे सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, stone are derived from rocks. पहली बात तो स्टोन को हमेशा हम लोग रॉक से ही ड्राइव करते हैं, रॉक से निकालते हैं स्टोन्स को। दूसरा point, rocks are non homogeneous. Rocks जो होती हैं वो नॉन होमोजीनियस टाइप की एक स्ट्रक्चर होती है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ऐसे स्ट्रक्चर जो होमोजीनियस का मतलब क्या है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे सभी बच्चे, what is the meaning of the homogeneous. सब जल्दी से बता बेटा, बताऊंगा। जियोलॉजिकल, केमिकल, सारे क्लासिफिकेशन मैं आपको अब एक्सप्लेन कर रहा हूं धीरे धीरे, यही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा धैर्य रखिए, सब कुछ आएगा समझ में। जल्दी से पहले कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे होमोजीनियस का मतलब क्या है, और दो चीजों का मतलब बताएंगे आप। दो चीजें जरूरी हैं, एक है आपका आइसोट्रॉपिक, आइसोट्रॉपिक, और एक बताएंगे आप लोग मुझे होमोजीनियस। क्या बताएंगे? एक बताएंगे आप लोग आइसोट्रॉपिक और एक बताएंगे होमोजीनियस, ठीक है। होमोजीनियस आप लोग दो नाम आप लोग मुझे बताएंगे, इसका क्या मतलब होता है, आइसोट्रॉपिक का क्या मतलब है, होमोजीनियस का क्या मतलब है, जल्दी से बताएंगे बेटा। यूनिफॉर्म कैसे पता है? कोई बच्चे को ये नहीं पता यूनिफॉर्म क्या है, है ना सर। नोट्स बनाने का टाइम दीजिए, नहीं कर पा रहे बेटा। नोट्स आप लोगों को मिलेंगे पीडब्ल्यू ऐप के ऊपर, जैसी क्लास कंप्लीट हो जाएगी कंप्लीट नोट्स आपको पीडब्ल्यू ऐप के ऊपर मिल जाएंगे। ऐसी कोई चीज नहीं है जो नोट्स में नहीं लिखी हुई, डोंट वरी, ठीक है। चलिए, ये रिवीजन मोड पे चल रही चीजें, तो आप उसको उस तरीके से लेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है। वेरी नाइस। क्या लिखा है? Property are same in all direction, property are same in all direction, same material, uniform, made up of the part that are all of the same type. Okay, property same in the all direction, property same in the all direction, सारे पॉइंट्स पर या एक पॉइंट पर? एक पॉइंट और है मेरे पास, सारे पॉइंट पर या एक पॉइंट पर? सारे पॉइंट पर या एक पॉइंट पर, जल्दी से बताइए। सारे पॉइंट पर या एक पॉइंट पर? सारे पॉइंट पर या एक पॉइंट पर? सारी प्रॉपर्टी आपने लिखा, all the properties are same, all the property are the same, तो एक पॉइंट पर या सारे पॉइंट पर? जल्दी से बताएंगे मुझे, सारे पे। अरे भाई सोच समझ के तो बोलो थोड़ा। वन पॉइंट पर। अच्छा मुझे दो पॉइंट बता दो जल्दी से। एक बॉक्स है, ठीक है, ये एक मटेरियल है कोई भी, और ये इस मटेरियल के पार्टिकल है, मान लो एक दो तीन चार पांच मटेरियल है मान लो, यहां पे भी एक दो तीन चार पांच है। अब मुझे इतना बताओ, मैंने मान लो ये कर दिया कि एक डायरेक्शन में हर एक पॉइंट पर ऐसे इस तरीके से मैंने बना दिया, एक डायरेक्शन में सभी पॉइंटों पर प्रॉपर्टी सेम, और एक मैंने ऐसा बनाया कि एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम, एक पॉइंट पर, ओनली वन पॉइंट, एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम। जल्दी से मुझे बताएंगे, जल्दी से मुझे बताएंगे अगर आपके पास में ये जो है वो होमोजीनस है या फिर आपका आइसोट्रॉपिक है। जरूरी नहीं है मैं सही लिखा हूं, गलत भी लिख सकता हूं। सारे पॉइंट पर होमोजीनियस एंड वन पॉइंट पर आइसोट्रॉपिक, एक पॉइंट पर एक डायरेक्शन में सभी पॉइंट पर होमोजीनियस होता है। ये कहना चाह रहे हैं आप लोग, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे बेटा क्या होता है property same at a one point. क्या बोलेंगे उसको बेटा, क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ क्या बोलेंगे। एक डायरेक्शन में सभी पॉइंटों पर, नीचे वाला वन पॉइंट, इसको होमोजीनियस कहेंगे, ठीक है बेटा। ये बात ध्यान रखना, गलत नहीं करना, ठीक है। देखो सुनो ध्यान से, सभी पॉइंटों पर एक डायरेक्शन में अगर प्रॉपर्टी सेम है आइसोट्रॉपिक होगा। एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम होमोजीनियस होगा। सभी पॉइंट पर सभी डायरेक्शन में property same isotropic and homogeneous होगा। बात समझ में आ रही है, समझ में आ रही है। Same particle at different point in the particular direction is homogeneous, one point is homogeneous, बिल्कुल सही कहा बेटा। एक पॉइंट पर सभी डायरेक्शन प्रॉपर्टी सेम होमोजीनियस, सभी पॉइंटों पर एक डायरेक्शन प्रॉपर्टी सेम आइसोट्रॉपिक, सभी पॉइंटों पे सभी direction property same isotropic and homogeneous. तो अब इसके बारे में हो गया क्लियर। अब देखेंगे, सुने इस बात को ध्यान से जरा। अच्छा एक काम करता हूं, इसको बना रहने देता हूं, ठीक है। अब सुनेंगे ध्यान से एक बार बेटा, सुनो आगे क्या लिखा हुआ है। स्टोन जो होते हैं रॉक से निकाले जाते हैं। जो आपके पास में स्टोन होता है वो रॉक्स जो होते हैं वो आपके हो, नॉन होमोजीनियस होते हैं, मतलब कि इनके हर एक पॉइंट के ऊपर सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टी सेम नहीं होती है। बात क्लियर समझ में आ गई है? क्या बोला मैंने? सभी डायरेक्शन में हर एक पॉइंट पर अलग अलग पॉइंट के ऊपर सभी डायरेक्शन में जो प्रॉपर्टी होती है वो सेम नहीं होती है, इसलिए इनको बोला गया नॉन होमोजीनियस। आपने देखा भी होगा रॉक जो होती है टेढ़ी मेढ़ी उल्टी सीधी उबड़ खाबड़ होती है कि नहीं होती? बिल्कुल सही बात है। चलो अब आगे पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। देखिए एक बार, सबसे पहले हम लोग मिनरल के आधार पर देख रहे हैं। अब आप बोलोगे सर आपने अभी तीन क्लासिफिकेशन बताई, बेटा ये वो क्लासिफिकेशन है जिनको पढ़ने के बाद ही आपको वो सारी क्लासिफिकेशन समझ में आएंगे। These are the basic classification, समझेंगे एक बार ध्यान से। सुनो बेटा, अकॉर्डिंग टू मिनरल, मतलब कि मिनरल की उपस्थिति के आधार पर स्टोन कितने टाइप के होते हैं। तो मिनरल की उपस्थिति के आधार पर स्टोन आपके सिर्फ और सिर्फ दो, या स्टोन बोलो या रॉक बोलो, दो तरीके के आपके होते हैं, ठीक है। ओके, पूरे बताऊंगा बेटा, डोंट वरी। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? मोनो मिनरल रॉक। क्या लिखा हुआ है? मोनो मिनरल रॉक। और दूसरा पॉली मिनरल रॉक। तो मोनो मिनरल रॉक, मोनो का मतलब होता है बेटा वन। क्या होता है? मोनो का मतलब होता है बच्चे वन। क्या मतलब होता है मोनो का? वन। और पॉली का मतलब होता है, पॉली का मतलब होता है more than, more than one, या फिर more than two, more than two.
वन बोल दो या फिर मोर देन वन, ठीक है, समझ में आया? तो मैंने क्या बोला, ऐसे रॉक्स जिनमें एक ही मिनरल पाया जाएगा। क्या बोला मैंने? ऐसी रॉक जिनमें मिनरल्स पाया जाएगा। मिनरल का मतलब होता है बेटा खनिज, जिससे बना हुआ होता है। जैसे कि आपके पास में फॉर एग्जांपल कोई भी चीज है, जैसे मान लो आपका गजक जो होती है वो गुड़ से बनी हुई है। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? जो गजक होती खाई होगी ना अपने सर्दियों में, वो किससे बनी होती है बेटा? गुड़ से बनी होती है। तो गुड़ इज द मिनरल फॉर गजक। बात क्लियर है? तो मिनरल का मतलब है जब कोई रॉक आपका सिर्फ एक मिनरल से बना हुआ हो, एक ही मिनरल उसमें पाया जाता है, उसे हम लोग मोनो मिनरल रॉक कहेंगे। और ऐसी रॉक जिनके अंदर एक या एक से ज्यादा मिनरल पाए जाएंगे उसे हम लोग पॉली मिनरल रॉक कहेंगे। बात क्लियर है सभी को? तो मैंने क्या बोला बेटा, जब आपके पास एक ही मिनरल पाया जाएगा रॉक के अंदर तो उसे हम लोग कहेंगे मोनो मिनरल रॉक। जब एक से ज्यादा मिनरल पाए जाएंगे रॉक के अंदर उसे हम लोग कहेंगे पॉली मिनरल रॉक। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये बात समझ में आना चाहिए सर, मोनो मिनरल रॉक क्या लिखा है? Rock which contain only one mineral. ऐसे रॉक जिनमें सिर्फ एक मिनरल पाया जाता है उसे हम लोग कहते हैं मोनो मिनरल रॉक। और ऐसी रॉक जिसके अंदर एक से ज्यादा मिनरल पाए जाएंगे उसे हम कहेंगे पॉली मिनरल रॉक। तो देखो एक बार एक चीज मैं क्लियर कर देता हूं, जो मैं जिस सिस्टमेटिक वे में पढ़ाता हुआ जा रहा हूं, अगर आप सिस्टमेटिक वे में सुनते जाओगे लास्ट आते आते आपको सारा जो क्लासिफिकेशन है वो एकदम कंबाइनली आपको समझ में आ जाएगा। अभी हम लोग चीजों को बिखेर रहे हैं, बाद में समेटेंगे, दिमाग में फिट कर देंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले क्या लिखा है सर, यहां पे एग्जांपल देखें, क्वार्ट्ज। अभी सुनो, सिर्फ सुनो, टेंशन मतलब कि कैसे याद होंगे, वो मेरा याद कराने का मेरा काम है। Quartz, sandstone, pure gypsum, magnesite, ETC. अब एक चीज क्लियर समझो, ये जितने भी नाम मैंने लिखे हैं अभी एग्जाम्पल में, ये सबके सब आप लोगों के सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल्स हैं। किसके एग्जाम्पल हैं बेटा? सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल्स हैं। तो दिमाग में ये फिट करो कि जितनी भी सेडिमेंट्री रॉक होती हैं वो सबके सब आपकी मोनो मिनरल रॉक की कैटेगरी में आती हैं। अब ये बात दिमाग में फिट हो गई कि नहीं हुई, जल्दी से मुझे बताओ। जितने भी आप लोगों के पास में सेडिमेंट्री रॉक होते हैं, सेडिमेंट्री का मतलब है अवसादी चट्टाने। आगे पूरा डिटेल में लंबा सा एक्सप्लेन करूंगा, हर एक चीज क्लियर करूंगा। क्या बोला? जितने भी आपके पास में सेडिमेंट्री रॉक होती है वो सबकी सब पॉलीमिनरल रॉक की कैटेगरी में आती है। क्लियर बात समझ में आ गई? और सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल्स क्या हैं, ये लिखे हुए, quartz, sandstone, pure gypsum, magnesite. अभी एक चार नहीं है, आगे धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे एग्जाम्पल्स आपके। नेक्स्ट सुनेंगे, पॉलीमिनरल रॉक क्या होती है? ऐसी रॉक जिनमें एक से ज्यादा मिनरल पाए जाते हैं। Rocks which contain two और मोर, मतलब दो या दो से ज्यादा मिनरल पाए जाएंगे, उन्हें हम लोग क्या कहेंगे? पॉलीमिनरल रॉक कहेंगे। जितने भी इग्नियस रॉक होती हैं, इग्नियस मतलब होता है आग्नेय चट्टानें, वो सबके सब आपके पास कैसी रॉक होती है? पॉलीमिनरल रॉक की कैटेगरी में आती है। क्लियर समझ में आई बात? ठीक है, तो एग्जाम। अब एक सुनो, जो मैं कह रहा हूं उसको कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए तुरंत। मैं क्या बोल रहा हूं, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, तुरंत एक बार कमेंट बॉक्स में ये बात लिखें। मैं आपको इससे आगे देखना कितनी सारी चीजें याद कराऊंगा और आपके दिमाग में फिट हो जाएगा और क्वेश्चन कुछ भी पूछ ले आप आंसर कभी गलत नहीं करके आओगे। कमेंट बॉक्स में तुरंत आंसर आना चाहिए, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। ऊप आगे पीछे मत करना, जो कह रहा हूं वही सेम टू सेम लिखना। ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, क्या लिख रहा हूं, granite, dolerite, trap, basalt. Comment box में आ जाना चाहिए तुरंत, तुरंत सभी का आना चाहिए ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। जैसे लिखा रखा है ऐसे ही सेम टू सेम लिख दीजिए कमेंट बॉक्स के अंदर। तो जितनी भी बेटा आपकी इग्नियस रॉक होती हैं वो सबके सब आपके पास में पॉलीमिनरल रॉक की कैटेगरी में आती हैं। लेकिन मैं इसके लिए तो नहीं बोला, मैंने सिर्फ इसके लिए बोला, सीक्वेंस में इसको लिखना है, granite, dolerite, trap, basalt, granite, dolerite, trap, basalt. बेटा अगर ऐसे याद करोगे ना, आगे मैं आपको बता रहा हूं कितना फायदा इससे होने वाला है। जल्दी से लिखेंगे ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। मुझे लग रहा है बेटा एनर्जी दिखनी चाहिए, एनर्जी मेरे अंदर दिख रही है कि नहीं दिख रही है? एक बार कमेंट बॉक्स में आग बाग दिल बिल सब छाप दो एक बार जल्दी से, तुरंत एकदम आ जाने चाहिए, ठीक है, रुकना नहीं चाहिए चैट बॉक्स। और सभी को पता होना चाहिए बेटा ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट ये सभी इग्नियस रॉक हैं। तो जितने भी बेटा इग्नियस रॉक होती है वो सब के सब पॉली मिनरल रॉक्स की कैटेगरी में आती हैं। तो अब अगर मैं आपसे ये कहता हूं, एक बार तुरंत ब्लैंक स्क्रीन पे आ जाता हूं, माइंड ब्लैंक कर देता हूं, मैं आपसे पूछता हूं, अब जो मैंने बताया ऐसे माइंड मैपिंग किया करो। Rock sir, stone are derived from rock, stone कहां से मिलते हैं? रॉक से। और रॉक कैसी है बेटा? नॉन होमोजीनियस स्ट्रक्चर है। तीसरा, दो तरीके की रॉक होती है मिनरल के आधार पर, पॉलीमिनरल और मोनोमिनरल। मोनोमिनरल मतलब एक मिनरल पाया जाएगा उसको मोनोमिनरल, और जो पॉलीमिनरल होगा वो दो या दो से ज्यादा मिनरल पाए जाएंगे, उसे हम लोग क्या कहेंगे? This is the this is the polymineral. अब मोनोमिनरल में एक मिनरल पाया जाएगा। जितनी भी सेडिमेंट्री रॉक होती है सबके सब क्या होती है बेटा आपकी? मोनोमिनरल। जितनी भी आप लोगों के पास इग्नियस रॉक होती है कौन सी होती है बेटा आपकी? पॉलीमिनरल रॉक। और मैंने एग्जांपल याद करा दी, पॉलीमिनरल रॉक में इग्नियस रॉक के एग्जांपल क्या याद कराए? Trap, डोले सॉरी ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और बेसाल्ट। क्या याद कराए? ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और basalt, granite, dolerite, trap, basalt, granite, dolerite, trap और बेसाल्ट। दिमाग में फिट करो, निकलेगा नहीं बाहर कभी भी, ठीक है। चलो बेटा यहां तक बात क्लियर हुई, अब आगे सुनते हैं, ये बात एकदम फिट। अच्छा मैं अभी इन एग्जाम्पल पे इसलिए ध्यान नहीं दे रहा क्योंकि यही याद होते जाएंगे आगे, यही बढ़ते जाएंगे, याद हो जाएंगे, टेंशन मत लो, ये लास्ट क्लासिफिकेशन खत्म होते होते दिमाग में छप जाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्लासिफिकेशन समझ में आया एकदम क्लियर, आगे बढ़े सर, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आगे क्या लिखा हुआ है? फिजिकल क्लासिफिकेशन। आगे बेटा फिजिकल क्लासिफिकेशन, तो ये तो हमें बेसिकली एक क्लासिफिकेशन समझना था, एक बेसिक क्लासिफिकेशन है। अब हम लोग समझेंगे किसके बारे में, अब हम लोग समझेंगे फिजिकल क्लासिफिकेशन के बारे में। अब ध्यान होगा आप लोगों को, फिजिकल क्लासिफिकेशन में मैंने आपको बताया था कि जियोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल तीन तरीके की आपकी रॉक होती है, ठीक है ना, जियोलॉजिकल, फिजिकल और केमिकल। अब जिसमें फिजिकल को हम लोग पहले समझने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए एक बार फिजिकल का मतलब ये होता है कि आप अगर उसको देखो, अगर आप उसको देख रहे हो तो देखने से आपको वो किस तरीके की लग रही है, समझ में आ रहा है। जैसे आपने देखा होगा, आप किसी सैंडविच को देखो तो सैंडविच में क्या दिखता है आपको? लेयर्स दिखती हैं। क्या दिखती हैं बेटा? लेयर्स दिखती हैं। दिखती हैं कि नहीं दिखती? बिल्कुल सर। अगर आप एक सेब को देखो तो सेब, एप्पल, एप्पल के अंदर लेयर दिखती है? नहीं दिखती सर, बात सही है। तीसरा, अब समझने की कोशिश करना इस चीज को, ठीक है। तीसरा सुनो बेटा, कई बार तुमने देखा होगा, कई बार ऐसे फ्रूट्स देखे या फिर मटर को ले लो, मटर को तुम बीच में से छील के उसमें से बाहर मटर के दाने निकाल सकते हो, तो कोई ऐसा मटेरियल भी दिखता है जो दो हिस्सों में टूट जाता है, बीच में से टूट सकता है। बात क्लियर है एकदम सभी को? तो यहां पे समझने की कोशिश करेंगे, तीन तरीके के आपके रॉक होते हैं physical classification of the stone के आधार पर या physical classification of the rock के आधार पर। पहला स्ट्रेटिफाइड। स्ट्रेटिफाइड का सीधा सीधा मतलब होता है बेटा परतें पाई जाती हैं। क्या कह रहा हूं मैं? परतें, ठीक है। दूसरा अनस्ट्रेटिफाइड का मतलब ये होता है बेटा परतें नहीं पाई जाती, परतें नहीं होती। और तीसरा फॉलिएटेड का मतलब होता है, फॉलिएटेड का मतलब होता है निश्चित दिशा में टूट जाना। क्या कह रहा हूं मैं? फॉलिएटेड का मतलब होता है निश्चित दिशा में टूट जाना। अभी दिमाग में फिट हो जाएगा, ठीक है ना, दिशा में टूट जाना, टूट जाना। अब सुनना एक बार इस बात को ध्यान से, सुनना एक बार इस बात को ध्यान से। क्या लिखा सर मैंने? स्ट्रेटिफाइड। अब दिमाग में फिट कर दूं तीनों को, फिर एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे। जिसमें परतें, ऐसी रॉक जिनमें परतें पाई जाती हैं स्ट्रेटिफाइड, ऐसी रॉक जिनमें परतें नहीं पाई जाती अनस्ट्रेटिफाइड, ऐसी रॉक जो एक निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति या प्रकृति रखती हैं उनको कहते हैं फॉलिएटेड रॉक। दिमाग में फिट हुआ? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्या बोला मैंने? मैंने आपको ये बोला बेटा, मैंने आप लोगों को ये बोला कि अगर रॉक्स परतें पाई जाती हैं किसी चट्टान में स्ट्रेटिफाइड, परतें नहीं पाई जाती अनस्ट्रेटिफाइड। तीसरा फॉलिएटेड रॉक मतलब जब आपके पास में एक निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति होती है किसकी? चट्टानों की, उन्हें हम लोग कहते हैं फॉलिएटेड रॉक। Got it? अब सुनो इस बात को, जितनी भी बेटा सेडिमेंट्री रॉक होती हैं वो सबके सब स्ट्रेटिफाइड रॉक होती हैं। तो पहले एक बार पढ़ते चलते हैं। Rock which shows the layer formation, ऐसी रॉक जिनमें लेयर पाई जाती हैं उन्हें हम लोग कहते हैं स्ट्रेटिफाइड रॉक। एग्जाम्पल सुनेंगे, देखो अब देखो पिछले वाले एग्जाम्पल से थोड़े एग्जाम्पल बढ़ जाएंगे। देखो पहले क्या एग्जाम्पल्स थे? पहले थे क्वार्ट्ज एंड, देखो जितनी, अच्छा जितनी भी मोनोमिनरल रॉक थी वो सबके सब क्या थी बेटा? सेडिमेंट्री रॉक थी, सही है। आगे मैंने ये लिखा <clears throat> कि सर जितनी भी आपके पास में स्ट्रेटिफाइड रॉक होती है वो कैसी रॉक होती है बेटा? सेडिमेंट्री रॉक होती है, बात सही है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि सेडिमेंट्री रॉक जो होंगी वो आपकी मोनोमिनरल भी होंगी और स्ट्रेटिफाइड भी होंगी? क्या बोला मैंने? जितनी भी आप लोगों के पास मोनोमिनरल रॉक होंगी वो सबके सब आपकी स्ट्रेटिफाइड रॉक भी होंगी, और वो आपकी जितनी भी आपके पास सेडिमेंट्री होंगी वो सेडिमेंट्री रॉक होंगी वो स्ट्रेटिफाइड रॉक भी होंगी और मोनोमिनरल रॉक भी होंगी। क्लियर हो गया? अब एग्जाम्पल थोड़े बढ़ गए, देखो एक बार, limestone, sandstone, chalk, gypsum, laterite, shale, ETC, ये सब किसके एग्जांपल है बेटा? स्ट्रेटिफाइड रॉक। और ये एक्चुअली में किसके एग्जांपल है? सेडिमेंट्री रॉक के। तो जितनी भी सेडिमेंट्री रॉक है वो सब के सब आपके पास स्ट्रेटिफाइड रॉक भी होती है और मोनोमिनरल रॉक भी होती है। क्लियर है?
आगे सुनेंगे अनस्ट्रेटिफाइड रॉक, ऐसी रॉक जिनमें परतें नहीं पाई जाती। अब परतें किसके अंदर नहीं पाई जाती, सुनो, परतें नहीं पाई जाती बेटा आग्नेय चट्टानों के अंदर। तो क्या लिखा है देखो वापस से, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, और एक और नया नाम आ गया डायोराइट। आपको तो सिर्फ यही सीक्वेंस तो आपको यही याद रखना है, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और बेसाल्ट। धीरे धीरे एग्जांपल्स बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे आप समझते जाओगे, ठीक है। तो ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और बेसाल्ट, और एक नया नाम आ गया बेटा डायोराइट। क्या नाम आ गया? डायोराइट। तो जो धीरे धीरे नए जुड़ते जा रहे हैं उन पे दिमाग रखो, लेकिन जैसे जैसे पढ़ाते जा रहा हूं सिर्फ वैसे पढ़ते जाओ। नेक्स्ट पॉइंट, फॉलिटेड रॉक एक नई चीज आ गई। तो मैंने क्या बोला, these rocks which have the tendency to split up in a definite direction. एक ऐसी रॉक जिनकी प्रवृत्ति एक निश्चित दिशा में स्प्लिट अप मतलब टूट जाने की जिनकी प्रवृत्ति होती है, उनको हम लोग कहते हैं फॉलिटेड रॉक। ऐसी रॉक जो एक निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति रखते हैं उन्हें हम लोग फॉलिटेड रॉक कहते हैं। बात क्लियर समझ में आ गई है? बहुत ही बढ़िया। तो ये बात समझ में आई सर। अच्छा, जितने भी बेटा आपके पास मेटामॉर्फिक रॉक होती है, आपको ध्यान होगा स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को क्लासिफिकेशन में बताया था, जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक <clears throat> ये बताया था। अब देखो यहीं से इसके एग्जाम मैंने बोला था इनका इंटर रिलेशनशिप मैं आप लोगों को यहाँ पे बताऊंगा। देखो एक बात बेटा, जो इग्नियस रॉक होती है वो सबके सब आपकी अनस्ट्रेटिफाइड, जो आप लोगों की सेडिमेंट्री है वो सबके सब स्ट्रेटिफाइड, और जो आप लोगों की फॉलिटेड है वो सबके सब कैसी है बेटा, फॉलिटेड रॉक होती है। बात क्लियर समझ में आई है? बात आई समझ में? जितनी भी आप लोगों के पास, मैंने क्या बोला, स्ट्रेटिफाइड मतलब परतें पाई जाती हैं, अनस्ट्रेटिफाइड मतलब परतें नहीं पाई जाती। तीसरा फॉलिटेड मतलब जो एक निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति रखती हैं उन्हें हम लोग फॉलिटेड रॉक कहते हैं। जितनी भी आप लोगों के पास स्ट्रेटिफाइड रॉक हैं, परतें किसमें पाई जाती हैं बेटा, सेडिमेंट्री रॉक्स में। आगे जब मैं आपको सेडिमेंट्री रॉक बताऊंगा सारा कुछ आपस में इंटर रिलेट करने लग जाएगा, सब कुछ दिमाग में फिट होने लग जाएगा, ठीक है बेटा। क्लियर? क्या कह रहा हूं मैं कि यहां पे क्या लिख रहा हूं, सेडिमेंट्री रॉक। जितनी भी आपके पास स्ट्रेटिफाइड रॉक होती है वो सबके सब सेडिमेंट्री रॉक होती हैं, जितनी भी अनस्ट्रेटिफाइड है वो इग्नियस रॉक, और जितनी भी आप लोगों के पास में फॉलिटेड रॉक है वो सबके सब मेटामॉर्फिक रॉक होती हैं। अब थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन यहाँ पे मैं मेटामॉर्फिक के बारे में भी बात करना चाहूंगा। बेटा जो आपके पास में ये जो दो रॉक हैं, इग्नियस रॉक और सेडिमेंट रॉक, एक बच्चा कह रहा है इलेक्ट्रिकल वाला, बेटा आज इलेक्ट्रिकल का एक ओरिएंटेशन सेशन है शाम को आठ बजे, उसको देखना, उसमें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों के बारे में अनाउंस हो रहा है बैच, और वो आप लोगों के लिए ही है, ठीक है ना। तो प्लीज अब बार बार करके इसको डिस्ट्रैक्ट भी ना करें क्लास को, ठीक है। तो मैंने क्या बोला बेटा, मेटामॉर्फिक के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। देखो बेटा, जित जब कभी भी आपके देखो रॉक जो होती है वो दो ही तरीके की है, कौन कौन सी, एक है आपके पास में इग्नियस और एक है आपके पास में सेडिमेंट्री रॉक। जब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक के टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से जो नई रॉक बनेंगी, क्या बोला, जो नई रॉक बनेंगी बेटा उनको हम लोग क्या बोलेंगे, उन्हें हम लोग बोलते हैं मेटामॉर्फिक। जल्दी से मुझे बताएंगे समझ में आई कि नहीं आई बात। मैंने क्या बोला कि बेटा जब भी कभी जब भी कभी दो रॉक हैं आपके पास, एक है आपके पास में इग्नियस रॉक, एक है आपके पास में सेडिमेंट्री रॉक। तो इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक जब इनके टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होता है या करते हैं, और उसके बाद जब एक नई चट्टान बनती है तो नई चट्टान के बनने पर जो एक नई रॉक हमारे पास बनी उसे हम लोग मेटामॉर्फिक रॉक कहते हैं। समझ में आई, क्लियर है बात सभी को? आगे डिटेल में पूरा एक्सप्लेन करूंगा इन तीनों रॉक टाइप के रॉक को। मेन यही रॉक है, इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक। तो सभी की सभी जो आपके पास में जो आपके पास सेडिमेंट्री रॉक है वो सबके सब स्ट्रेटिफाइड रॉक होती हैं। जितनी भी आप लोगों के पास में आ, मतलब जिसमें लेयर पाई जाएंगी, जिसमें लेयर पाई जाएंगी वो स्ट्रेटिफाइड, और लेयर किसमें पाई जाती है, सेडिमेंट्री में। तो सेडिमेंट्री सारी की सारी रॉक स्ट्रेटिफाइड रॉक होती हैं। अनस्ट्रेटिफाइड मतलब इनमें परतें नहीं पाई जाती। जितनी भी आपके पास इग्नियस रॉक है वो सबकी सब आपकी अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है, और जितनी भी आपके पास मेटामॉर्फिक रॉक है वो सबके सब क्या है बेटा, आपकी फॉलिएटेड रॉक है। फॉलिएटेड रॉक का मतलब जो एक निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति रखती हैं, उनको हम लोग क्या कहेंगे, that is known as the, that is known as the foliated rock. Okay, नहीं बेटा तीन दिन, किसने कहा तीन दिन क्लास चलेगी है, किसने कहा तीन दिन क्लास चलेगी? तुम टेंशन मत लो, तुम पढ़ो तो सही यार, तुम पढ़ो तो सही दोस्त, ठीक है। आगे चले हम लोग, आगे नेक्स्ट पॉइंट समझने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है बेटा केमिकल क्लासिफिकेशन। क्या बोला बेटा? Chemical classification. फिजिकल क्लासिफिकेशन सभी को क्लियर है तो एक बार कमेंट बॉक्स में एक बार दिल विल सब बना दोगे। आगे सुनेंगे बेटा हम लोग केमिकल क्लासिफिकेशन। दूसरा, this is the siliceous rock. सबसे पहले क्या लिख रहा है बेटा? This is the siliceous rock सबसे पहले लिख रहा है। सुनेंगे, एस नाम से पता चल रहा है, ऐसी रॉक जिनमें सिलिका मुख्य रूप से उपस्थित होता है। क्या कह रहा हूं मैं? ऐसी रॉक जिनमें सिलिका मुख्य रूप से उपस्थित होता है उनको हम लोग सिलिशियस रॉक कहते हैं। मतलब क्या बोला? In these rocks silica predominate. Predominate का मतलब क्या होता है उसको भी समझे। प्रीडोमिनेट का मतलब होता है मुख्य रूप से उपस्थित। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब होता है बेटा मुख्य रूप से उपस्थित। जब आपके पास में कोई एक मटेरियल आपका या कोई एक खनिज या आपका मिनरल मुख्य रूप से उपस्थित होता है उसे हम लोग कहते हैं प्रीडोमिनेट। ओके, तो मैंने क्या बोला बेटा? मैंने बोला इन रॉक्स के अंदर जो सिलिका है वो प्रीडोमिनेट करती है। नेक्स्ट लिखा हुआ है ये आपकी हार्ड और ड्यूरेबल रॉक होती है, काफी हार्ड होती है, लंबे समय तक चलने वाली रॉक होती है। इसके एग्जाम्पल सुनेंगे। इसके एग्जाम्पल याद करने के लिए भाई तीन चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी। कैसे याद करनी पड़ेंगी देखें एक बार। सबसे पहला सैंडस्टोन। अच्छा ये मैंने कहां एग्जाम्पल याद कराया देखो जरा आपको। Sandstone, limestone, sandstone, chalk, gypsum, laterite, shale इत्यादि, ये सभी किसके एग्जाम्पल है बेटा? सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल है। तो मैंने आप लोगों को मैंने आप लोगों को बोला एक एग्जाम्पल इसमें किसका है बेटा? सेडिमेंट्री, सॉरी सेडिमेंट्री रॉक का। कौन सा? सैंडस्टोन किसका एग्जाम्पल है बेटा? सेडिमेंट्री रॉक का। उसके बाद में नेक्स्ट एक नाम लिखा हुआ है इस जगह पे, इसका नाम है बेटा क्वार्ट्जाइट। अभी क्वार्ट्जाइट के बारे में बाद में बात करेंगे। अच्छा ग्रेनाइट अब दिमाग में छप गया होगा, granite, dolerite, trap basalt, granite, dolerite, trap basalt, granite, dolerite, trap basalt बोला था। तो ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप बेसाल्ट में ग्रेनाइट कैसा आपके पास एग्जाम्पल है, किस रॉक का एग्जाम्पल है बेटा? इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल है। तीसरा, मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जो एक तर, एक और रॉक होती है मेटामॉर्फिक रॉक, इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक के टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से जो नई रॉक बनती हैं उन्हीं को हम लोग कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। क्या कहते हैं बच्चे? मेटामॉर्फिक रॉक कहते हैं। तो एक बात का ध्यान रखना, जैसे आप लोगों के पास में बहुत अलग अलग टाइप की रॉक है, मैं आगे देखो आपको बताऊंगा। देखो एक बार थोड़ा सा डेमो दिखा देता हूं ताकि आपको क्लियर समझ में आए चीजें, जल्दी से देखना। जैसे देखो ये ओरिजिनल रॉक है, जब ये मेटामॉर्फिक रॉक के ऊपर चेंज होती है तो कौन सी रॉक किसमें चेंज होती है, तो यहां पे ध्यान से अगर तुम देखोगे तो जो सैंडस्टोन होता है, ये अभी मैं बताऊंगा आगे एक्सप्लेन करूंगा, आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। सैंडस्टोन कैसी रॉक है बेटा? सैंडस्टोन आपकी सेडिमेंट्री रॉक है। कैसी है बेटा? सेडिमेंट्री रॉक है कि नहीं? बोलोगे सर बिल्कुल है। तो ये सेडिमेंट्री रॉक है, लेकिन जब इसके टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज किया जाता है तो ये आपकी क्वार्ट्जाइट में चेंज हो जाती है। किसमें चेंज हो जाती है बेटा? क्वार्ट्जाइट के अंदर चेंज हो जाती है, ठीक है। सैंडस्टोन कैसी रॉक है? सैंडस्टोन आपके पास में सेडिमेंट्री रॉक है और ये आपकी किसमें चेंज हो जाती है बेटा? क्वार्ट्जाइट में चेंज हो जाती है। बात सही है। और क्वार्ट्जाइट कैसी रॉक है? आपके पास में मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जांपल है। तो इसी चीज को मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा, पहले मैं, अब तुम सोचोगे सर पहले आप इसको पढ़ा देते, बेटा मेरा पढ़ाने का स्टाइल थोड़ा सा डिफरेंट है और आपको पसंद भी आएगा, एक बार थोड़ा पढ़ लो पहले, ठीक है। चलो डेली बेटा दो घंटे की क्लास रहेगी, टेंशन मत लो। अब सुनो एक बार क्या कह रहा हूं मैं आप लोगों से। इन these rocks, इस रॉक के अंदर सिलिका प्रीडोमिनेट करता है। क्या बोला मैंने? इन these rocks, in rocks के अंदर सिलिका मुख्य रूप से उपस्थित होता है, हार्ड और ड्यूरेबल रॉक होती है। मैंने बोला सैंडस्टोन किसका एग्जांपल है बेटा? सेडिमेंट्री का। अच्छा अभी सैंडस्टोन किसमें चेंज हुआ था? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखोगे बेटा। सैंडस्टोन और एरो लगा के लिख दो या डैश लगा के लिख दो क्वार्ट्जाइट, तुरंत कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए। सैंडस्टोन और डैश लगा के लिख दो बेटा, दैट इज क्वार्ट्जाइट. क्वार्ट्जाइट क्या लिख रहा हूं मैं? क्वार्ट्जाइट। सैंडस्टोन के जब टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज किया जाता है तो वह एक नई रॉक क्वार्ट्जाइट के अंदर चेंज हो जाता है, ठीक है। और क्वार्ट्जाइट किसका एग्जांपल हुआ बेटा? मेटामॉर्फिक रॉक का एग्जांपल हुआ। जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर बेटा, एकदम ढीला ढीला माहौल नहीं चलेगा, ऐसे नहीं होता है काम, ऐसे सिलेक्शन नहीं होते हैं, माहौल ढीला नहीं चाहिए क्लास के अंदर। एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर तुरंत आना चाहिए कि सर सैंडस्टोन क्वार्ट्जाइट के अंदर चेंज हो जाता है। और क्वार्ट्जाइट कैसी रॉक है बेटा? मेटामॉर्फिक। याद हो गया? एक एक एग्जांपल याद रखो। सैंडस्टोन, सैंडस्टोन किसमें चेंज होता है याद रखो, क्वार्ट्जाइट में। और तीसरा एग्जांपल ग्रेनाइट, कैसी टाइप की रॉक है? इग्नियस टाइप की रॉक है। क्लियर है? सैंडस्टोन, सैंडस्टोन, क्वार्ट्जाइट और ग्रेनाइट। क्लियर है सभी को? वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बात करते हैं सर। नेक्स्ट पॉइंट देखो, आर्जिलेशियस रॉक। देखो पहले क्लियर कर देता हूं, बहुत सारे बच्चों को पता है, बहुत सारों को नहीं पता। आर्जिल का मतलब होता है बेटा क्ले, आर्जिल का दूसरा नाम है क्ले या एल्यूमिना। क्या होता है? क्ले या एल्यूमिना, ओके। और एल्यूमिना का मतलब होता है A L two O three, okay. बात आई समझ में? क्ले या फिर एल्यूमिना। तो मैंने क्या बोला बेटा, आर्जिलिशियस रॉक ऐसी रॉक जिनमें क्ले प्रीडोमिनेट करता है उनको हम लोग आर्जिलिशियस रॉक कहते हैं। और ये आपकी हार्ड ड्यूरेबल होती है बट ब्रिटल। ब्रिटल का मतलब होता है बेटा क्षण भंगुर, मतलब कि क्षण भंगुर का मतलब जानते हो सभी लोग? क्षण भंगुर का मतलब है, क्षण भंगुर का मतलब है नो वार्निंग बिफोर फेलियर।
No warning before failure. Failure से पहले आप लोगों को कोई वार्निंग यहां पे देखने को नहीं मिलेगी। <clears throat> बात आई बेटा समझ में? नो वार्निंग बिफोर फेलियर। तो अब इसके एग्जाम्पल याद करने का तरीका कुछ नहीं है, आपको याद करने ही पड़ेंगे बेटा। देखो कैसे, पहली बात कायोलाइन आपको याद करना पड़ेगा, अभी आपको बता दूंगा। Laterite, slate, Al two O three, यानी कि L L two three alumina के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखने पड़ेंगे ये सारे एग्जाम्पल बेटा, आपको ध्यान रखने पड़ेंगे। क्या लिखा मैंने? Kaolin, laterite, slate, Al two O three. बस कायोलाइन आपको याद हो जाएगा। क्ले का एक, क्ले के तीन मिनरल होते हैं, सुने होंगे आपने, एलाइट, मोंटमोरिलोनाइट और कायोलाइन। सुने आप लोगों ने? जल्दी से बता दीजिए मुझे। <clears throat> मैंने क्या बोला बेटा आपको? तीन तरीके के रॉक, तीन तरीके के आपके क्ले के मिनरल होते हैं, एलाइट, मोंटमोरिलोनाइट और कायोलाइन। क्लियर है? तो यहाँ पे मैंने कायोलाइन क्ले का मिनरल होता है, इससे याद हो जाएगा। फिर laterite, slate, Al two O three, ये सब आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट है कैल्सीरियस रॉक। अब नाम से पता चल गया, ऐसी रॉक जिनके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट प्रीडोमिनेट करता है उसे हम लोग कहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट रॉक या फिर कैल्सीरियस रॉक। ऐसी रॉक जिनके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट या फिर लाइमस्टोन प्रीडोमिनेट करता है उसे हम लोग कहते हैं कैल्सीरियस रॉक। तो इसमें लिख दिया गया लाइमस्टोन प्रीडोमिनेट। ये भी हार्ड और ड्यूरेबल होता है। इसके एग्जाम्पल बड़े आसानी से याद हो जाएंगे। देखो <clears throat> पहला तो इसका एग्जाम्पल ही क्या है, लाइमस्टोन ही इसका एग्जाम्पल है। दूसरा, अब एक नई चीज सुनो सर, लाइमस्टोन कैसी रॉक है बच्चे? लाइमस्टोन कैसी रॉक है? अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, लाइमस्टोन है सेडिमेंट्री रॉक। कैसी रॉक है बच्चे? सेडिमेंट्री रॉक है। कैसी रॉक है? सेडिमेंट्री रॉक है। वहीं पर अगर मैं मार्बल की बात करता हूं बेटा, तो यहां पे जो आपका मार्बल होता है वो इस सैंडस्टोन से ही मार्बल चेंज होता है। और मार्बल कैसी रॉक हुई आपकी? ये आपकी मेटामॉर्फिक रॉक हुई। कैसी रॉक हुई बेटा? मेटामॉर्फिक रॉक हुई। आगे आपको बताऊंगा, ठीक है, मेटामॉर्फिक रॉक होगी। देखो आगे यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जो मैंने अभी आपको टेबल दिखाई थी एक, ध्यान है, अभी एक टेबल दिखाई थी, उस टेबल में देखो बेटा एक बार, लाइमस्टोन किसमें चेंज होता है बच्चे? मार्बल के अंदर चेंज होता है। क्या समझ में आया बेटा? लाइमस्टोन किसके अंदर चेंज होता है आपका? मार्बल के अंदर चेंज होता है। तो लाइमस्टोन कैसी रॉक है? सेडिमेंट्री। और मार्बल कैसी रॉक है बेटा? मेटामॉर्फिक रॉक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। कौन सी बात सर? कि आपके पास जब क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ रहे हैं तो क्लासिफिकेशन में बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है कि आपके पास में ये जो रॉक है कैल्सीरियस रॉक, जिनमें लाइमस्टोन प्रीडोमिनेट करता है, और लाइमस्टोन और मार्बल इसके एग्जांपल है। लाइमस्टोन सेडिमेंट्री रॉक है और लाइमस्टोन ही आगे जाकर के मार्बल में चेंज हो जाता है। जब इसके टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज किया जाता है तो उसे हम लोग कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। बात क्लियर है सभी को? मजा आ गया होगा। चलिए बहुत ही बढ़िया। तो तो प्यारे बच्चों अभी तक हमने क्या देखा, जल्दी से समझते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं कि सर जितने भी civil engineering मटेरियल होते हैं अलग अलग टाइप के मटेरियल के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। दूसरा, आपके पास जो मटेरियल होते हैं वो दो तरीके से क्लासिफाई होते हैं, फील्ड में यूज के आधार पर सॉलिड, बाइंडिंग और प्रोटेक्टिव, और मटेरियल के ओरिजिन के आधार पर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक टाइप से। फिर रॉक आपकी जो होती है वो तीन तरीके से बेसिकली क्लासिफाइड होती है, जियोलॉजिकल क्लास, फिजिकल फिजिकल और केमिकल, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि एक मिनरल के आधार पर दो तरीके के, एक मोनो मिनरल एक पॉली मिनरल। मोनो मिनरल मतलब जिसमें एक मिनरल पाया जाएगा उनको मोनो मिनरल बोलेंगे। जितनी भी सेडिमेंट्री रॉक है वो सबके सब मोनो मिनरल। जितने भी आप लोगों के पास में इग्नियस रॉक है वो सबके सब पॉली मिनरल। पॉली मिनरल रॉक वो होती हैं जिनमें दो या दो से ज्यादा मिनरल पाए जाते हैं। उसके बाद में physical classification, stratified, unstratified, foliated. Stratified मतलब जिनमें परतें पाई जाती है। परतें किसमें पाई जाती है? सेडिमेंट में। जितनी भी सेडिमेंट्री रॉक होंगी सबके सब कैसी रॉक होंगी? स्ट्रेटिफाइड भी होंगी और मोनोमिनरल भी होंगी। जितनी भी अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है, अनस्ट्रेटिफाइड रॉक का मतलब जहां पे परतें नहीं पाई जाती, जितनी भी अनस्ट्रेटिफाइड रॉक होंगी सबकी सब इग्नियस रॉक होंगी। और इग्नियस रॉक आपकी अनस्ट्रेटिफाइड भी होती हैं और मोनोमिनरल की जगह पॉलीमिनरल भी होती हैं। और फॉलिटेड रॉक मतलब जितनी भी आपके पास में, मतलब एक निश्चित दिशा में टूटने की जब प्रवृत्ति होती है किसी रॉक की, या फिर कहोगे एक नई डायरेक्शन में जाके एक नई रॉक में परिवर्तित हो जाएगी, तो उसे हम लोग कहेंगे फॉलिटेड रॉक। जितने भी आपके पास में मेटामॉर्फिक रॉक होंगे वो सबके सब आपके पास कैसी रॉक होंगी? फॉलिटेड रॉक के एग्जांपल होंगे। मेटामॉर्फिक रॉक वो रॉक होती है जो इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक के टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से बनती हैं। अब यहाँ पे दो ही तरीके की रॉक जनरली मैंने बताई। पहली रॉक इग्नियस रॉक, एग्जाम्पल्स क्या क्या है? ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, एक नया नाम बताया था डायराइट। अब बहुत सारे नाम है, गैब्रो रॉक है आपके पास में, ऐसी रॉक जो है आगे आपको पूरा एग्जांपल बताऊंगा, ये भी इग्नियस रॉक की टाइप है। तीस, दूसरा आपके पास एक मैंने बताई आपको अभी सेडिमेंट्री रॉक। सेडिमेंट्री रॉक के example limestone, sandstone, quartz, quartz और क्वार्ट्जाइट में अंतर समझना। Sandstone, limestone, chalk, gypsum, laterite, shale इत्यादि, ये सभी किसके एग्जांपल है बेटा? सेडिमेंट्री रॉक के एग्जांपल है। ओके, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ओके क्लियर हो गया, आगे बढ़े बेटा, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। तो ये पढ़ लिया हमने। फिर केमिकल क्लासिफिकेशन तीन तरीके की, सिलीसियस, आर्जिलिसियस, कैल्सीरियस। सिलीसियस रॉक वो रॉक होती है जिनमें सिलिका मुख्य रूप से पाई जाती है, आर्जिलिसियस वो जिनमें क्ले या एल्यूमिना मुख्य रूप से उपस्थित होता है, और कैल्सीरियस रॉक वो जिनमें कैल्शियम कार्बोनेट या फिर लाइमस्टोन मुख्य रूप से उपस्थित होता है। सिलीसियस रॉक आपकी हार्ड और ड्यूरेबल होती है, आर्जिलिसियस रॉक रॉक आपकी हार्ड ड्यूरेबल बट ब्रिटल होती है, और आपकी जो कैल्सीरियस रॉक होती है वो भी हार्ड और ड्यूरेबल होती है। जो आपके पास सिलीसियस रॉक है उनके एग्जांपल मतलब सिलिका से होंगे, जैसे सिलिका का सैंडस्टोन हो गया, सैंडस्टोन क्वार्ट्जाइट में बदल जाता है, और एक होता है ग्रेनाइट। इन तीनों में सिलिका की उपस्थिति पाई जाती है, धीरे धीरे आगे जाके आपको पता चल जाएगा। नेक्स्ट आपके हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट आपके पास में क्या है बेटा? नेक्स्ट आपके पास में आर्जिलिसियस रॉक, ऐसी रॉक जिनमें आर्जिल मतलब क्ले मुख्य रूप से उपस्थित होता है, मतलब कि जैसे लेटराइट हो गया, स्लेट हो गया, एल टू थ्री हो गया, कायलन, ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं। और कैल्सियस रॉक जिनमें कैल्शियम कार्बोनेट या लाइमस्टोन मुख्य रूप से उपस्थित होता है, जैसे कि लाइमस्टोन आपका सेडिमेंट्री रॉक का एग्जांपल है वैसे, और लाइमस्टोन ही किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका? मार्बल में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आप मुझे इतना बताओगे, अब आप मुझे बेटा इतना बताओगे, एकदम ईमानदारी से बताओगे, पहली बात तो यहां तक एकदम क्रिस्टल क्लियर है कि नहीं? दूसरा यहां पे बेटा कंफ्यूजन हो रहा होगा, सर इतने एग्जांपल आ रहे हैं कैसे याद? बेटा मैंने एग्जांपल सिर्फ दो ही रॉक्स के बताए, और वही सारी रॉक आपस में आपस में घूम रही हैं। <clears throat> पहली रॉक कौन सी है बेटा? इग्नियस रॉक। दूसरी कौन सी है? सेडिमेंट्री। <clears throat> बस तुम देख लो कहीं भी जो भी एग्जांपल बताएं सभी इग्नियस और सेडिमेंट्री के ही हैं, और तीसरा मेटामॉर्फिक के हैं। क्लियर है? चलो आगे बढ़े बेटा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए कितना आप लोगों को यहां तक समझ में आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे जबरदस्त, क्योंकि अब हम लोग वो पढ़ने वाले हैं जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, जिसकी पूरी की पूरे इस लेक्चर के अंदर कहानी चल रही थी। क्लियर बेटा? चलो अब बढ़ेंगे आगे। क्या लिख रहा है? Geological classification. जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का सीधा सीधा मतलब मेरे प्यारे बच्चे होता है उत्पत्ति के आधार पर। क्या होता है बच्चे? इसका मतलब होता है उत्पत्ति के आधार पर। मतलब कि उत्पत्ति के आधार पर यदि हम लोग देखना चाहते हैं कि आपके पास कितने टाइप की रॉक होती है <clears throat> तो उसको समझेंगे उत्पत्ति के आधार पर जियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन कैसे किया जाता है। ओके ठीक है, कंफ्यूजन भी खत्म हो जाता है बेटा, वो धीरे धीरे प्रैक्टिस के आधार पर चलता है। ओके चलिए सर, मार्बल मेटामॉर्फिक रॉक है बट बुक में दिया हुआ था अनस्ट्रेटिफाइड का एग्जांपल है। सारी चीजें क्लियर करूंगा, डोंट वरी, मेरे साथ चलते रहो बस आप लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। अब देखो क्या होता है, रॉक साइकिल थोड़ी सी समझने की कोशिश करते हैं। रॉक साइकिल कैसे चलती है उसको देखते हैं एक बार। देखो बेटा क्या होता है, मेन जो रॉक होती है ना बेटा वो होती है इग्नियस रॉक। कौन सी होती है? जल्दी से समझने की कोशिश करेंगे, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। रॉक बेटा सिर्फ एक ही है पूरी दुनिया में, एक ही है पूरी दुनिया में, है ना। सुनो, एक ही रॉक है बेटा पूरी दुनिया में। और अच्छा, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर मिल झुल मिल गया, ये क्या बोला है सर, प्लूटोनिक कभी याद नहीं होता, इस बार करवा दीजिए। अब हरीश पंत नाम है आपका, हर्षित पंत, मैं गारंटी देता हूं अगर इसके बाद तुम भूल जाओ ना इस चीज को तो मुझे बता देना बेटा, अगर इसके बाद भूल जाओ तो मुझे बता देना आप, ठीक है, गारंटी देता हूं इस बात की। सुनो बेटा क्या कह रहा हूं, एक ही रॉक होती है। कौन सी रॉक होती है बेटा? एक ही रॉक होती है, और वो रॉक होती है आपके पास में मेटा सॉरी इग्नियस रॉक। यही रॉक होती है और कोई रॉक नहीं होती। इस बात को दिमाग में फिट करूं, क्या बोला मैंने? सिर्फ एक ही रॉक होती है। अब देखो होता क्या है, <clears throat> एक जगह पर एक इग्नियस रॉक बन गई, ये कैसे बनेगी वो सब मैं आपको बताऊंगा। एक रॉक थी इग्नियस रॉक, <clears throat> ठीक है। अब क्या हुआ, तेज हवाएं चली, पानी आया, तूफान आया, आंधी आई, बारिश बारिश गिरी, उसकी वजह से क्या होता है, ये रॉक ना छोटे छोटे बार, बारीक पार्टिकल के रूप में टूट टूट के झड़ झड़ के यहां से गिरती गई और बह बह के दूसरी जगह पे इकट्ठा होकर जमने लग गई, ठीक है। तो क्या हुआ, एक नई रॉक बन गई जिसको हमने बोल दिया सेडिमेंट्री रॉक। अभी पूरा एक्सप्लेन करेंगे, डिटेल में बताऊंगा कौन सी रॉक बन गई बेटा, सेडिमेंट्री रॉक बन गई। मतलब कि आपके पास में एक रॉक थी, सिर्फ और सिर्फ एक ही रॉक थी, इग्नियस रॉक, ओनली एक रॉक है, इग्नियस रॉक। अब यही इग्नियस रॉक बेटा क्या हुआ, इसके मौसम में बारिश पड़ी, आंधी चली, पानी गिरा, तूफान आया, ग्लेशियर्स वगैरह पिघले, तो उनकी वजह से क्या हुआ, ये जो चट्टान है इसके टुकड़ों के रूप में, बारीक बारीक टुकड़ों के रूप में टूटती गई और यही रॉक आपकी धीरे धीरे एक जगह जाके इकट्ठा हो गई, तो उससे एक नई रॉक बनी जिसको हमने बोला सेडिमेंट्री रॉक। तो अब दो रॉक हो गई, एक आपकी इग्नियस रॉक और एक आपकी होगी कौन सी, सेडिमेंट्री रॉक। अब या तो इस रॉक में या इस रॉक में। मैंने क्या बोला, देखो इग्नियस रॉक, इग्नियस रॉक के वेदरिंग एक्शन से, वेदरिंग एक्शन वही होता है कि आप बारिश, पानी या फिर हवा की वजह से, आंधी तूफान के साथ में जब कोई भी एक रॉक टूट करके और बारिश पानी के साथ में बह करके दूसरी जगह पे जाके जम जाती है, उसे हम लोग कहते हैं सेडिमेंट्री रॉक। क्लियर है? अब <clears throat> यहां पे देखो दोनों में अब एक एरो लगा हुआ है हीट और प्रेशर में चेंज होने के कारण, यहां पे लगा हुआ हीट और प्रेशर में चेंज होने के कारण, मतलब कि जब आपके पास में अब दो रॉक बन गई, एक इग्नियस थी, इग्नियस से कौन सी बन गई आपकी सेडिमेंट्री। अब इग्नियस या सेडिमेंट्री के टेम्परेचर और हीट, मतलब प्रेशर और टेम्परेचर बोलते हैं, या फिर बोलते हो हीट और प्रेशर में, टेम्परेचर प्रेशर में, हीट और प्रेशर में चेंज होने के कारण से कुछ नई रॉक बनती है और इन नई रॉक्स को हम लोग कहते हैं बेटा मेटामॉर्फिक रॉक। क्या कहते हैं बच्चे? इसे हम लोग कहते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। क्या कहते हैं? Metamorphic rock. अब अब <clears throat> क्या होता है जब मेटामॉर्फिक रॉक बनती है तो ये आपके कई बार ऐसा होता है कि इनसे लावा निकलता है, मैं आगे बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। लावा जब पिघलता है तो लावा के पिघलने के कारण से वापस से आपकी कौन सी रॉक बन जाती है? इग्नियस रॉक बन जाती है। तो फिलहाल अभी इतना दिमाग में फिट रखो, एक ही रॉक थी इग्नियस, इग्नियस से बनी मेटामॉर्फ सेडिमेंट्री, और जब इन दोनों के जब इन दोनों के जब इन दोनों के हीट और प्रेशर में चेंज होने के कारण से जो नई रॉक बनी उसे हम लोग मेटामॉर्फिक कहेंगे। बेटा धैर्य रखो सिद्धार्थ मेरे भाई, धैर्य रखो, इतना डिटेल में बताऊंगा जितना आप लोगों ने कभी नहीं पढ़ा होगा, इस बात की फुल गारंटी देता हूं। चलो अभी हम लोग शुरू करते हैं बेटा अपना नेक्स्ट सबसे पहला इग्नियस रॉक के बारे में। एक एक चीज बताऊंगा, ध्यान से सुना, क्लियरली दिमाग लगा के सुनना इस बात को। क्या लिखा है बेटा? इग्नियस रॉक सुनेंगे तो क्या लिखा है मैंने? इग्नियस रॉक देखो, igneous means rocks form due to the ignite, मतलब कि इग्नियस रॉक का सीधा सीधा मतलब है ऐसी रॉक जो कि इग्नाइट यानी कि आग के कारण से उत्पन्न हुई है। ऐसी रॉक जो आग के कारण से उत्पन्न हुई है उन्हें हम लोग इग्नियस रॉक कहते हैं। <clears throat> बात आई समझ में? ऐसी रॉक जो आग के कारण से उत्पन्न हुई है, इग्नाइट के कारण से उत्पन्न हुई है, उन्हें हम लोग इग्नियस रॉक कहते हैं। क्या लिख रहा है? Igneous means rocks from due to the ignite. ऐसी रॉक जो इग्नाइट यानी कि फायर के कारण से उत्पन्न हुई है उन्हें हम लोग इग्नियस रॉक कहते हैं। क्लियर? अभी तो सुन लो बेटा, बाद में इतना डिटेल में बताऊंगा। नेक्स्ट, नेचर मतलब हमारे वायुमंडल में, या फिर कहूंगा मैं हमारे इस प्रकृति के अंदर जितनी भी रॉक उपस्थित हैं उन सभी का लगभग पैंसठ प्रतिशत मात्रा में इग्नियस रॉक ही उपस्थित हैं। क्या लिखा है? Almost 65% rock in the nature are igneous rock. Nature के अंदर लगभग पैंसठ प्रतिशत जो रॉक हैं वो इग्नियस रॉक के ही एग्जांपल्स हैं। ठीक है बेटा, आगे सुनेंगे क्या लिखा हुआ है। These are also called the mother rock. क्या लिखा है बेटा? बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कैसे हुई सर? अभी मैंने रिसेंटली आपको रॉक साइकिल समझाई थी और रॉक साइकिल में रॉक साइकिल में मैंने बोला था कि एक ही टाइप की रॉक है, यही सबकी मम्मी है।
सबकी मम्मी कौन, सारी रॉक की मम्मी कौन, कमेंट बॉक्स में आ जाएगा। सबकी सारी रॉक्स की मम्मी कौन है, कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए। क्वेश्चन है आपका, who is the mother of all kind of rock, सभी टाइप की रॉक की मम्मी कौन, कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाना चाहिए। चलो, तो मैंने क्या बोला बेटा, ये इसी से सारी की सारी रॉक बनी है। तो मैंने क्या बोला कि इससे हम लोग मदर रॉक कहते हैं। किसको, इग्नियस रॉक। तो दो चीजें क्लियर हुई। पहली बात तो इग्नाइट मतलब आग के कारण से ही रॉक उत्पन्न होती है, इसलिए हम इसको इग्नियस रॉक कहते हैं। दूसरा, पूरी प्रकृति में लगभग पैंसठ प्रतिशत मात्रा में आपकी इग्नियस रॉक उपस्थित होती है। तीसरा, इन्हें हम लोग मदर रॉक भी कहते हैं। नेक्स्ट सुनेंगे, अब सुनेंगे ये बना कैसे। देखो बेटा क्या होता है, ध्यान से सुनना, बहुत बार रिपीट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सुनना ध्यान से। क्या होता है, अर्थ सरफेस जो होती है, <clears throat> जो पृथ्वी की अर्थ सरफेस होती है, उससे अत्यधिक गहराई पर, ये मान लो अर्थ सरफेस है, इस अर्थ सरफेस से अत्यधिक गहराई पर जब हम जाते हैं तो वहां पे सिलिकेट्स उपस्थित होते हैं। अब जब वो सिलिकेट्स होते हैं, अब वहां पे तुम्हें पता है अर्थ सरफेस के बहुत अत्यधिक गहराई में तुम जाओगे तो वह टेम्परेचर बहुत हाई होता है। तो अत्यधिक गहराई में आपके पास में, जमीन से नीचे जा रहे हो तुम, अत्यधिक गहराई में क्या होते हैं, सिलिकेट्स होते हैं। और जब वो सिलिकेट्स आपके पिघल जाते हैं, क्या कह रहा हूं मैं, जब वो सिलिकेट्स आपके पिघल जाते हैं तो वो सिलिकेट के पिघलने के कारण से धीरे धीरे वो क्या करते हैं, ऊपर आने की कोशिश करते हैं अर्थ सरफेस की तरफ। हाई टेम्परेचर होता है अर्थ सरफेस के नीचे अत्यधिक गहराई में, जिसके कारण से वहां पे उपस्थित जो सिलिकेट्स होते हैं वो पिघल जाते हैं और ऊपर अर्थ सरफेस की तरफ आने की कोशिश करते हैं। एकदम सिंपल भाषा में मैंने बोला है कि मैंने सिंपल बोला, अर्थ सरफेस के अत्यधिक गहराई में अत्यधिक टेम्परेचर होने के कारण से सिलिकेट्स पिघल जाते हैं और पिघले हुए सिलिकेट को हम लोग क्या कहते हैं, मैग्मा कहते हैं। पिघले हुए सिलिकेट को हम लोग मैग्मा कहते हैं और वो मैग्मा अर्थ सरफेस की तरफ ऊपर आने की कोशिश करता है। समझ में आ रही है, क्लियर है। अब क्या होता है, जैसे ये मान लो आपका अर्थ सरफेस है, ठीक है, ये आपका क्या है बेटा, अर्थ सरफेस है। सिलिकेट्स को यहां पर सिलिकेट्स थे वो आपके क्या हो गए बेटा, पिघल गए। अब वो पिघल के क्या हुआ, धीरे धीरे ऊपर आने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा, ऊपर अर्थ सरफेस पर आने की कोशिश कर रहे हैं। तो होता क्या है, कुछ आपके जो पिघले हुए सिलिकेट का वो हम लोग बोलते हैं मैग्मा, तो जो पिघले हुए सिलिकेट होते हैं कुछ तो आपके बेटा यहीं पर ठंडा होके जम जाते हैं, मतलब ऊपर जाते जाते धीरे धीरे क्या होगा बेटा, यहाँ पे यहाँ पे सबसे ज्यादा टेम्परेचर है, ऊपर जैसे जैसे अर्थ सरफेस की तरफ चलते जाओगे टेम्परेचर आपका कम होता जाएगा। तो टेम्परेचर यहाँ पे धीरे धीरे कम होता जा रहा है, तो कुछ तो यहीं पर क्या हुआ, ठंडे हो गए, कहीं तो यहीं पर आपके ठंडे होकर के जम गए और एक नई चट्टान बना ली। क्या बना ली बेटा, नई चट्टान बना ली, जिसे हम लोग बोलते हैं प्लूटोनिक। क्या बोलते हैं बेटा, प्लूटोनिक रॉक कहते हैं। <clears throat> उसके बाद अभी भी बहुत सारे सिलिकेट थे वो आपके अभी हार्ड नहीं हुए, फिर वो धीरे धीरे और ऊपर गए, और ऊपर गए और यहां पर आकर के वो क्या हो गया बेटा, ठंडे हो गए, और ठंडा होके यहां पे एक नई रॉक बना दी जिसे हम लोग बोलते हैं बेटा हाइपेबेसल। क्या बोलते हैं? हाइपेबेसल रॉक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइपेबेसल रॉक कहते हैं, या फिर हाइपेबेसल इग्नियस रॉक इसको हम लोग कहते हैं। उसके बाद कुछ ऐसे सिलिकेट थे या फिर ऐसा मैग्मा था जो अभी भी नहीं ठंडा होके जमा, तो वो एकदम अर्थ सरफेस पर चला गया। अब तुमने देखा है कई बार क्या होता है बेटा, जमीन के अत्यधिक नीचे से सिलिकेट जब तेज स्पीड में ऊपर की तरफ आते हैं तो वो ज्वालामुखी के रूप में फट जाते हैं। क्या हो जाता है बेटा, ज्वालामुखी के रूप में इस तरीके से फट जाते हैं और फट के एकदम यहाँ पे बाहर निकल के गिरते हैं, और गिरने के बाद में वो ठंडा होकर के जम जाते हैं, जिससे कि नई रॉक बनती है। और इस नई रॉक को हम लोग क्या कहेंगे यहाँ पे, वॉल्केनिक रॉक। क्योंकि वॉल्केनो का मतलब क्या होता है, वॉल्केनिक मतलब, वॉल्केनिक का मतलब है, वॉल्केनिक रॉक मतलब ऐसी रॉक जो कि वॉल्केनो मतलब ज्वालामुखी के फटने के कारण से बनी है, उसे हम लोग वॉल्केनिक रॉक कहते हैं। तो ये जो रॉक हुई बेटा किसके कारण से हुई, वॉल्केनो के फटने के कारण से बनी। यहाँ पे बात आई समझ में, कितना सिंपल समझ में आया <clears throat> जल्दी से मुझे बताएंगे। एक बार वापस रिपीट कर देता हूं कि सर अर्थ सरफेस से अत्यधिक गहराई पर सिलिकेट जो होते हैं वो हाई टेम्परेचर के कारण से पिघल जाते हैं और उससे पिघले हुए सिलिकेट को हम लोग मैग्मा कहते हैं। अब वो मैग्मा अर्थ सरफेस की तरफ आने की कोशिश करता है, ठीक है, और अलग अलग स्टेजेस पर वो ठंडा होकर जमता है, जिससे कि नई रॉक बनती है, जिसे हम लोग इग्नियस रॉक कहते हैं। अब जब वो अत्यधिक गहराई पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जब वो जमा, तो उसे हम लोग कहेंगे प्लूटोनिक इग्नियस रॉक। फिर कुछ सिलिकेट जो अभी तक नहीं जमा हुए या फिर नहीं ठंडे हुए, वो और ऊपर आए, फिर और ऊपर आके जब वो वहां पे किसी कंसीडरेबल डेप्थ की जगह शैलो डेप्थ पर जब वो ठंडा होके जमे, उनको हमने बोला हाइपेबेसल। लेकिन अभी भी बहुत सारा मैग्मा या कहूंगा कि सिलिकेट्स ऐसे हैं जो कि अभी तक ठंडा होके नहीं जमे हैं, वो अर्थ सरफेस की तरफ बढ़ना चालू कर देते हैं और हाई प्रेशर के कारण से अर्थ सरफेस से वो एक वॉल्केनो मतलब ज्वालामुखी के रूप में फट के बाहर निकलते हैं और इसी वजह से उनको हम लोग वॉल्केनिक रॉक कहते हैं और अर्थ सरफेस पर ठंडा होकर के वो जम जाते हैं। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को ये बात जल्दी से बताइए, समझ में आई है कि नहीं आई? क्लियर है सभी को? बहुत ही बढ़िया, जल्दी से बताएंगे बच्चे, सभी लोग जल्दी से मुझे बताएंगे, सभी लोग मुझे बताएंगे जल्दी से कि यहां तक आप लोगों को सारी बातें क्लियर हैं या फिर नहीं है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में एक बार आ जाना चाहिए, जल्दी से बताएंगे यहां तक सारी बातें क्लियर हैं आप लोगों को। बहुत ही जबरदस्त, ओके, समझाने का तरीका बहुत अच्छा, थैंक यू सो मच। चलिए तो समझ में आ गया बेटा, अब आगे बढ़ेंगे। क्या लिखा हुआ है ध्यान से समझने की कोशिश करें, क्या लिखा हुआ है इस जगह पे। समटाइम्स, कई बार temperature below the earth surface, earth surface के नीचे का टेम्परेचर काफी इंक्रीज होता है, हाई हो जाता है। Then silicates present below the earth surface, तो जो अर्थ सरफेस के नीचे जो सिलिकेट्स होते हैं बेटा वो आपके क्या हो जाते हैं, पिघल जाते हैं, मेल्ट हो जाते हैं, and tries to come upside, और ऊपर आने की कोशिश करते हैं, which is called the magma, मतलब जो पिघला हुआ जो सिलिकेट है उसे हम लोग मैग्मा कहते हैं। These rocks are form due to the cooling of magma, और ये रॉक जो होती है वो मैग्मा के ठंडा होने के कारण से उत्पन्न होती हैं। तो मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला बेटा, मैंने बोला <clears throat> कई बार टेम्परेचर जो होता है अर्थ सरफेस के नीचे का वो आपका हाई होता है, बढ़ जाता है, जिसके कारण से सिल्क, सिलिकेट्स आपके पिघल जाते हैं। पिघले हुए सिलिकेट को हम लोग कहते हैं मैग्मा, और मैग्मा के ठंडा होने के कारण अलग अलग डेप्थ पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जो रॉक बनती है that are called the igneous rock. Hindi में उनको आग्नेय चट्टानें कहते हैं। अब ये जो आग्नेय चट्टान है, मैंने बताया कि जो अत्यधिक गहराई पर आपकी जमेंगी, कंसीडरेबल डेप्थ पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जो रॉक बनेंगी that are called the plutonic rock. जो थोड़ा और ऊपर जाएंगे तो मतलब इसको शैलो डेप्थ बोलेंगे, तो शैलो डेप्थ पर जो रॉक मैग्मा के ठंडा होने के कारण से बनेंगे उनको हाइपेबेसल रॉक, और जो रॉक आप लोगों की वॉल्केनो के फटने के कारण से, ज्वालामुखी के फटने के कारण से ठंडा होकर के अर्थ सरफेस पर जो रॉक बनेंगी उनको हम लोग वॉल्केनिक रॉक कहेंगे। ठीक है सर जी, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करा दीजिए। बिल्कुल कराऊंगा, पहले उतना तो पढ़ लो जितने इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में मजा आए। ठीक है बेटा, उतना तो पढ़ लो पहले, दो घंटे की क्लास है, धैर्यपूर्वक आराम से अपने करियर के बारे में सोच के एकदम सिस्टमेटिक वे में, कंसाइज वे में पढ़ने की कोशिश करो बेटा, आराम से हर एक चीज क्लियर होगी। क्वेश्चन भी कराऊंगा, थ्योरी भी बता रहा हूँ, डिटेल में बता रहा हूँ, एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ, और हर एक चीज को पीछे वाली चीज को रिवाइज करता जा रहा हूं। अभी तक जितना बताया एकदम क्रिस्टल क्लियर दिमाग में जा रहा होगा बेटा, ऐसे ही रिवीजन कराया जाता है। मैं जब पिछली वाली चीजों को तुम ध्यान से देखो, जब मैंने क्लासिफिकेशन कंप्लीट कर दिया था इससे पहले वाले तक, तो मैंने उससे पहले की चीजों को मुश्किल से एक या डेढ़ मिनट में रिवाइज कर दिया था, और वही है सबसे बेस्ट तरीका, इसको भी वापस से रिवाइज करूंगा, डोंट वरी। अब सुनो बेटा, आपके पास में ओरिजिन के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर आपके पास जो इग्नियस रॉक होती है वो तीन तरीके की होती है, जैसे मैंने यहाँ पे नाम भी लिखे थे। तीन तरीके कौन सी बेटा? प्लूटोनिक, हाइपेबेसल और volcanic rock. Plutonic igneous rock, hypabasaltic igneous rock and volcanic igneous rock, सभी को याद होगी। अब आप लोगों को एक चीज ध्यान होगी, मैंने आप लोगों को बोला था कि तीन एग्जाम, चार एग्जाम्पल याद करो। क्या याद करो? ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। किस किस बच्चे को याद है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में वापस आ जाए। ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, तुरंत आ जाना चाहिए। ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, जल्दी से तुरंत। तो मैंने क्या बोला बेटा? ग्रेनाइट, देखो ध्यान से सुनो, अब नए एग्जाम्पल्स भी आएंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतने ही एग्जाम्पल्स होंगे, ना ना ना। एग्जाम्पल देखो, मैंने क्या लिखा बेटा? ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और बेसाल्ट, सबको याद हो जाएगा। लेकिन इसके लिए अब सीक्वेंसली समझना जरूरी है। मैंने इसको ऐसे समझना पड़ेगा, नीचे से ऊपर की तरफ। सबसे पहली रॉक क्या है? सबसे पहली rock plutonic igneous, sorry plutonic, hypabasaltic, volcanic, plutonic, hypabasaltic, volcanic. तो अब याद कर लो, प्लूटोनिक रॉक सबसे अत्यधिक गहराई में मैग्मा के ठंडा होने के कारण से बनने वाली रॉक प्लूटोनिक रॉक। उसके थोड़ा और ऊपर आके कंसीडरेबल डेप्थ की जगह शैलो डेप्थ, मतलब शैलो डेप्थ मतलब अब थोड़ी कम गहराई होगी अर्थ सरफेस से, यहाँ पे जो रॉक बनेंगे हाइपेबेसल, और जो अर्थ सरफेस पर बनेंगे वो वॉल्केनिक रॉक। एग्जाम्पल याद हो गए, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप और बेसाल्ट। अगर ये याद हो गया तो इनके एग्जाम्पल भी याद हो गए और आप कभी भी आप नहीं भूलोगे। कैसा लगा भाई ट्रिक सभी को? ठीक है, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। लेकिन कुछ नए नाम और बता रहा हूं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। प्लूटोनिक इग्नियस रॉक के कुछ और भी एग्जाम्पल्स हैं, लाइक डायोराइट इसका एग्जाम्पल है, साइनेट इसका एग्जाम्पल है, और गैब गैब्रो रॉक, ये आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा बेटा। गैब्रो रॉक एक क्वेश्चन आया था एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो गैब्रो रॉक आपका इग्नियस रॉक का एग्जांपल है, वो भी प्लूटोनिक इग्नियस रॉक का एग्जांपल है। क्लियर हुआ? चलिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब धीरे धीरे इनको भी एक्सप्लेन करके समझते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी क्लासिफिकेशन से आपका आता है। तो दिमाग में फिट हो गया पैंसठ प्रतिशत प्रकृति। देखो अब इसको रिपीट कर देते हैं जल्दी से, दिमाग में कैसे फिट करते हैं। देखो सबसे पहले क्या हुआ, इग्नियस रॉक का मतलब है जो आग के कारण से उत्पन्न हुई रॉक है उनको इग्नियस रॉक कहते हैं। अर्थ सरफेस पर नेचर में सिक्सटी परसेंट, फाइव परसेंट मात्रा में आपकी इग्नियस रॉक ही उपलब्ध होती है। तीसरा, इनको हम लोग मदर रॉक बनते हैं क्योंकि बाकी सारी की सारी रॉक जो होती है वो इसी टाइप की रॉक से बनती है। अर्थ सरफेस के नीचे टेम्परेचर ज्यादा होने के कारण से सिलिकेट्स पिघल जाते हैं, पिघले हुए सिलिकेट को मैग्मा कहते हैं। मैग्मा ठंडा हो, मैग्मा आपका अर्थ सरफेस की तरफ ऊपर आने की कोशिश करता है और धीरे धीरे अलग अलग डेप्थ पर ठंडा होकर नई रॉक का फॉर्मेशन करता है, जिन्हें हम लोग कहते हैं इग्नियस रॉक। जब कंसीडरेबल डेप्थ पर आपका मैग्मा ठंडा होकर जमता है तो वहां पर प्लूटोनिक रॉक बनती है। जब शैलो डेप्थ के ऊपर आपका मैग्मा ठंडा होकर नई रॉक बनाता है तो उसको हाइपेबेसल, और वॉल्केनो मतलब ज्वालामुखी के रूप में फटने के बाद में जो आपका लावा है, देख ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, मैग्मा कब तक होगा, जब वो अर्थ सरफेस के नीचे है तो पिघले हुए सिलिकेट्स को मैग्मा कहते हैं। जब वो अर्थ सरफेस पर ज्वालामुखी के रूप में फट जाता है तो उसको हम लोग लावा कहना चालू कर देते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर समझ लेना, मैग्मा और लावा में ये डिफरेंस है। तो जो लावा है वो ठंडा होकर जब जमता है तो नई चट्टान बनती है, इसको वॉल्केनिक रॉक कहते हैं। एग्जाम्पल देखेंगे तो मैंने तीनों के नाम सिस्टमेटिक बताए। वॉल, सबसे पहला plutonic, hypabasal, igneous, granite, dolerite, trap basalt, granite, dolerite, trap basalt. दिमाग में फिट करो, सब कुछ याद होगा। चलिए अब एग्जांपल पढ़ेंगे आगे। बेटा पैगमेटाइट वगैरह भी बताऊंगा आगे, सब कुछ है, टेंशन मत लो, ठीक है, सब कुछ है आगे, टेंशन नहीं लेने का। ओके आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो देखो बेटा क्या हुआ, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सर प्लूटोनिक रॉक क्या है, हाइपेबेसल, और आपके पास में तीसरी रॉक मैंने आपको बताई थी, तीसरी रॉक है आपके पास में वॉल्केनिक रॉक। सुनेंगे, देखो सबसे अत्यधिक गहराई पर, जमीन के सबसे ज्यादा गहराई पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से कौन सी रॉक बनी थी, प्लूटोनिक। और अर्थ सरफेस पर मतलब सबसे आउटर साइड में एक्सटर्नल, सबसे बाहर की तरफ कौन सी रॉक बनी आपकी, that is the volcanic rock. Clear है, कौन सी रॉक बनी, वॉल्केनिक रॉक बनी। तो यहां पे दो चीज क्लियर समझ लो, मैंने क्या बोला, जब कभी भी सबसे आंतरिक रूप में या फिर अंदर की तरफ इंटरनल सेक्शन में जब कोई रॉक फॉर्म होगी तो उसको हम लोग कहते हैं बेटा इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। इंट्रूसिव का मतलब है ये जमीन के सबसे इंटरनल वाले पार्ट पर रॉक बनी है, इसलिए इसको इंट्रूसिव इग्नियस रॉक कहेंगे। और जमीन के सबसे बाहर वाले पार्ट में कौन सी रॉक बनी है बेटा आपकी, वॉल्केनिक रॉक, इसको हम लोग एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक कहेंगे। ये दो चीज दिमाग में फिट कर लो, बहुत ज्यादा जरूरी है। क्या कह रहा हूं मैं, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, दिमाग में फिट करो। ओके, क्लास का टाइम है बेटा सुबह मॉर्निंग में दस बजे है, दस से बारह डेली क्लास होगी, डेली, टेंशन मत लीजिएगा, दो महीने तक लगातार क्लास चलेगी सारे सब्जेक्ट की, ठीक है। चलिए, तो ये मैंने क्या बताया बेटा, प्लूटोनिक रॉक के बारे में सबसे पहले समझते हैं। जो बोला है वही लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? Form due to the cooling of magma. Magma के कंसीडरेबल डेप्थ पर अर्थ सरफेस से, अर्थ सरफेस ये रहा और यहां पर कंसीडरेबल डेप्थ है ये मान लो, तो कंसीडरेबल डेप्थ पर ये अर्थ सरफेस हो गया आपका अर्थ सरफेस। तो अर्थ सरफेस से कंसीडरेबल डेप्थ पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जो रॉक बनती है उसे हम लोग कहते हैं प्लूटोनिक इग्नियस रॉक। क्या कहते हैं? प्लूटोनिक इग्नियस रॉक कहते हैं। दूसरा, अब देखो जमीन से अत्यधिक गहराई पर अगर मैं जाता हूं तो टेम्परेचर कैसा है बेटा? हाई है, और टेम्परेचर हाई है तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे ठंडा बहुत देर में होगा, कूलिंग कैसी होगी? स्लो होगी। तो यहाँ पे क्या लिख रहा है? Cooling is slow. जैसे जैसे आप अर्थ सरफेस की तरफ आते जाओगे टेम्परेचर कम होता जाएगा और कूलिंग आपकी फास्ट होती चली जाएगी। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? तो रटना कुछ नहीं है, समझना है सिर्फ ध्यान से, ठीक है। चलिए ओके बेटा, सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, आसिफ खान सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। चलिए अब सुने ध्यान से। पहला, form due to the cooling of magma. अच्छा एक चीज और आप लोगों को मैं बता देता हूं, एक चीज मैं आप लोगों को और बता देता हूं, अगर आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर, एक ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल पीडब्ल्यू टेलीग्राम चैनल पर मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, और वो मैं आपको चैनल नाम भी बता रहा हूं, तो आप वहां जाके सर्च करके कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। This is the official Telegram channel जिसपे आप वन टू वन इंटरेक्शन मेरे साथ में कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आप इस तरीके से आप सर्च करेंगे तो ये आपको मैं मिल जाऊंगा, ठीक है। इस चैनल पे आप जाके मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं, और ये आपका ऑफिशियल मेरा ये पीडब्ल्यू का हैंडल है टेलीग्राम के ऊपर, आप मेरे साथ यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, देखेंगे जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में भी एक बार मुझे बताएंगे आप लोग यहाँ पे कनेक्ट है या नहीं, और नहीं है तो जल्दी से कनेक्ट कर लेंगे। तो क्या लिखा मैंने, ये मैग्मा के कंसीडरेबल डेप्थ पर ठंडा होने के कारण से बनता है, कूलिंग इसकी स्लो होती है और इसका कोर्सली ग्रेन्ड क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, मतलब कि मोटे दानेदार संरचना होती है। क्या लिख रहा हूं मैं, इसमें मोटी दानेदार संरचना होती है। क्या लिख रहा है देवेश, लिखा हुआ है डी बड़ा है, एस बड़ा है, पी और पीडब्ल्यू तो बड़े हैं ही, यहाँ पे स्पेस है, यहाँ पे एक डैश है, लेकिन डैश के बाद एक स्पेस है, उसके बाद पीडब्ल्यू लिखा हुआ है, ठीक है बेटा, क्लियर है। सेम इसी तरीके से आपको लिखना है। तो मैंने क्या बोला आप लोगों को, सबसे अत्यधिक गहराई पर बनने वाली रॉक कौन सी है बेटा, प्लूटोनिक इग्नियस रॉक। दूसरी चीज, कूलिंग आपकी स्लो होती है, काफी स्लो होती है। नेक्स्ट है कोर्सली ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होती है, कैसी, ये आपका मोटे दानेदार संरचना होती है इस रॉक के ऊपर क्रिस्टल के फॉर्म में। नेक्स्ट है, इसको हम लोग इंट्रूसिव इग्नियस रॉक भी कहते हैं। और सबसे लास्ट में लिखा हुआ है ग्रेनाइट, अब देखो क्या लिख रहा है, granite, gabbro rock, diorite, syenite, ETC, ऐसे इसके एग्जाम्पल होते हैं, या तो ऑलरेडी कराई चुका हूं। नेक्स्ट लिखा हुआ है आपके पास में हाइपेबेसल इग्नियस रॉक। तो हाइपेबेसल इग्नियस रॉक क्या होती है, मैग्मा के कंसीडरेबल डेप्थ पे ये वाली होगी और शैलो डेप्थ पर ये, मतलब कि थोड़ा सा और ऊपर आ गई रॉक आपकी, और ऊपर आके अगर जब रॉक आपकी जम के ठंडा बन, होके बनेगी तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, that is the hypabyssal igneous rock. मतलब कि शैलो डेप्थ के ऊपर जो रॉक ठंडा होकर के मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जो बनेगी उसे हम लोग कहेंगे हाइपेबेसल इग्नियस रॉक कहेंगे। नेक्स्ट लिखा हुआ है इस जगह पे इसका देखो कोर्सली ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर था, इसका फाइन ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है, मतलब बारीक दानेदार संरचना होती है। नेक्स्ट लिखा हुआ है कूलिंग इसकी इसके कंपैरिजन में कैसी होगी, मॉडरेट होगी, मतलब बीच के से स्तर पे आ जाएगी, इससे ज्यादा होगी लेकिन वॉल्केनिक से थोड़ी कम होगी। क्लियर। लास्ट में डोलेराइट और डोलोमाइट भी इसका एग्जांपल है बेटा। एक नया एग्जांपल और आ गया, डोलो डोलेराइट तो याद कराया ही था, लेकिन अब डोलोमाइट भी इसका एग्जांपल हो गया। क्लियर हो गया। नेक्स्ट समझेंगे, नेक्स्ट समझेंगे क्या लिखा हुआ है, वॉल्केनिक इग्नियस रॉक। तो इसमें लिखा हुआ है ये मैग्मा के ठंडा होने के कारण से बनती है, लेकिन कहां पर, अर्थ सरफेस पर। अर्थ सरफेस पर मैग्मा के ठंडा होने के कारण से जो नई रॉक बनेगी इसे हम लोग कहेंगे वॉल्केनिक इग्नियस रॉक। क्या कहेंगे, वॉल्केनिक इग्नियस रॉक कहेंगे। कूलिंग जो होगी सबसे ज्यादा फास्ट होगी, कूलिंग सबसे फास्ट होगी, और इसे हम लोग क्योंकि सबसे बाहर की तरफ बन रही है इसलिए इसको एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, और ये सबसे अंदर की तरफ बनती है इसलिए इसको इंट्रूसिव इग्नियस रॉक कहते हैं। ठीक है, क्या, क्या कहते हैं इसको हम लोग कहते हैं इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। क्लियर बात समझ में आ गई होगी सभी को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट लिखा हुआ है इसका फाइनली ग्रेन्ड नॉन क्रिस्टलाइन। ध्यान से सुनो, देखो तीनों के बारे में याद करो। ये आपका कोर्सली ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, ये आपका फाइनली ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, और ये आपका, ये लिखा हुआ आपका finally grained non crystalline structure होता है, नॉन क्रिस्टल लिखा हुआ है। ओके, और इसके एग्जांपल ट्रैप और बेसाल्ट आपके होते हैं। एक बच्चा पूछ रहा था कि पैग्मेटाइट क्या है, तो पैग्मेटाइट बेटा एक इग्नियस रॉक होती है। जल्दी से बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बेटा, समझ में आएगी नहीं? जोश बहुत सा दिख नहीं रहा है यार, कमेंट तो भरे हुए मैं देख रहा हूं लेकिन जोश थोड़ा कम दिखाई दे रहा है। ठीक है, जल्दी से मुझे बताएंगे, जल्दी से बताएंगे बेटा कॉमेंट बॉक्स के अंदर कि आप लोगों को यहां तक की कहानी पूरी की पूरी समझ में आ गई है या नहीं आई है। ठीक है बेटा, ये हो गया आपके पास में इग्नियस रॉक का ओरिजिन वाला क्लासिफिकेशन, लेकिन अभी खत्म नहीं होता है यहाँ पे। अब हम लोग आ जाते हैं दूसरे टाइप के क्लासिफिकेशन के ऊपर। अब जल्दी से मुझे आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर देंगे, जल्दी से एक क्वेश्चन का आंसर देंगे बेटा कि marble is a rock, marble marble is a is a, और यहां पे आपके पास में है ये, <clears throat> ठीक है, क्वेश्चन है ये आपका, आंसर दो जल्दी से, कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाना चाहिए। मार्बल बेटा कैसी रॉक है आपकी, जल्दी से बताएंगे। मार्बल इज अ कैसी रॉक है, इग्नियस रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक है, मेटामॉर्फिक रॉक है, कैसी रॉक है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे। वॉल ये आपकी कैसी रॉक है, मार्बल आपकी कैसी रॉक है, मार्बल आपकी कैसी रॉक है, जल्दी से बताएंगे। मेटामॉर्फिक है, इग्नियस है, सेडिमेंट्री है, किस टाइप की रॉक है, जल्दी से बताएंगे बच्चे। मेटामॉर्फिक है, इग्नियस है, सेडिमेंट्री कैसी है? <clears throat> एक बच्चा कह रहा है sir are you are you sure कि इस लेक्चर से DDA JE क्रैक हो जाएगा? <clears throat> पता नहीं भाई, अब क्या ही कह सकता हूं मैं आपसे, है ना। बट खुद मुझे लग रहा है तुमको खुद के ऊपर डाउट है, मुझे तो नहीं है मेरे ऊपर डाउट। चलो, क्योंकि बेटा मैं पहली बार नहीं पढ़ा रहा हूं, शायद आप पहली बार पढ़ रहे होगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त, बहुत ही बढ़िया। चलो बेटा आगे चलते हैं। तो एक कैसी रॉक है बेटा? ये आपकी एक मेटामॉर्फिक रॉक है। कैसी रॉक है? मेटामॉर्फिक रॉक है। ओके चलिए अब बढ़ते हैं सर। अब देखो आप लोगों ने हो सकता है वो वाले क्लासिफिकेशन पहले पढ़ रखे हो, ठीक है, लेकिन पहली बात तो इतना डिटेल में नहीं पढ़ा होगा कि आप लोगों को मैंने बताया कि what is the igneous rock, कैसे बनती है, क्या एग्जांपल्स हैं, क्लासिफिकेशन, फ्लो टेबल, उसके बाद एक एक एग्जांपल, एक एक इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, और पैगमेटाइट भी आपकी इग्नियस रॉक होती है, ठीक है। अब सुनेंगे सिलिका की उपस्थिति के आधार पर, ठीक है, सिलिका की उपस्थिति के आधार पर आप लोगों की कितने टाइप की रॉक होती है, कौन सी igneous rock, classification on the basis of percentage of silica. ये कौन सी कौन सी रॉक चल रही है? इग्नियस रॉक ही चल रही है अभी। तो देखो बेटा इसमें चार तरीके की आपकी रॉक होती है, चार से पांच तरीके आगे तक एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो पहला आपके पास में एसिडिक रॉक, ठीक है, दूसरा आपके पास में इंटरमीडिएट रॉक, तीसरी है आपके पास में बेसिक रॉक, और एक है आपके पास में अल्ट्रा बेसिक रॉक। आगे आपके पास में यह है अल्ट्रा बेसिक रॉक। अब देखो इसमें नई नई चीजें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। देखो क्या लिख रहा है, <clears throat> जब आपके पास सिलिका की उपस्थिति यदि किसी भी एक किसी भी एक इग्नियस रॉक के अंदर सिलिका की उपस्थिति 70 से 80 प्रतिशत या इससे भी ज्यादा है, तो इस टाइप की इग्नियस रॉक को हम लोग एसिडिक इग्नियस रॉक कहेंगे। और इसके एग्जांपल देखो, नया एक नाम आ गया रायोलाइट और ग्रेनाइट, दो इसके एग्जांपल हैं, ठीक है बेटा। ग्रेनाइट और रायोलाइट इसके दोनों एग्जांपल है किसके, एसिडिक रॉक के। तो दो चीजें समझ में आ गई बेटा। <clears throat> क्या रॉक समझ में आ गई? ग्रेनाइट की अगर मैं बात करूं तो ग्रेनाइट देखो कैसे दिमाग में कैसे फिट किया जाता है। देखो बेटा अगर मैं ग्रेनाइट के बारे में बात करूंगा तो देखो सबसे पहला ग्रेनाइट कैसी रॉक है बेटा आपके पास में, पॉली मिनरल रॉक है। कैसी रॉक है बेटा? पॉली मिनरल रॉक है। दूसरा कौन सी रॉक है बेटा आपके पास में? अनस्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है, <clears throat> ठीक है। इसके बाद मैंने आपको बताया था बेटा ये आपकी सिलीसियस रॉक है। कैसी रॉक है? सिलीसियस रॉक की कैटेगरी में भी आती है, सही है बात। <clears throat> इसके बाद <clears throat> सिंपली इग्नियस रॉक है, और इग्नियस में भी कौन सी रॉक है? इग्नियस के अंदर भी आपकी ये प्लूटोनिक इग्नियस रॉक है, प्लूटोनिक इग्नियस रॉक है। उसके बाद ये आपकी इंट्रूसिव इग्नियस रॉक है। कैसी है बेटा? Intrusive igneous rock, intrusive igneous rock है। इसके अलावा सर आगे इसका यहां भी क्लासिफिकेशन हमने देख लिया, आपकी acidic acid acid igneous rock है। कैसी है बेटा? एसिड इग्नियस रॉक है। तो ये इस बात समझ में आई होगी कि एक ही हो जाएगा बेटा, हो जाएगा, टेंशन मत लो। एक ही रॉक कितने टाइप की कैटेगरी में आ रही है? कोई तुमसे पूछ ले कि ग्रेनाइट किस किस रॉक की कैटेगरी में आती है, तो देखो पॉलीमिनरल रॉक की कैटेगरी में, अनस्ट्रेटिफाइड रॉक की कैटेगरी में, उसके बाद में siliceous rock, igneous rock, plutonic intrusive या pluton plutonic igneous rock, intrusive igneous rock, acidic igneous rock, इन सभी नामों से किसको जानेंगे हम लोग बेटा? ग्रेनाइट को जानेंगे। बात आई समझ में? कितना मस्त था, कितना समझदारी से हमने समझा, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, इंटरमीडिएट रॉक क्या है, जिनमें सिलिका की उपस्थिति लगभग आपकी सत्तर है, साठ से सत्तर परसेंट पाई जाती है, उसे हम लोग कहते हैं इंटरमीडिएट इग्नियस रॉक। इसके एग्जांपल है साइनाइट और एक नया नाम आ गया बेटा एंडेसाइट। तो ये चीज भी क्लियर होगी कि एंडेसाइट आपका एक इग्नियस रॉक है और किस टाइप का है बेटा, इंटरमीडिएट इग्नियस रॉक का एग्जांपल है। नेक्स्ट है बेसिक रॉक क्या होती है, तो rock having the percentage of silica, ऐसी रॉक जिनमें 45 से 60 परसेंट आपका सिलिका पाया जाता है, उन्हें हम लोग कहते हैं बेसिक रॉक। और इसका एग्जांपल है बेटा गैब्रो रॉक। तो अब गैब्रो रॉक दो तरीके से समझ में आ गया। पहला हमने जब क्लासिफिकेशन देखा था, अगर आपको ध्यान हो तो क्वेश्चन आएंगे, टेंशन मतलब अभी थोड़ी देर रुक जाओ बस। यहां पे भी हमने गैब्रो रॉक लिखा था, किसकी कैटेगरी में आया बेटा? प्लूटोनिक इग्नियस रॉक की कैटेगरी में। तो ये आपका प्लूटोनिक इग्नियस रॉक की कैटेगरी में भी आ गया और साथ के साथ यहाँ पे किस किस में आ गया? बेसिक रॉक की कैटेगरी में। अच्छा, ये सभी किस टाइप की है? ये है तो इग्नियस रॉक ही ना सबके सब, <coughs> ये है तो बेटा इग्नियस रॉक ही, तो इसको मैं कह सकता हूं बेसिक इग्नियस रॉक। तो गैब्रो रॉक भी आपका बेसिक इग्नियस रॉक की कैटेगरी में ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट है आपका इसके अंदर अल्ट्रा बेसिक रॉक। तो क्या लिखा हुआ है? Igneous rock having the percentage, जिनमें 45% से कम सिलिका पाई जाती है, उन्हें हम लोग अल्ट्रा बेसिक रॉक कहते हैं। और इसके एग्जांपल है बेसाल्ट, ट्रैप और डोलेराइट। <clears throat> क्या है इसके एग्जांपल? बेसाल्ट, ट्रैप और डोलेराइट, ये सभी आपके अल्ट्रा बेसिक रॉक की कैटेगरी में आते हैं। <clears throat> क्लियर हो गया। एक चीज लिखी हुई है, In this type of rocks, during the formation of rock, magma is cool at the fast rate at shallow depth, hence very fine crystalline structure are formed. मतलब ये बोला गया जनरली ये जो टाइप की रॉक होती है सबसे ज्यादा मात्रा में आपकी शैलो डेप्थ पर जाके मैग्मा के ठंडा होने के कारण से बनती है, <clears throat> ठीक है, फास्ट रेट पर ठंडा होने के कारण से, इसलिए इनमें बारीक क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर दिखाई देता है। ये हमने बीच में भी पढ़ लिया है, तो इसकी कोई बहुत बड़ी टेंशन नहीं है, ठीक है बेटा, क्लियर हो गया। अब आ जाते हैं हम लोग सेडिमेंट्री रॉक के ऊपर। किसके ऊपर आ जाते हैं बेटा? सेडिमेंट्री रॉक के ऊपर आ जाते हैं। <coughs> अच्छा एक बात बताओ मुझे, इसको हम चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं कंप्लीशन से ज्यादा मतलब है या अच्छे कंटेंट से ज्यादा मतलब है? <clears throat> आपको समझ में आ रहा होगा बेटा, मैं रिवीजन मोड पे पढ़ा रहा हूं, फिर भी पूरा चैप्टर पढ़ा रहा हूं, क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा, सब कुछ कराऊंगा, टेंशन मत लो। दो घंटे से ढाई घंटे हो जाएगा तो मैं कुछ होगा नहीं, लेकिन कंटेंट दिमाग में जाएगा कि नहीं जाएगा। मैं तो यहाँ पे मेहनत करूंगा आप लोगों के साथ, आप भी मेरे साथ मेहनत करो, साथ मिलके करेंगे, फोड़ के रख देंगे एग्जाम को। चलो बेटा <clears throat> जल्दी से मुझे बताएंगे यहां तक कमेंट बॉक्स में भाई एनर्जी में एनर्जी दिख नहीं रही है, इतने बच्चे बैठे हुए एनर्जी में एनर्जी में कोई मजा नहीं आ रहा। मेरी एनर्जी बताओ तुम कम हुई क्या? पहले सेकंड से लेकर अब तक जब से क्लास चालू करी सेम एनर्जी से चल रहा हूं कि नहीं चल रहा? तुम भी कमेंट बॉक्स में एनर्जी दिखा दो एक बार। चलो <clears throat> आगे शुरू करते हैं बेटा। क्या लिख रहा है इस जगह पे? सेडिमेंट्री रॉक क्या होती है? <clears throat> पहली बात, इसको हम लोग एक्वस रॉक कहते हैं। <clears throat> क्या कहते हैं बेटा? इसको हम लोग एक्वस रॉक कहते हैं। दूसरा सुनेंगे, it is also known as the stratified या सेकेंडरी रॉक। इसको हम लोग स्ट्रेटिफाइड यानी कि परतदार। और दूसरी चीज क्या लिख रहा है? सेडिमेंट्री सेकेंडरी रॉक। अब सेकेंडरी रॉक क्यों सर? क्योंकि आपको पता होगा मदर रॉक कौन थी इनकी? मदर रॉक कौन थी बेटा? मदर रॉक थी बेटा आपके पास में इग्नियस रॉक। कौन सी थी? इग्नियस रॉक थी, ठीक है नहीं थी? कौन सी रॉक थी बेटा? इग्नियस रॉक थी। तो इग्नियस रॉक जो आपकी मदर रॉक है, उस मदर रॉक से ही आपकी कौन सी रॉक बनती है? ये आपकी सेडिमेंट्री रॉक बनती है। <clears throat> तो इस वजह से हम इसको क्या कहते हैं बेटा? सेकेंडरी रॉक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे? इसको हम लोग सेकेंडरी रॉक कहते हैं। ओके, समझ में आ गया बेटा? इसलिए हम इसको सेकेंडरी रॉक भी कहते हैं। ओके, चलो आगे क्या लिखा हुआ है देखें ध्यान से एक बार क्लियरली समझने की कोशिश करें। पहली बात इसको एक्वस रॉक कहते हैं, दूसरा स्ट्रेटिफाइड या फिर इसको हम लोग सेकेंडरी रॉक कहते हैं। ये किस कारण से बनती है? लिखा हुआ है these rocks are formed due to the deposition. Deposition का मतलब क्या होता है? एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पर पहुंचना ही डिपोजिशन होता है। समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं मैं? कि एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पर पहुंचना ही डिपोजिशन होता है। तो क्या लिखा हुआ है? ये जो रॉक्स होती हैं ये प्री एग्जिस्टिंग। अच्छा, प्री एग्जिस्टिंग रॉक का क्या मतलब है? प्री एग्जिस्टिंग रॉक का मतलब ऐसी रॉक जो पहले से उपस्थित है। और पहले से उपस्थित कौन सी रॉक है बेटा? <clears throat> इग्नियस रॉक। बात सही है कि नहीं है? <clears throat> जैसे एक बच्चा कह रहा है सर जैसे ग्रेनाइट में एक, ये बच्चा बहुत तेज है, पहले भी इसने ऐसा क्वेश्चन पूछा सर इसका डेफिनेशन बता दीजिए बता दीजिए। मैंने क्या बोला बेटा धैर्य रखो सब आएगा। अब तुमने एक बोला कि सर ग्रेनाइट में जैसे डिटेल में लिखा वैसे सर इंपॉर्टेंट रॉक लिखवा दीजिए। बेटा टेंशन काहे ले रहे हो, आगे तुम चलो तो सही, सारा का सारा इंफॉर्मेशन सारी की सारी सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, टेंशन मत लो तुम, सब कुछ है यहाँ पे, ठीक है। आगे चलो पहले मेरे साथ में देखो क्या लिखा हुआ है बेटा। इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफाइड सेकेंडरी रॉक कहते हैं, इसे एक्वस रॉक भी कहते हैं। और ये किस कारण से बनता है? ये प्री एग्जिस्टिंग जो रॉक होती है, मतलब जो पहले से उपस्थित है, ऐसी रॉक जो कि पहले से उपस्थित हैं, उन रॉक के डिपोजिशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर जाकर के जम जाने के कारण से बनती है, ठीक है। और <clears throat> लिखा हुआ है these rocks are the secondary rock, इसीलिए हम इनको सेकेंडरी रॉक कहते हैं। हेंस इसी वजह से these rocks are called the secondary rock, क्योंकि ये पहले से उपस्थित रॉक जो होती हैं उन्हीं के एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पर पहुंचने के कारण से बनती हैं, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, सेकेंडरी रॉक कहते हैं। अब ये प्री एग्जिस्टिंग रॉक का मतलब है पहले से उपस्थित कौन सी रॉक है, पहले से उपस्थित कौन सी रॉक है, मदर रॉक। मदर रॉक मतलब इग्नियस रॉक। तो इग्नियस रॉक के एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच के जम जाने के कारण से जो रॉक बनती है उन्हें हम लोग कहते हैं that are known as the secondary rock या फिर इग्नियस रॉक। अब सॉरी सेडिमेंट्री रॉक। अब आगे सुनेंगे, <clears throat> नेक्स्ट देखो, These rocks formed by the consolidation, uh, consolidation of the particle of the pre-existing rock under the effect of the weathering agencies like flowing water, glacier, wind, etc. मतलब कि होता क्या है जनरली, जो आपके पास में ग्लेशियर है या फ्लोइंग वाटर है या फिर आपके पास जो हवा वगैरह है, इन सभी जो वेदरिंग एजेंसीज है, मौसम के जो प्रभाव है, मौसम के जो कारक हैं, इन सभी की सहायता से एक जगह से उठा करके जब डिपोज कर दिया जाता है एक प्री एग्जिस्टिंग रॉक के टुकड़ों को या बारीक पार्टिकल्स को, तो उनके कारण से आपकी कौन सी रॉक बनती है बेटा, सेडिमेंट्री रॉक बनके तैयार होती है। तो और इसमें लिख दिया is called the sediment rock, मतलब सिंपल लिखा हुआ है the rock formed by the consolidation of the particle of the pre existing rock. Pre existing rock के जो पार्टिकल्स होते हैं वो जब under the effect of weathering agencies की सहायता से, ये जैसे फ्लोइंग वाटर, ग्लेशियर, विंड, हवा, तूफान वगैरह कारण से एक जगह से उठ के जब दूसरी जगह पे जाके जमा हो जाते हैं तो उनसे एक नई रॉक बनती है जिनको हम लोग मेटा, अ, सेडिमेंट्री रॉक कहते हैं। क्लियर समझ में आ गया? <clears throat> एक्वस रॉक, सेकेंडरी रॉक या फिर स्ट्रेटिफाइड रॉक, और ये प्री एग्जिस्टिंग रॉक के एक जगह से दूसरी जगह पे डिपोज होने के कारण से बनती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं हम लोग, सेकेंडरी रॉक कहते हैं। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। इसमें देखिए थोड़ा सा प्रोसेस लिखा हुआ है और देखो जोश दिख रहा है मुझे, अभी बच्चे 94 हो गए, अभी 120 110 दिख रहे थे, अभी ये जोश हो गया। तो ये जो मतलब तुम्हारा ये माइंडसेट है ना यार, इसको थोड़ा सा भाई चेंज करो। मैं क्लियरली बता रहा हूं बेटा, डूब जाओगे, कुछ फायदा नहीं होगा। इतना पढ़ा लूं या कितना भी पढ़ लो, कोई सी किताब से पढ़ लो, कोई फायदा नहीं होगा। मैं गारंटी देता हूं कोई फायदा नहीं होगा। कंसिस्टेंसी जब तक बेटा लाइफ में नहीं लेके आओगे ना, डूबोगे ही डूबोगे। इस बात को दिमाग में फिट कर लो। और मुझे पता है बहुत सारे बच्चे आज आएंगे, कल आएंगे, परसों नहीं आएंगे, मैं जानता हूं उनको, और उनका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। एकदम लिख के ले लो बेटा, इसमें बहुत कंसिस्टेंसी चाहिए, मेहनत चाहिए, इसके अंदर बहुत ज्यादा तपस्या चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, सेक्रीफाइसेस चाहिए, तब जाके होता है बेटा सिलेक्शन, हवा में नहीं हो जाता है सिलेक्शन। चलिए अब आगे सुनो बेटा, नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा हुआ है। देखो बेटा, प्री एग्जिस्टिंग रॉक थी, मतलब कौन सी रॉक बेटा, इग्नियस रॉक थी आपकी। कौन सी रॉक थी आपके पास में, इग्नियस रॉक थी, <clears throat> ठीक है, इग्नियस रॉक थी आपकी। अब ये जो इग्नियस रॉक थी, ये इग्नियस रॉक आपके पास में वेदरिंग एजेंसीज के थ्रू ट्रांसपोर्ट हुई। क्या कह रहा हूं मैं, वेदरिंग एजेंसी जैसे कि आपके पास में क्या हो गया, वाटर हो गया, आपके पास में ग्लेशियर हो गया, आपके पास में, ठीक है, विंड हो गई। ये सभी के कारण से क्या हुआ, इन सभी के कारण से इनका ट्रांसपोर्टेशन हुआ, ट्रांसपोर्ट हो गए, डिपोज हो गए, डिपोज हो गए मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे जाके जम गए, और जमने के कारण से, जमने के कारण से ये सेडिमेंट्री रॉक में कन्वर्ट हो गए, और इस तरीके से इसकी साइकिल चलती है। अब आगे सुनेंगे, समुद्रों का जो बॉटम होता है, समुद्र का जो बॉटम होता है, तो वो बॉटम आपका 75% जो बॉटम होता है समुद्र का, वो किससे बना हुआ है बेटा, सेडिमेंट्री रॉक से बना हुआ है। क्लियर है क्या कह रहा हूं मैं आपके पास, क्लियर समझ लेना बेटा।
सेडिमेंट्री रॉक के बारे में बात, बात कर रहे हैं हम लोग कि जो समुद्रों का जो बॉटम होता है वो पचहत्तर परसेंट जो बॉटम है वो आपका सेडिमेंट्री रॉक से ही बना हुआ है। चलिए बेटा आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, एग्जांपल देखेंगे। अब देखो मैंने क्या बोला था, मैंने बेटा सिर्फ दो ही रॉक के एग्जांपल अभी तक बताए, एक है आपका इग्नियस और एक है सेडिमेंट्री। इग्नियस के तो दिमाग में फिट हो गए, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप बेसाल्ट, ये तो सीक्वेंस वाइज आपने प्लूटोनिक, हाइपरबेसाल्ट और वॉल्केनिक के लिए याद कर लिए। उसके बाद क्या बताया था, साइनाइड बताया था, ठीक है आपको। <clears throat> इसके अलावा डोलोमाइट आपको बताया था मैंने, ठीक है, गैब्रो रॉक आपको बता दिया मैंने, रायोलाइट बता दिया, ये सब भी किसके एग्जाम्पल है बेटा आपके इग्नियस रॉक के, सब याद हो गए। अब यहां से बेटा याद कर लो, इसके अलावा आपको ज्यादा एग्जाम्पल याद करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, होगी भी तो मैं यहीं कहीं क्लियर कर दूंगा। क्या क्या लिखा हुआ है बेटा, ध्यान से पढ़ने की कोशिश करें, ठीक है। क्या लिख रहा है, sandstone, limestone, mudstone, laterite, diatomite, gypsum, diatomite है ना, gypsum, shale, chalk, magnesite, fels, felsite, lignite, gravel, कंकर स्टोन, कॉन्ग्लोमरेट, त्रिपोली, ये सभी बेटा किसके एग्जाम्पल हैं, ये सभी एग्जाम्पल हैं आपके, किसके एग्जाम्पल हैं बेटा, these are the example of the sedimentary rock. Okay चलिए बहुत ही बढ़िया। ओके प्लीज सर साथ के साथ को, अरे मेरे बच्चे उतना पढ़ तो लो जितना क्वेश्चन कराने लायक हो जाए, ठीक है। क्वेश्चन की काहे टेंशन ले, देखना एक बार, ऐसा नहीं है बेटा क्वेश्चन नहीं है, तुम आओ तो सही बेटा मेरे साथ, देखो बेटा क्वेश्चन नहीं है क्या, क्वेश्चन है ना बेटा, धैर्य रखो थोड़ा सा, मेरी आदत है ये बेटा, धैर्य रखोगे ना तो सब कुछ समझ में आएगा, धैर्य नहीं रखोगे तो कुछ समझ में नहीं आने वाला, ठीक है बच्चे। चलो आगे बढ़े, ये एग्जाम्पल है, थोड़े से याद हो जाएंगे, धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहो, चैप्टर को मेरे साथ पढ़ते रहो, सब कुछ याद होगा, गारंटी के साथ कहता हूं। नेक्स्ट है बेटा कुछ इंपॉर्टेंट नोट लिखे हुए, थोड़ा पढ़ लेते हैं इनके बारे में। देखो क्या लिखा हुआ है, <clears throat> लिखा हुआ है gypsum is a rock as well as the mineral. ध्यान रखना एग्जाम में आता है क्वेश्चन मेरे बाबा, समझ रहे हो बाबा, क्वेश्चन देखो सुनो क्या लिख रहा है, जिप्सम आपका एक रॉक भी है, जिप्सम आपकी एक मिनरल भी है। सुनो क्या लिख रहा है बेटा, gypsum C A S O four dot two H two O calcium sulphate या hydrated calcium sulphate, C S O four dot two H two जो जिप्सम होता है आपका, वो रॉक भी है वो और वो एक मिनरल भी है। तो मैंने क्या बोला बेटा, इसको ध्यान रखो। <clears throat> अब अब सुनो ध्यान से, व्हेन लेटराइट इज डिसइंटीग्रेट, जब लेटराइट को, लेटराइट कैसी रॉक है बच्चे, कैसी रॉक है लेटराइट, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, लेटराइट कैसी रॉक है बेटा, सेडिमेंट्री रॉक है। कैसी रॉक है बेटा, सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है ना। कैसी रॉक है बच्चे, सेडिमेंट्री रॉक है सर। और बताऊं कैसी रॉक है, और कौन सी रॉक है बेटा आपकी, आर्जिलेसियस रॉक है। कौन सी रॉक है बेटा, आर्जिलेसियस रॉक है। ध्यान है सभी को, ठीक है बेटा। जब लेटराइट को डिसइंटीग्रेट करोगे, मतलब विघटन करोगे, इसको तोड़ मोड़ के खराब कर दोगे, तोड़ दोगे, तो इससे ये एक नई रॉक के अंदर चेंज हो जाएगी और इस नई रॉक को हम लोग क्या कहते हैं, that is known as the murram. क्या कहते हैं बच्चे, इसे हम लोग मुर्रम कहते हैं। ये बात ध्यान रखो सभी लोग कि लेटराइट के डिसइंटीग्रेशन पर एक नई रॉक बनती है जिसे हम लोग मुर्रम कहते हैं।
एक और क्वेश्चन जो डायरेक्ट याद कर लो, एग्जाम में सीधा सीधा पूछा जाता है कि शिंगल क्या है, तो शिंगल एक वाटर बाउंड पेबल होता है, मतलब कि आपके पास एक ऐसा पत्थर होता है जिसके अंदर लगभग कई हिस्सों में पानी भरा हुआ होता है, तो ये आपका एक वाटर बाउंड पेबल होता है। तीन क्वेश्चन बता रहा हूं, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज्यादा आने के चांसेस हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना क्या आएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका मेटामॉर्फिक रॉक, सुनेंगे बेटा ध्यान से। <clears throat> मेटामॉर्फिक रॉक, यहां तक क्लियर हुई सारी कहानी, क्लियर हुई सारी कहानी। अब सुनो बेटा क्या लिख रहा है, द रॉक मेटामॉर्फिक रॉक, तीसरा यही सिर्फ सिर्फ एक ही क्लासिफिकेशन बचा है। नेक्स्ट लिखा हुआ है the rock formed by pre existing rock. जब आपकी जो रॉक होती है वो प्री एग्जिस्टिंग रॉक, मतलब प्री एग्जिस्टिंग रॉक कौन सी होगी, आप दो रॉक होंगी आपकी, एक इग्नियस रॉक होगी, एक आपकी सेडिमेंट्री रॉक होगी। तो जब प्री एग्जिस्टिंग रॉक को के with the help of temperature और प्रेशर, प्रेशर और टेम्परेचर में चेंज होने के कारण से जो नई रॉक बनेंगी उन्हें हम लोग मेटामॉर्फिक रॉक कहते हैं और प्रोसेस को हम लोग मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। क्या कह रहा हूं बच्चे, जब आपके पास में प्री एग्जिस्टिंग रॉक जो कि दो तरीके की हैं, पहली आपके पास में कौन सी है बेटा, एक है आपके पास में that is the igneous rock, दूसरी आपके पास में सेडिमेंट्री रॉक। जब इन दोनों रॉक के सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक के प्रेशर और टेम्परेचर में चेंज होने के कारण से जो नई रॉक बनेंगी उसे हम लोग कहेंगे मेटामॉर्फिक रॉक और इस प्रोसेस को हम लोग कहेंगे मेटामॉर्फिज्म। क्या कहेंगे बच्चे, इसे हम लोग कहेंगे मेटामॉर्फिज्म। ओके, क्लियर है सभी को? वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा बेटा, अगर कोई पूछे कि टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से इग्नियस या सेडिमेंट्री रॉक कौन सी नई रॉक में कन्वर्ट हो जाती है, तो ये आपकी मेटामॉर्फिक रॉक के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। बहुत ही बढ़िया, क्लियर। अब सुनेंगे आगे, अब सुनेंगे आगे कुछ क्लासिफ, जब ये मेटामॉर्फिज्म हो रहा है तो ये मेटामॉर्फिज्म कितने टाइप का हो सकता है। <clears throat> तो बेटा मेटामॉर्फिज्म आपका चार तरीके का जनरली यहाँ पे हो सकता है। पहला है थर्मल मेटामॉर्फिज्म, नाम से भी पता चल रहा होगा, cataclastic metamorphism, dynamic thermal dynamic thermal metamorphism और प्लूटोनिक मेटामॉर्फिज्म। सुनेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। देखो एक बार थर्मल मेटामॉर्फिज्म को समझेंगे। When these rocks are formed only due to, कौन सी रॉक बेटा, मेटामॉर्फिक रॉक यदि इग्नियस और सेडिमेंट्री में सिर्फ टेम्परेचर में चेंज होने के कारण से बनती हैं तो इनको हम लोग थर्मल मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। जब आपकी रॉक सिर्फ प्रेशर में चेंज होने के कारण से बनती है तो उसको हम लोग कैटाक्लास्टिक मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। जब आपके पास टेम्परेचर और प्रेशर दोनों में चेंज होने के कारण से जब रॉक बनती है तो उस प्रोसेस को हम लोग डायनेमिक थर्मल मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। और सबसे लास्ट में अब प्लूटोनिक नाम आ गया। अच्छा प्लूटोनिक क्या था बेटा, कंसीडरेबल डेप्थ, ध्यान आ गया। प्लूटोनिक का मतलब था अत्यधिक गहराई पर। तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, when these rocks are formed due to the temperature of pressure, मतलब कि जब रॉक्स आपकी टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से, लेकिन अत्यधिक गहराई पर प्रेशर और टेम्परेचर में चेंज होने के कारण से नई रॉक में कन्वर्ट होती हैं, तो ये आपका प्लूटोनिक मेटामॉर्फिज्म कहलाता है। और ओनली ये आपका किसके लिए होता है, only for igneous rock, only for igneous rock.
क्लियर है बेटा? ओनली फॉर इग्नियस रॉक, मतलब कि ये आपका इग्नियस रॉक के लिए अप्लाई किया जाता है। ठीक है बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ इग्नियस रॉक के लिए ये वाला मेटामॉर्फिज्म। क्लियर हुआ? और एग्जाम आगे लिखा हुआ है कि वही सेम चीज लिखी, टेम्परेचर प्रेशर के कारण से जो अर्थ है आपका, जो पृथ्वी है, उसमें मूवमेंट के कारण से ये रॉक बनती है, इनको हम लोग मेटामॉर्फिज्म रॉक कहते हैं। क्लियर हुआ सभी को? वेरी नाइस। तो यहाँ पे सिंपल है, सिर्फ टेम्परेचर के कारण से अगर नई चट्टानें बननी, नई रॉक बननी है तो थर्मल, यदि सिर्फ और सिर्फ आपके पास प्रेशर के कारण बननी है तो कैटाक्लास्टिक, टेम्परेचर प्रेशर दोनों कारण बननी है तो डायनेमिक थर्मल कैटा थर्मल मेटामॉर्फिज्म, और कंसिडरेबल डेप्थ पर टेम्परेचर और प्रेशर में चेंज होने के कारण से बन रही है तो उसे हम लोग कहेंगे प्लूटोनिक मेटामॉर्फिज्म। क्लियर हो गया? ये आपके मेटामॉर्फिज्म थे, यहां तक आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। जल्दी से मुझे बताएंगे बेटा यहां तक आप लोगों को सभी को क्लियर है या फिर नहीं। अभी हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में, तैयार रहिए, जबरदस्त तरीके से समझते हैं। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन आ गया आपके सामने स्क्रीन पर, ये रहा। आपको मैं दूंगा टाइम सिर्फ पैंतालीस सेकंड का, देखेंगे कितने बच्चों ने इसका आंसर सही दिया है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Which of the following is an example of the sedimentary rock? इनमें से कौन सा एक सेडिमेंट्री रॉक का एग्जाम्पल है? पहला लिखा हुआ है quartzite, sandstone, marble and granite. जल्दी से आंसर देंगे बेटा, क्वेश्चन आ जाना चाहिए तुरंत आप स्क्रीन पर। एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो आंसर नहीं देगा, एक भी बच्चा बेटा ऐसा नहीं होना चाहिए इसको आंसर नहीं आता होगा। ठीक है, आंसर आना चाहिए जबरदस्त तरीके से, भर जाना चाहिए चैट बॉक्स, कोई ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए जिसको आंसर नहीं आता। ठीक है बेटा, कोई ऐसा बच्चा नहीं होना चाहिए। क्या लिख रहा है बेटा इस जगह पे देखें, which of the following is an example of the sedimentary rock? इनमें से कौन सा एक सेडिमेंट्री रॉक का एग्जांपल है? पहला है क्वार्ट्जाइट, सैंडस्टोन, मार्बल, ग्रेनाइट। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, याद है तो बेटा सब कुछ है, नहीं है तो कुछ नहीं है। इसलिए कह रहा हूं थोड़ा धैर्यपूर्वक समझो, सुनो और पढ़ते जाओ मेरे साथ में। ठीक है बेटा, जल्दी से आंसर बताएंगे, जल्दी से आंसर बताएंगे प्यारे बच्चे। ठीक है, क्या लिख रहा है बेटा इस जगह पे लिख रहा है <clears throat> यहाँ पे which of the following example of the sedimentary rock, answer आपका क्वार्ट्जाइट, सैंडस्टोन, मार्बल और ग्रेनाइट। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? Sandstone is the correct answer. Answer देखेंगे तो यहाँ पे सौ परसेंट बच्चों ने इसका आंसर सही दिया। देखें एक बार कितने बच्चों ने आंसर दिया बेटा, सिर्फ उनतीस बच्चों ने इसका सही आंसर दिया, बाकी जनरली यहाँ पे दिया आंसर। अच्छा यहाँ पे आप लोग, ये आपको आ नहीं रहा है क्या भाई, पोल नहीं आ रहा है क्या आप तक, <clears throat> पोल मिल नहीं रहा है क्या आप लोगों को, पोल नहीं मिल रहा है क्या? तो इसका बी आंसर होगा बेटा, क्या होगा? B is the correct answer for this question. क्या होगा बेटा? B is the correct answer for this question. ठीक है, चलिए अब देखो यहाँ पे क्वार्ट्जाइट की बात करूंगा तो ये आपका मेटामॉर्फिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? मेटामॉर्फिक हो जाएगा। सैंडस्टोन आपका हो ही गया। मार्बल आपका कैसा हो जाएगा? ये भी आपका मेटामॉर्फिक हो जाएगा। ठीक है, मेटामॉर्फिक आपका हो जाएगा। और ग्रेनाइट आपका कैसा हो जाएगा बेटा? इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, इग्नियस रॉक का। ओके, क्लियर हो गया सभी को? बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त भाई, जबरदस्त, ये हुई बात। ठीक है, जल्दी से बताएंगे मुझे, जल्दी से बताएंगे बच्चे, जल्दी से बताएंगे क्या चल रहा है। सही है, एकदम सही है बाबा, ओके चलो आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जल्दी से। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, ये रहा सामने स्क्रीन पर। Which of the following is the chemical classification of, इनमें से कौन सा एक केमिकल क्लासिफिकेशन है रॉक का? तो यहां पे लिखा हुआ है siliceous, unstratified, stratified and the foliated rock. जल्दी से बताएंगे इनमें से कौन सा एक सिलीसियस रॉक का सॉरी केमिकल क्लासिफिकेशन है रॉक का। <clears throat> इनमें से रॉक का एक केमिकल क्लासिफिकेशन इनमें से कौन सा है, जल्दी से इसका आंसर देंगे। ठीक है, ओके कर दिया भाई, कमेंट सही कैच कर लेते हैं, वाईटी पर पोल नहीं आता। चलिए ठीक है, ओके जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा बच्चे, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर आप लोगों का क्या आएगा, जल्दी से इसको बताएंगे, <clears throat> जल्दी से इसका आंसर बताएंगे क्या इसका आंसर आएगा, <clears throat> जल्दी से इसका आंसर बताएंगे क्या आंसर आएगा बेटा इसका, तुरंत बताएंगे बेटा क्या आंसर आएगा। क्या लिख रहा है बेटा इस जगह पे, समझेंगे इस बात को। Which of the following is the chemical classification of the rock, rock का केमिकल क्लासिफिकेशन कौन सा होता है? आंसर क्या आएगा बेटा? सिलीसियस रॉक। तीन ही तो बताए थे, सिलीसियस, आर्जिलिसियस और कैल्सीरियस। सिलीसियस, आर्जिलिसियस, कैल्सीरियस, तीन ही बताए थे। तो siliceous rock is the correct answer for this question. Very nice, बहुत जबरदस्त। आंसर क्या आएगा बेटा? A is the correct answer. Show result करेंगे, 93.75% बच्चों ने इसका आंसर सही दिया, बहुत बढ़िया। ठीक है, ये अनस्ट्रेटिफाइड और स्ट्रेटिफाइड और फॉलिटेड, ये तीनों किस टाइप के एग्जाम्पल है बेटा? ये आपके फिजिकल क्लासिफिकेशन है। क्या है बच्चे? फिजिकल क्लासिफिकेशन है। सब कुछ पता होना चाहिए। क्या है बच्चा? फिजिकल क्लासिफिकेशन। अब मुझे बताओ एक बार, मजा आया कि नहीं आया? एक ही क्लास में फोड़ फाड़ के रख दो, ऐसा पढ़ो, ऐसा आंसर दो साला कि फोड़ फाड़ के रख दो। मतलब दिमाग में ये जब चीजें आए तो दिमाग में तुरंत आना चाहिए, इस तरह आंसर ये आएगा। ठीक है बच्चे, क्या कह रहा हूं मैं, दिमाग में जब भी कभी चीजें चले एकदम फोड़ फाड़ के रख दो, इस तरीके का आंसर दिया करो। बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही जबरदस्त। चलो बेटा आगे बढ़ जाए हम लोग, आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा देखो एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Dolerite is a type of, dolerite किस टाइप का एक एग्जांपल है? Igneous rock, sedimentary, metamorphic and the aggregate. किसका एग्जांपल है बेटा? <clears throat> जल्दी से बताओगे। ओके चलिए जल्दी से बताएंगे बेटा क्या आंसर आएगा इसका। इसका दो बेटा आंसर, इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से बताएंगे सभी लोग मुझे, <clears throat> जल्दी से बताएंगे। क्या लिख रहा है बेटा इस जगह पे? Igneous rock, sedimentary rock, metamorphic rock, aggregate. What is the, what is the classification? क्या क्लासिफिकेशन है जल्दी से बताएंगे मुझे कि किस तरीके की रॉक है डोलेराइट आपकी। इग्नियस रॉक है, सेडिमेंट्री है, मेटामॉर्फिक है। इसका दे दूं जरा 30 सेकंड का पोल आप लोगों को। तो इग्नियस रॉक है, बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त, वेरी नाइस, बहुत बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो मैंने क्या बोला, इग्नियस रॉक है, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक या एग्रीगेट। तो आंसर क्या आएगा? इग्नियस रॉक है, सही बात है, A is the correct answer. B वाला कौन है? हर्षित, हर्षित बेटा मक्कारी नहीं है ना, क्लास के अंदर मक्कारी नहीं बिल्कुल भी। ये बी आंसर देके तुम एकदम बेइज्जती करवा रहे हो हमारी क्लास की।
समझ में आ रहा है? बी आंसर नहीं होगा बच्चे इसका, प्यारे बच्चे बी आंसर कैसे होगा? डोलेराइट आपका एग्जांपल नहीं होता। इसका आंसर है A, igneous is the correct answer. बहुत बढ़िया, A is the correct answer. देखते हैं एक बार, 95% बच्चों ने सही आंसर दिया और 5% में हर्षित आ गए इनमें। ठीक है बेटा, मक्कारी नहीं करने का क्लास के अंदर, थोड़ा ध्यान से सुनो, सिस्टमेटिक वे में समझने की कोशिश करो क्लास को। चलो बेटा आगे बढ़ जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया, क्या लिखा है? Solidification of the molten magma at the surface of the earth result in the formation of, मतलब कि पृथ्वी की सतह पर पिघले हुए लावा का कठोरीकरण में से इनमें से किसका निर्माण होता है, या फिर दूसरे तरीके से लिखा हुआ है solidification of the molten magma when it reach the surface of the earth result in the formation of, कौन सी रॉक बनती है? 30 सेकंड का आपके पास पोल है, आंसर देंगे जल्दी से। <clears throat> पहला sedimentary, basalt and trap, granite and metamorphic. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, very good, very good question, very good question. जल्दी से बताएंगे बेटा, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से मुझे बताएंगे किस टाइप की एक रॉक का आपके पास में ये है, जल्दी से बताएंगे बेटा, ठीक है, जल्दी से एकदम बता देंगे मुझे क्या इसका एग्जाम्पल आएगा, मतलब क्या आंसर आएगा इसका, आंसर बता देंगे बच्चे तुरंत। <clears throat> तुरंत आंसर बताएंगे इसका क्या आंसर आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जबरदस्त जबरदस्त, एकदम सही बताया आप लोगों ने। चलो देखते हैं एक बार कौन से बच्चों ने क्या आंसर दे रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे क्या लिख रहा है इसमें, कौन सी रॉक बनेगी बेटा। <clears throat> देखते हैं एक बार, मैं बता दूं। अच्छा इसमें बच्चों के आंसर बहुत सारे के गलत भी आएंगे, बहुत सारे के आंसर सही भी आएंगे, मैं बताता हूं। देखो क्या लिखा हुआ है, पहली बात तो ये दिमाग में फिट कर लो सर, अर्थ सरफेस की बात की है, सरफेस ऑफ द अर्थ की बात की है, सरफेस ऑफ द अर्थ आते ही क्या आ गया बेटा, वॉल्केनिक रॉक आ गई। कौन सी रॉक आ गई बेटा, वॉल्केनिक रॉक आ गई। सरफेस ऑफ अर्थ आते ही वॉल्केनिक रॉक। कौन सी रॉक आ गई बेटा, सरफेस ऑफ अर्थ आते ही वॉल्केनिक रॉक आ गई। <clears throat> अब वॉल्केनिक रॉक के एग्जांपल क्या बताए थे, ध्यान है, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, ये जरूरी है, इसीलिए याद कराया था ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट। अब मुझे बताओ ये ट्रिक कितनी काम आ रही है आप लोगों को, ग्रेनाइट, डोलेराइट, ट्रैप, बेसाल्ट, ये आप लोगों को मैंने कितनी याद आ गई, ध्यान बताओ मुझे ये कितना काम आ रही है आपको ये चीज। तो आंसर क्या आएगा बेटा, इसके एग्जाम्पल है ट्रैप और बेसाल्ट। क्या आएगा बेटा, ट्रैप और बेसाल्ट। तो आंसर क्या है बच्चे, ए है बी क्या है, देखते हैं एक बार, बेसाल्ट और ट्रैप, क्या लिख रहा है, बेसाल्ट और trap, B is the correct answer. क्या हो गया बेटा, B is the correct answer. देखें एक बार, <coughs> 83% बच्चों ने <coughs> आंसर सही दिया, <coughs> कोई बात नहीं, अब धीरे धीरे करें, अब आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है बेटा। चलिए <coughs> सही में काम आ रही है, टेंशन मतलब बेटा, काहे टेंशन लेते हो, Pathak sir is here, no fear. चलो आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, बहुत अच्छी ट्रिक है, वेरी नाइस। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं बच्चे, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें एक बार, और क्वेश्चन भी है, चलो आ जाओ एक बार जल्दी से, देखो एक बार, ग्रेनाइट इज एग्जांपल, और ग्रेनाइट किसका एग्जांपल है भाई, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, 30 सेकंड का टाइम दिया आप लोगों को। देखो मतलब सब कुछ मिलेगा तुमको, काहे टेंशन लेते हो मेरे बाबू, काहे टेंशन लेते हो, टेंशन नहीं लेने का पाठक सर के साथ में, टेंशन नहीं लेने का बिल्कुल भी। चलो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ समझ में आ गया आप लोगों को? समझ में आ गया। चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> बहुत बढ़िया। क्या आंसर आया बेटा? Aqueous rock, sedimentary rock, metamorphic, igneous rock, कौन सा रॉक है? एक्वस रॉक नहीं, क्योंकि ये तो सेडिमेंट्री रॉक को ही बोलते हैं। सेडिमेंट्री रॉक और एक्वस रॉक तो एक ही बात है ना। सेडिमेंट्री रॉक, मेटामॉर्फिक नहीं, देखो ये दोनों रॉक तो एक ही है, सही है बात। <clears throat> उसके बाद में मेटामॉर्फिक रॉक नहीं सर, लास्ट में igneous rock. D is the correct answer. क्या आएगा बेटा? D is the correct answer for this question. D इसके लिए यहां पे सही आंसर हो जाएगा, igneous rock is the correct answer. बहुत ही जबरदस्त, okay, D is the correct answer. समझ में आ गया? तो <clears throat> पोल नहीं आ रही बेटा, इसके बारे में क्या ही कर सकता हूं। तो आंसर देखेंगे क्या आएगा बेटा। 90% बच्चों ने इसका आंसर एकदम सही दिया है और बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर दे दिया है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट देखें, the dressing of the stone is. अच्छा ये वाला क्वेश्चन हम बाद में करेंगे, <clears throat> ये वाले क्वेश्चन को हम लोग बाद में करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं। हो गया बेटा, क्लियर हुआ? कमेंट बॉक्स में एक बार बता देंगे <clears throat> क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। Okay very, no tension no fear when Pathak sir is here. बिल्कुल सही कहा एकदम बात। चलो very nice. <clears throat> Sir PDF Telegram channel पे देना, टेली, जो पीडीएफ है बेटा वो आप लोगों को कहां मिलेगा? <clears throat> आ, वो आप लोगों को कहां मिलेगा? एक बच्चा पूछ रहा है सर कितने साल का एक्सपीरियंस है आपको पढ़ाने का? अब है बेटा सातवां साल चल रहा है ये अपना। <clears throat> ठीक है चलो ओके, पीडीएफ आ जाएगी आप लोगों के पास में, सब कुछ मिल जाएगा नोट पर। और मैंने आप लोगों को एक चीज बताई थी, जितने भी बच्चे हैं उन सभी को बोला था, अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बोला था और वापस से बोल रहा हूं उनको। कहाँ गया भाई, कहाँ गया वो, कहाँ गया, देख लेते हैं एक मिनट। <clears throat> ये टेलीग्राम चैनल है, डी बड़ा है, स्पेस है, एस बड़ा है, उसके बाद डैश है, डैश के बाद एक स्पेस भी है और फिर पीडब्ल्यू। सर्च कीजिए यहाँ पे और उसके बाद में आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल जो कि पीडब्ल्यू का है, और इस साथ मेरे साथ ही मैं डायरेक्ट इस पे इंटरेक्ट करता हूँ बच्चों के साथ। बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं इस प्लेटफॉर्म, इस चैनल के ऊपर, तो आप यहाँ पे मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। चलिए ओके, आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। क्वेश्चन हमारे हो गए हैं, अब बढ़ेंगे सर आपके पास प्रोसेस ऑफ द स्टोन के ऊपर। किसके ऊपर बढ़ेंगे बच्चे? अब हम बढ़ेंगे प्रोसेस ऑफ स्टोन के ऊपर। देखेंगे सबसे पहले तो सबसे पहले तो देखेंगे, पहली बार इतना क्लियर हुआ है, थैंक यू सो मच भाई, थैंक यू सो मच। चलिए ओके, रिकॉर्डेड लेक्चर आएगा, टेंशन मत लो। अब समझने की कोशिश करते हैं क्या लिखा हुआ है। Quarrying of the stone, process of taking out the stone from the nature. ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट। अब सुनो, क्लासिफिकेशन कंप्लीट हो गया है, क्वेश्चन करा दिए, पूरा याद करा दिए, पैटर्न याद करा दिए, सब कुछ हो गया। अब देखो, समझो इस बात को, क्या लिख रहा है, स्टोन का क्या प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ द स्टोन. सबसे पहला करते कैसे, मतलब स्टोन को कैसे यूज कर रहे हैं हम। देखो स्टोन कहां लगा हुआ है, चट्टान के अंदर लगा हुआ है। अब पहले चट्टान में से आप पत्थर को बाहर निकालोगे तो कोई हलवा तो है नहीं कि चम्मच ली और बाहर निकाल दिया और खा लिया, ऐसा तो है नहीं, हलवा नहीं है। क्या चीज है बेटा, पत्थर है, पत्थर है ना, बहुत भारी होता है, ऐसा नहीं कि छोटा सा पत्थर निकालना है, बहुत बड़े बड़े पत्थर निकाले जाते हैं, ठीक है ना। तो एक बहुत बड़ी चट्टान है, रॉक है, उसमें से हमें पत्थर बाहर निकालना है, तो रॉक में से पत्थर को बाहर निकालने की प्रोसेस को क्वेरिंग बोलते हैं। क्या क्या कह रहा हूं मैं, चट्टान में से, रॉक में से पत्थर को बाहर निकालने वाली प्रोसेस को ही हम लोग क्या कहते हैं, क्वेरिंग कहते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट क्लियर हुआ। तो क्या लिखा हुआ है, process of taking out a stone from the natural rock. एक नेचुरल रॉक में से, चट्टान में से, मतलब क्या बोला मैंने, एक नेचुरल रॉक में से आपके पास जब आप पत्थर को बाहर निकालते हो तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं बच्चे क्वेरिंग। क्या कहते हैं बच्चे, उससे हम लोग क्वेरिंग कहते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है, क्वेरिंग करने के लिए जिस टूल का इस्तेमाल किया जाता है वो टूल टूल होता है आपका जंपर। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। ओके, अब तीसरा पॉइंट है क्वेरी सैप क्या होता है। तो देखो क्वेरी सैप क्या होता है, क्वेरी सैप मतलब जब तुम पत्थर को, अब देखो क्या है, अब ऐसा तो है नहीं कि चट्टान के ऊपर तुम्हें जब बारिश आ रही तो तुमने छाता लगा दिया, इतने बड़ा छाता सा तो इतना सा है और पहाड़ इतना बड़ा है, ठीक है। तो क्या होता है, पानी, बारिश हो गई, मौसम की नमी, एटमॉस्फेयर जो आपके ह्यूमिडिटी होती है, तो उसके जो बारीक बारीक छिद्र होते हैं या जो वॉइड्स होते हैं चट्टान के, उसमें पानी भरा हुआ होता है। तो जब आप पत्थर को बाहर निकालते हो रॉक से, तो ऑब्वियस सी बात है उसके अंदर भी पानी प्रेजेंट होगा। तो वो जो पानी उपस्थित है या मॉइस्चर कंटेंट जो उपस्थित है आपके रॉक या पत्थर के अंदर या चट्टान के अंदर, उसे हम लोग कहते हैं क्वेरी सैप। क्या कहते हैं, क्वेरी सैप। तो तीन चीजें समझ में आई। <clears throat> पहला, चट्टान के अंदर से आप पत्थर को बाहर निकाल रहे हो, that is called the quarrying of stone, that is called the quarrying of stone. दूसरा पॉइंट है आपका, क्वेरिंग के लिए जिस टूल का इस्तेमाल किया जाएगा दैट इज द जंपर. तीसरा क्वेरी सैप क्या है, जब आप लोग क्वेरिंग करते हो, स्टोन को बाहर निकालते हो, तो उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट होता है that is known as the quarry sap, उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्वेरी सैप कहते हैं। तीन पॉइंट क्लियर हुए तो कमेंट बॉक्स में बोलिए हाँ और आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट सर। अब क्वेरी करने के चार से पांच मेथड्स होते हैं, लेकिन जनरली आप लोगों को सिर्फ इनके बारे में समझना है, ज्यादा बहुत डिटेल में नहीं जाना, लेकिन मैं आपको बेसिक आइडिया दे दूंगा। ठीक है, पहला एक्सकेवेशन मेथड का मतलब है खुदाई करना, मतलब खुदाई करने का सीधा सीधा मतलब है कि भाई आप एक्सकेवेट कर रहे हो, ठीक है, बड़े बड़े टूल्स वगैरह जो होते हैं, जेसीबीज वगैरह का इस्तेमाल करके और वहां से पत्थर को बाहर निकाल रहे हो। दूसरा आपके पास में वेजिंग मेथड, वेजिंग मेथड में क्या होता है आपके पास में, आप वेजिंग सीधा सीधा मेथड है, एक छैनी हथौड़ी ले लेते हो, छैनी हथौड़ी लेके क्या करते हो, एक लाइन में अलग अलग जगह पर क्या करते हो, हथौड़ी से मारते आते हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपकी एक चट्टान है, मान लो मैं टॉप से देख रहा हूं, ऊपर से हेलीकॉप्टर में बैठा हूं और यदि मैं इसको देखना चाहता हूं तो क्या होता है बेटा, मैंने क्या किया, यहां से मुझे चट्टान को मान लो ऐसे तोड़ना है ऐसे, तो मैं क्या करूंगा, एक छैनी हथौड़ा लिया और यहां पे छैनी हथौड़े से ऐसे मार दिया इस पॉइंट पर। उसके बाद में एक छैनी हथौड़ा मैंने यहां मारा, इससे क्या होगा, ये एक क्रैक लाइन बनेगी, एक लाइन क्रैक लाइन समझते हो ना, जैसे तुम देखते हो छैनी हथौड़े से पत्थर को काटते हैं तो एक जगह पत्थर मारा तो उसके आगे आगे दरार पड़ती चली जाती है, ठीक है। फिर तुमने यहाँ पे छैनी मारी अपनी छैनी हथौड़ा से, फिर यहाँ से ये दरार थोड़ी आगे बढ़ी, फिर तुमने यहाँ पे छैनी हथौड़ा मार दिया, ठीक है, फिर ऐसी छैनी हथौड़ा फिर यहाँ पे मार दिया, फिर उसके बाद में छैनी हथौड़ा फिर तुमने यहाँ मार दिया। तो इसको हम लोग बोलते हैं वेजिंग मेथड। क्या बोलते हैं बेटा इसको, इसको वेजिंग मेथड बोलते हैं। तो यहाँ से इस तरीके से क्या होगा आपके पास में, यहाँ पे आपकी जो रॉक है वो एक लाइन ऑफ एक्शन के सारे सारे टूटती हुई चली जाएगी। क्या हो जाएगा बेटा, लाइन ऑफ एक्शन के सारे सारे टूटती हुई चली जाएगी, जिससे हम लोग कहते हैं वेजिंग मेथड। हीटिंग मेथड में क्या होता है, हीटिंग मेथड में जब ऐसे ऐसे पत्थर हमें प्राप्त करने होते हैं जिनमें परतें पाई जाती हैं, उसके लिए हम लोग हीटिंग मेथड का इस्तेमाल करते हैं। जनरली क्या होता है, जैसे कोई रॉक है और ये जाता है बेटा ग्रेनाइट रॉक के लिए किया जाता है, ठीक है, ये वाला सॉरी सेडिमेंट्री रॉक के लिए किया जाता है, ठीक है। क्या करते हैं बेटा, जो आपके पास में चट्टानें होती हैं उनके सरफेस के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारा फ्यूल इकट्ठा कर देते हैं और उस फ्यूल को जला देते हैं। फ्यूल के जलने से कारण से क्या होता है, जो आपकी जो चट्टान होती है उसका जो अपर सरफेस होता है वो एकदम सॉफ्ट हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है और सॉफ्ट होने के कारण से हम वहां से बड़े बड़े आसानी से क्या कर सकते हैं, पत्थर को लेयर के रूप में निकाल सकते हैं, जितना भी डिजायरेबल साइज का हमें पत्थर चाहिए होता है। और सबसे लास्ट में है ना, और सबसे लास्ट में क्या लिखा हुआ है आपके पास में, ब्लास्टिंग मेथड। ब्लास्टिंग मेथड में क्या होता है, हम लोग एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल करते हैं। आपने पुरानी मूवीज देखी होंगी जिनमें हीरो वगैरह क्या करते हैं, जब उनको जेल हो जाती तो जेल में ब्लास्टिंग मेथड का, डेटोनेटर्स का इस्तेमाल करते थे। ब्लास्टिंग मेथड के थ्रू पत्थरों को चट्टानों से तोड़ के बाहर निकाला जाता है, देखा होगा आपने, उसको हम लोग कहते हैं ब्लास्टिंग मेथड। अब एग्जाम में जो क्वेश्चन आ सकते हैं वो आते हैं ब्लास्टिंग मेथड से, उसको हम लोग थोड़ा आगे देख लेते हैं। देखिए एक बार ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, क्या लिखा क्या लिखा हुआ है। पहले तो इंपॉर्टेंट कुछ नोट लिखे हुए हैं। डिपर जो होता है वो होल, मतलब क्या होता है, जैसे तुम कोई चट्टान है, ये किसके बारे में चल रहा है बेटा, एक्सप्लोजिव मेथड के बारे में कुछ क्वेश्चन चल रहे हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो सुनो एक बार, क्या करते हैं बेटा हम लोग, जो आपके पास चट्टान होती है, जो रॉक होती है ना, उस रॉक में हम लोग पहले एक गड्ढा करते हैं। तो उस गड्ढा करने के लिए लिखा हुआ है ना, उस गड्ढे को, होल को हम लोग पहले क्लीन करते हैं, उसमें से पानी वगैरह जो होता है उसको एक आपके पास में रग पेपर होता है, जैसे आपने सैंड पेपर देखा होगा, इसी तरीके का एक कपड़ा होता है, उस कपड़े को हम लोग क्या करते हैं उसमें घुमाते हैं और इसमें से जो गंदगी या पानी होता है वो उसमें सोख लेता है पानी को वो कपड़ा, और उसको हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, मतलब उसको सुखा देते हैं पूरी तरीके से। तो उस क्लीनिंग करने के लिए जिस टूल का इस्तेमाल किया जाता है होल को क्लीन करने के लिए, उसको डिपर बोलते हैं। और फिर होल में क्या भरते हैं हम लोग, बारूद भर देते हैं या फिर एक्सप्लोजिव मटेरियल भर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल रहे हैं बेटा, होल को क्लीन करने के लिए डिपर का इस्तेमाल करते हैं एक्सप्लोजिव मेथड में। दूसरा स्क्रैपिंग स्पून का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, इसका इस्तेमाल भी होल को क्लीन करने में करते हैं, बाहर निकालने के लिए पानी वगैरह को और गंदगी वगैरह को। नेक्स्ट है आपके पास होल्स को फिल करने के लिए, होल्स को फिल किससे फिल कर रहे हो आप लोग, डेटोनेटर से, सैंड वगैरह से आप इसको फिल कर रहे हो, तो उसके लिए हम लोग जंपिंग रॉड का इस्तेमाल करते हैं होल्स को फिल करने के लिए। Next is fuse wire. Fuse wire का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, देखो कहीं ऐसा ही तो होगा जैसे रॉक थी अभी आपकी, ये रॉक थी, अब मान लो इस रॉक को हम लोग इस मेथड से नहीं कर रहे, हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक होल बनाया, सेम यहाँ पे हमने एक होल बनाया, यहाँ पे एक होल बनाया, यहाँ पे एक होल बनाया, इस तरीके से होल बना दिए, ठीक है। अब क्या करते हैं, इनको फ्यूज वायर के थ्रू कनेक्ट करते हैं। क्या क्यों करते हैं सर फ्यूज वायर के थ्रू कनेक्ट, क्योंकि इनको फ्यूज वायर से कनेक्ट करेंगे तभी जाके तो भाई इनमें क्या होगा, एक्सप्लोजिव होगा। और इनको हमने एक वायर से कनेक्ट कर दिया, मान लो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, एक डेटोनेटर लगा दिया, इस तरीके से हैंडल लगा होता है, और यहाँ पे आपके पास में आपने देखा होगा इसको ऐसे पकड़ के नीचे दबा देते हैं तो ये एकदम बस्ट हो जाता है, जिसके कारण से यहाँ पे ब्लास्ट होने के कारण से अभी फ्यूज वायर कनेक्ट है तो आपस में सब पे इफेक्ट जाता है, सारे एक साथ फटते हैं, जिस कारण से चट्टान से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं अपने स्टोन को। तो ये होता है बेटा ब्लास्टिंग मेथड। तो यहाँ पे बताया गया है कि भरने के लिए, मतलब कि फ्यूज वायर का इस्तेमाल हम लोग सारे होल्स का जो एक्सप्लोजिव मटेरियल, तुमने बम चलाए होंगे ना दिवाली पे, एकदम पटाखे वटाखे जलाए होंगे, तो उनमें भी तो ऐसा ही होता है कि जो आपके होल्स होते हैं उनको फ्यूज वायर से हम लोग कनेक्ट करके रखते हैं। तो फ्यूज वायर से कनेक्ट करने वाली बात चल रही है, तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि फ्यूज वायर का इस्तेमाल हम लोग होल्स में जो एक्सप्लोजिव मटेरियल है उसको कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है मटेरियल कौन कौन से इस्तेमाल होते हैं एक्सप्लोजिव के लिए, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ जाता है। लिखा हुआ है material use as the explosive, कौन कौन से मटेरियल हैं जो एक्सप्लोजिव की तरह इस्तेमाल किए जाएंगे। ठीक है, सुनो, gun cotton is the explosion, बिल्कुल सही कहा आपने, लिख रहा है पहला पहला लिख रहा है इसमें बेटा गन कॉटन की बात करेंगे। गन कॉटन लिखा हुआ है, इसको हम लोग नाइट्रोसेल्यूलोज भी बोलते हैं। ये क्या है बेटा, ये वो मटेरियल है जिनका इस्तेमाल ब्लास्टिंग मेथड में स्टोन को चट्टान से बाहर निकालने के लिए किया जाता है, ब्लास्टिंग मेथड के अंदर है, एक्सप्लोजिव मेथड के अंदर। क्लियर है। अब देखो यहां पे क्या लिखा हुआ है बेटा, सबसे पहले लिखा हुआ है इसे हम लोग नाइट्रोसेल्यूलोज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, नाइट्रोसेल्यूलोज भी कहते हैं। ये आपका HNO3 और H2SO4 को जब हम लोग कॉटन के ऊपर रिएक्ट करवाते हैं, क्या कह रहा हूं मैं, जब हम लोग HNO3 और H2SO4, क्या लिख रहा है, HNO3 and H2SO4 को जब हम लोग कॉटन के ऊपर, जब हम लोग कॉटन के ऊपर रिएक्शन करवाते हैं तो उससे आप लोगों का गन कॉटन बनके तैयार होता है। ठीक है, क्लियर है। तो दो चीज समझो, पहले तो इसको हम लोग नाइट्रोसेल्यूलोज बोलते हैं और ये आपका HNO3 और H2SO4 को जब हम लोग कॉटन या रुई के ऊपर जब हम लोग रिएक्शन करवाते हैं तो ये बनता है। नेक्स्ट है आपका एक्सप्लोजिव कैपेसिटी जो होती है वो डायनामाइट से भी ज्यादा, डायनामाइट क्या होता है इसके बारे में आगे बात करेंगे, डायनामाइट से भी ज्यादा होती है और इसको हम लोग ओपन एटमॉस्फेयर के अंदर भी धमाका कर सकते हैं, एक्सप्लोसिव के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बच्चे ने बहुत बढ़िया बताया कोडाइट के बारे में, कोडाइट आपका नेक्स्ट लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है इस जगह पे, ये आपका गन कॉटन को अभी जो हमने पढ़ा गन कॉटन और नाइट्रोग्लिसरीन को जब हम लोग इन दोनों चीजों को जब हम लोग ग्लिसरीन के अंदर मिला देते हैं, सॉरी जिलेटिन के अंदर, क्या लिख रहा है, जब हम लोग गन कॉटन को और नाइट्रोग्लिसरीन को जिलेटिन के अंदर मिला देते हैं तो आप लोगों का कोडाइट बनके तैयार हो जाता है। नेक्स्ट is Rocky rock भी आपका एक एक्सप्लोजिव मटेरियल है, केमिकल। अभी ये तो बेटा देखो याद करने वाला है, ठीक है, दो चार बार याद करोगे सब कुछ याद हो जाएगा, लेकिन पढ़ जरूर लो, यहां से बाहर नहीं जाएगा, मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। देखो क्या लिख रहा है, केमिकल कंपोजिशन की बात करेंगे, 79% पोटेशियम क्लोराइड और 21% नाइट्रोफिनॉल हम लोग मिलाते हैं और रॉकी रॉक आप नाम का आपका एक एक्सप्लोजिव मटेरियल तैयार होता है। Gun powder, this is made from mixing of the potassium nitrate 75%, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था भाई, ठीक है, 75% नाइट पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर 10% और चारकोल 15% मिला के हम लोग गन पाउडर तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट है डायनामाइट। डायनामाइट आपका कैसे बनता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइट्रोग्लिसरीन 75%, 25% सैंडरी सैंडी जो अर्थ होती है उसको जब हम लोग मिलाते हैं तो आपका डायनामाइट बनके तैयार होता है, ठीक है।
It is explode with the help of detonators. इसको डेटोनेटर्स की सहायता से हम लोग एक्सप्लोर करते हैं। खतरनाक होता है, दूर रह के हम इसका एक्सप्लोजन करते हैं, क्योंकि पास रह के करेंगे तो इससे काफी ज्यादा हार्मफुल हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट लिखा हुआ है इस जगह पे नोट है, डायनामाइट को इन्वर्ट इन्वेंट किया था एल्फ्रेड नोबेल ने, इसको इन्वेंट किया था। एक जीके का एक क्वेश्चन बन सकता है, तो मैंने सोचा यहाँ पे इसको मेंशन कर देना चाहिए, ठीक है बेटा। क्लियर हो गया सभी को, यहाँ तक क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट देखो, अब तीन चीजें होती हैं बेटा, समझने की कोशिश करना, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो जरा दे, देखना ध्यान से। देखो जब हम कोई भी एक मटेरियल बना रहे हैं, जब हम लोग किसी भी एक ऐसी चीज की बात करें, किस चीज की सर, जब हम किसी भी एक प्रोसेस की बात करें तो देखो पत्थर को हमने क्या किया, सबसे पहले हमने रॉक से बाहर निकाला, चट्टान से बाहर निकाला, जैसे हम लोग क्वेरिंग कह रहे थे, पानी जो था उसको क्वेरी सेप कह रहे थे, जंपर टूल का इस्तेमाल कर रहे थे, और निकालने के चार जनरली मेथड थे, एक था एक्सकेवेशन मेथड, दूसरा था वेजिंग मेथड, तीसरा था आप लोगों का कौन सा मेथड था, हीटिंग मेथड, और चौथा था ब्लास्टिंग मेथड। चार मेथड है, चारों याद करा दिए। फिर उसके बाद डायनेम जो सॉरी एक्सप्लोजिव मेथड था उसके बारे में आपको कुछ एक्सप्लेन किया, स्क्रैपिंग स्पून क्या होता है, जंपिंग रॉड क्या होती है, इन सब के बारे में आपको बताया। देन उसके बाद में आपको मैंने अलग अलग टाइप के कुछ एक्सप्लोजिव मटेरियल के बारे में डिस्कशन किया। गन पाउडर है, कोडाइट है, रॉक है, रॉक है, गन पाउडर है, और उसके बाद में आपके पास डायनामाइट है, ठीक है। ये सारी चीजें हमने आपके बारे में बताने की कोशिश की। बेटा बेटा गन पाउडर, एक मिनट रुकना, gum and blasting powder same है, नहीं यार <clears throat> ऐसा नहीं है भाई, है ना। चलो आगे बढ़े, अब देखते हैं हम लोग सर। अब दूसरा पॉइंट आता है सर इसका सीजनिंग। सीजनिंग का मतलब क्या होता है? सीजनिंग का मतलब होता है सुखाना, या फिर एक ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक किसी एक मटेरियल को लेके जाना। मतलब कि मान लीजिए आप लोग एक सुनिए एक बार ये <clears throat> एक मिनट रुकना भाई, एसी चलवा दिया जाए थोड़ा सा, सुनिए भेजना उनको, अच्छा ठीक है कर दिया सर, एक मिनट, चाय भिजवा दो यार, वो वाली भिजवाना, चाय पत्ती वाली। <laughs> चलो करें आगे। <clears throat> तो देखो एक बार मैंने क्या बोला आपको, सीजनिंग ऑफ द स्टोन की बात करेंगे। जब कभी भी किसी एक मटेरियल का हम लोग ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक ले जाना चाहते हैं तो वहां पे सीजनिंग प्रोसेस को फॉलो किया जाता है। अब इसको समझने की कोशिश करेंगे sir, to remove the quarry sap. अब जैसे तुमने बाहर निकाला पत्थर को चट्टान से, तो अब उस पत्थर में मॉइस्चर कंटेंट तो मौजूद होगा कि नहीं होगा? तो जो मॉइस्चर कंटेंट मौजूद होता है उस मॉइस्चर कंटेंट को रिमूव करने को ही हम लोग क्या कहते हैं, सीजनिंग ऑफ द स्टोन कहते हैं। अब देखो क्या लिख रहा है इस जगह पे, सीजनिंग ऑफ द स्टोन. तो लिखा हुआ है to remove the quarry sap. Quarry sap को रिमूव करने के लिए या मॉइस्चर कंटेंट को रिमूव करने का जो प्रोसेस अडॉप्ट किया जाता है उसे हम लोग सीजनिंग ऑफ द स्टोन कहते हैं। क्लियर है? अब यहां पे लिखा हुआ है टाइम ड्यूरेशन फॉर सीजनिंग। अब सीजनिंग कैसे होगी भाई? हाँ सीजनिंग कैसे होगी? सीजनिंग ऐसे होगी कि आपके पास में ग्रीन टी नहीं पीता यार मैं, इतना हेल्दी नहीं रह सकता हूं मैं, ना। तो क्या होगा बेटा, जो आपके पास में ये क्या था, तुम भुलवा देते हो यार मुझे, फ्लो फ्लो मत तोड़ो मेरा, है ना। हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था कि आपके पास जो स्टोन होता है, जब आप उसको चट्टान से बाहर निकालते हो तो मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट होता है। तो उस मॉइस्चर कंटेंट को हम अगर डायरेक्ट यूज करेंगे उस पत्थर को जिसमें ऑलरेडी एक बहुत ज्यादा पानी की मात्रा है, तो जिस स्ट्रक्चर पे इस्तेमाल करेंगे वहां पे कोई फायदा नहीं होगा, उसकी स्ट्रेंथ बहुत कम आएगी, उसमें एफ्लोरेंस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे और वो एक बहुत ही ज्यादा पुअर स्मेल, बैड स्मेल देगा, स्ट्रक्चर पे भद्दा लगेगा, ठीक है। तो उस स्टोन को पहले प्रॉपर सुखाया जाता है। अच्छा, इस टाइम पर जब पानी आपके स्टोन के अंदर प्रेजेंट होता है तो ये आपका काफी सॉफ्ट होता है स्टोन। भाई कोई भी मटेरियल है अगर उसके अंदर पानी प्रेजेंट है तो ऑब्वियसली बात है वो सॉफ्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया है to remove the quarry sap, quarry sap को रिमूव करने की जो प्रोसेस अडॉप्ट की जाती है उसे हम लोग सीजनिंग कहते हैं। अब इसमें जो टाइम ड्यूरेशन लगता है वो छह से बारह महीने लग जाते हैं। पत्थर को जब हम लोग बाहर निकालते हैं तो उसके बाद में आपका छह से बारह महीने लग जाते हैं सीजनिंग करने में, ठीक है। एक अच्छी क्वालिटी का जो स्टोन होता है वो आपका पांच परसेंट से ज्यादा पानी को एब्जॉर्ब नहीं करना चाहिए, मतलब कि उसमें पानी की मात्रा पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। क्लियर बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आपका लिखा हुआ है stone should be rejected from the masonry. एक स्टोन को हम लोग, मैसनरी का मतलब होता है बेटा चिनाई के कार्यों से, जैसे building वगैरह, दीवार वगैरह बना रहे हैं तो चिनाई वगैरह के कामों में एक स्टोन को हम तब रिजेक्ट कर देते हैं जब वो अपने ओरिजिनल वेट के दस परसेंट से ज्यादा पानी को क्या कर देता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, तो उसको हम लोग रिजेक्ट कर देते हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना पड़ेगा। क्लियर हुई यहां तक बात? तो this is the seasoning. Seasoning समझ में आ गई। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा आपका ड्रेसिंग। अब ये ड्रेसिंग वाला पॉइंट एक क्वेश्चन मैंने जो लास्ट में हो रहा था, मैंने बोला था अभी इसको नहीं करेंगे, थोड़ी देर बात करेंगे, इसी क्वेश्चन की बात चल रही थी, ठीक है। देखो एक बार, <clears throat> देखो एक बार क्या लिख रहा है इसमें, dressing of stone, process of giving proper shape and size. किसी भी एक जगह पर जब हम लोग बात करें, किसी भी एक पत्थर को प्रॉपर शेप और साइज देने का जो प्रोसेस होता है उसे हम लोग स्टोन का ड्रेसिंग कहते हैं, ठीक है। क्या लिख रहा है, process of giving the proper shape and size to the stone is called the dressing of stone. तो तीन चीजें हैं, पहला है क्वेरिंग, पहला क्या है बेटा, first is the quarrying. Quarrying के बाद में क्या होगा, दूसरा जो पॉइंट आएगा <clears throat> वो आपके पास में होगा ड्रेस, सॉरी सीजनिंग। सेकंड क्या होगा आपके पास में, सीजनिंग होगा, सीजनिंग होगा। और सीजनिंग के बाद में जो नेक्स्ट होगा आपके पास वो क्या होगा, क्वेरिंग होगा, सॉरी ड्रेसिंग होगा, ठीक है। क्या होगी, ड्रेसिंग होगी। ये एक पूरा प्रोसेस है बेटा ड्रेसिंग। और उसके बाद लास्ट में तो फिनिशिंग होती है, ठीक है ना, रफ ड्रेस। अभी बाद में आपको बताऊंगा स्टोन मैसनरी में कि आपको रफ ड्रेसिंग क्या होती है और आपके पास में प्रॉपर ड्रेसिंग क्या होती है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, ठीक है। चलिए ये समझ में आ गया। अब देखो एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है कि ड्रेसिंग कब की जाती है। तो ड्रेसिंग के दो टाइम है, ड्रेसिंग कब की जाती है, क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछा जाता है। तो पहली बात सुनो, पहली बात सुनो बेटा, सबसे पहले ध्यान से समझने की कोशिश करो। जब आपका पत्थर बाहर निकाला जाता है ना रॉक से, तो उसमें पानी प्रेजेंट होता है। तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि उस टाइम पर आपका जो रॉक या जो आपका पत्थर होता है ना वो काफी सॉफ्ट होता है क्योंकि इसमें पानी प्रेजेंट है। तो अगर मैं इस बात को बोलूं कि ड्रेसिंग कब की जाती है, ध्यान से सुनना, ड्रेसिंग कब की जाती है, इस बात को सुनेंगे ध्यान से। ड्रेसिंग कब की जाती है, सुनना इस बात को ध्यान से, कब की जाती है, <clears throat> ठीक है। तो इस बात के दो एग्जाम, दो आंसर हैं। पहला, पहला क्वेरिंग के बाद, क्वेरिंग के बाद, क्वेरिंग के जस्ट बाद, ठीक है बेटा, एक तो ये आंसर हो सकता है इसका। दूसरा, दूसरा during the seasoning, during the seasoning मतलब सीजनिंग के दौरान, ड्यूरिंग द सीजनिंग। अब बोलोगे सर ये दो, दो कैसे आंसर हो सकते हैं इसके, या तो एक ही टाइम पे किया जाएगा सीजनिंग को। तो इसको बात को ध्यान से सुनो बेटा, बहुत सिंपल है <coughs> बहुत सिंपल है। ड्रेसिंग कब की, ड्रेसिंग मतलब प्रॉपर शेप और साइज में चेंज करना। क्वेरिंग के जस्ट बाद, अच्छा क्वेरिंग के जस्ट बाद क्यों? क्योंकि क्वेरिंग के जस्ट बाद उसमें पानी प्रेजेंट होता है, और जब पानी प्रेजेंट होता है आपका तो उस टाइम पर वो स्मूथ होता है, जिसके कारण से उसकी ड्रेसिंग करना आसान होगा। दूसरी चीज मैंने लिखा ड्यूरिंग द सीजनिंग, तो बेटा क्वेरिंग के जस्ट बाद ही तो सीजनिंग होती कि नहीं होती? <clears throat> समझ में आ रही बात? क्वेरिंग के जस्ट बाद ही तो सीजनिंग होती है, तो या तो ऐसे बोल दो कि क्वेरिंग के बाद या फिर बोल दो सीजनिंग के दौरान, एक ही बात है, ठीक है। दोनों क्या है बेटा? दोनों एक ही बात है, <clears throat> दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो अब इस बात को थोड़ा समझ लेते हैं और पढ़ लेते हैं, ऊपर लिखा भी हुआ है, ठीक है, दोनों एक ही बात है। क्या लिख रहा है इसमें? Dressing should be done during the seasoning. Dressing जो होती है वो सीजनिंग के दौरान की जानी चाहिए, because moisture content present in the stone make the sand smooth. जो मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट है वो स्टोन को स्मूथ बनाता है, इसीलिए हमेशा जो ड्रेसिंग होती है वो सीजनिंग के दौरान हमें करनी चाहिए। ये बात सभी को समझ में आ गई, क्लियर है सभी को? चलो अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा एक बात समझने की कोशिश और करते हैं इस जगह पे। देखो मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों को करवाया था, लास्ट क्वेश्चन ये वाला था। अब इसका आंसर आप लोग देंगे जल्दी से कमेंट बॉक्स में, तीस सेकंड का आपके पास टाइम है और आंसर देंगे इसका। <clears throat> तीस सेकंड का टाइम है, इसका आंसर देंगे जल्दी से, गलत नहीं होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए भाई, ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए, जबरदस्त आना चाहिए आंसर, ठीक है। आंसर एक परसेंट गलत नहीं होना चाहिए भाई, आंसर बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए <clears throat> इसका, ठीक है, बिल्कुल आंसर गलत नहीं होना चाहिए। देखो एक बार जल्दी से क्या लिख रहा है इसका आंसर बताएं जल्दी से। आपका लेक्चर नंबर वन है sir ji, thank you so much. और डेली, और ये चीज बताना कि डेली कौन कौन आएगा क्लास के अंदर, है ना, डेली आना है बेटे। कल हम लोग कौन सा चैप्टर पढ़ेंगे इसके बारे में बहुत जल्दी से नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और आप मेरे साथ जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है वहां पे कनेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, ठीक है, तो वहां पे आप लोगों को कनेक्ट हो जाना है। Okay, got it, I think आप लोगों को सभी को आंसर पता चल गया होगा। सर ड्रेसिंग कब की जाएगी? Immediately after the quarrying, after the seasoning, after the month of the quarrying, just before the construction. तो देखो ये गलत, ये गलत, मतलब जस्ट बिफोर कंस्ट्रक्शन से पहले गलत, मतलब कंस्ट्रक्शन से पहले तो किसको पानी में डुबोते हैं, तो मैं एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इस ईंट को हम लोग कंस्ट्रक्शन से पहले पानी में डुबोते हैं ना, वो एक क्वेश्चन आता है, उसका आंसर ये हो सकता था, लेकिन ये बाद में बताऊंगा। After three months of quarrying गलत है, उसके बाद में सीजनिंग के बाद में नहीं, सीजनिंग के बाद में तो वो हार्ड हो जाएगा, पानी निकल जाएगा। इमीडिएटली आफ्टर द क्वारिंग, तो A is the correct answer. बहुत बढ़िया, क्लियर है सभी को? चलो बहुत बढ़िया, सब लोग आएंगे, मतलब दिल्ली आओगे कि नहीं आओगे? बहुत बढ़िया, चलिए <clears throat> ओके, तो ये समझ में आया बेटा, A is the correct answer. Answer देखेंगे बेटा, 100% बच्चों ने इसका आंसर सही दिया, बहुत ही सुंदर लगा मुझे। अब आ जाते हैं हम लोग कुछ और क्वेश्चन के ऊपर, देखो जरा एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, <clears throat> मार्बल इज क्वार्ड बाई, ये मैं आपको याद करा रहा हूं बेटा, मार्बल की क्वेरिंग किस मेथड से की जाती है, तो ये ध्यान रखेंगे एक्सकेवेशन मेथड से आपकी मार्बल की क्वेरिंग की जाती है। बी आपको आंसर ध्यान रखना है। अब कमेंट बॉक्स में सभी लोग इसका आंसर देंगे, लिखोगे मार्बल, ऐसे लिखना आंसर, मार्बल मार्बल और आगे लिखो एक्सकेवेशन। जल्दी से कमेंट बॉक्स में ये आंसर आ जाना चाहिए आपका। <clears throat> ऐसे लिखो सेम टू सेम, याद करने के यही तरीका है बेटा। मार्बल लिखो और डैश लगा के आगे लिख दो एक्सकेवेशन। क्या लिख दो बेटा? मार्बल लिखो और आगे लिख दो एक्सकेवेशन। इतना हमको कभी भी क्लियर नहीं हुआ बेटा, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, ऐसे ही क्लियर होगा। रेगुलर आप क्लास लीजिए, मजा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। ओके, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, लेकिन आप टेलीग्राम पे कनेक्ट हो जाओ, ठीक है। मैंने टेलीग्राम चैनल आपको बताया था, Telegram channel is Devesh sir PW, ठीक है, स्पेस है सर के बीच में, देवेश सर के बीच में, फिर एक डैश है और उसके बाद एक स्पेस है और उसके बाद पीडब्ल्यू लिखा हुआ है, ठीक है। This is the Telegram channel, आप यहाँ पे भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग मेरे साथ कनेक्ट हो जाइए, ठीक है, कनेक्ट हो जाइए, मैं आपको यहाँ पे भी प्रोवाइड करवा दूंगा इस चीज को, ठीक है बेटा, no problem, no problem, okay. चलिए ओके, हाँ, मार्बल एक्सकेवेशन, मार्बल एक्सकेवेशन बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। आप भूलोगे तो नहीं मार्बल एक्सकेवेशन को मेरे प्यारे बच्चों, भूलना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ये सबको याद हो गया। पीडीएफ आपको तुरंत मिल जाएगा, बस आप एक बार इस चैनल पे कनेक्ट हो जाइए, आपको इस चैनल पे पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है sir. The tendency of stone is split along, ये क्वेश्चन अच्छा है भाई कि एक निश्चित दिशा में स्टोन का टूटने की जो प्रवृत्ति होती है उसे क्या कहते हैं। ये क्वेश्चन बच्चे मोस्ट ऑफ बच्चों को पता होता है, ये हम लोग कब पढ़ रहे होते हैं, ग्रेजुएशन के टाइम पे भी पढ़ते हैं, स्कूल टाइम में भी पढ़ते हैं, ठीक है। टेक्सचर बोलते हैं, फ्रैक्चर बोलते हैं, क्लीवेज बोलते हैं या स्ट्रक्चर बोलते हैं। आंसर देंगे जल्दी से, जल्दी से आंसर देंगे बेटा इसका, जल्दी से आंसर देंगे। एक बार डिस्क्रिप्शन में भी डाल दे, डाल दीजिए, मैं एक बार डाल देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, मेरा तो फोन ही ऑफ हो गया एक बार, हमारे एक बार <clears throat> आप एक बार डाल डाल दीजिए इसमें ये, हाँ <clears throat> जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी से ये डाल दीजिए, <clears throat> ठीक है, जल्दी से एक बार बताइए क्या आंसर आएगा बेटा इसका, क्या आंसर आएगा। <clears throat> <clears throat> जल्दी से डाल दीजिए। इसके बाद डैश लगाना है, एक डैश लगाइए, उसके बाद स्पेस नहीं है इसी के साथ में ना, बैक आइए, डैश को एकदम कनेक्ट करके लगाइए, हाँ। इसके बाद स्पेस और फिर पी डब्ल्यू कैपिटल, बस इसको भेज दीजिए, या फिर डायरेक्ट इसमें आप लिंक भी शेयर कर सकते हैं टेलीग्राम पे अगर हैं तो कनेक्ट करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या दिया आप लोगों ने? इसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चे? इसको C answer, cleavage is the correct answer. क्या कहेंगे बच्चे? Cleavage is the correct answer, C is the correct answer. बहुत बढ़िया, जबरदस्त आंसर दे रहे हो भाई साहब, मजा आ गया आप लोगों को देख के, ठीक है। चलो आगे बढ़े बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका, लिखा हुआ है building stone can be dress. ये क्वेश्चन देखो, ये दूसरे तरीके से पूछा हुआ है, तीस सेकंड का टाइम दूंगा आप लोगों को, आंसर बताइए क्या आंसर आएगा बच्चे, आंसर बताइए जल्दी से, क्या आंसर आएगा इसका, जल्दी से आंसर दीजिए क्या आंसर आएगा इसका, जल्दी से आंसर दीजिए क्या आंसर आएगा। Quarrying building stone can be dressed easily. Building stone को ड्रेसिंग हम लोग कब आसानी से कर सकते हैं? जस्ट आफ्टर क्वेरिंग, दूसरा है after seasoning, after some month of quarrying, any time. अब देखो ये वाला क्वेश्चन आपका अच्छे तरीके से पूछा हुआ है, सेम वही है लेकिन दूसरे तरीके से, just after quarrying, after seasoning, answer सबका सही आना चाहिए भाई, ठीक है। तो क्या आंसर आएगा बच्चे, क्या आंसर आएगा देखते हैं एक बार। यहाँ पे देंगे हम answer, answer A is the correct for this question, right. So A is the correct answer, very nice, बहुत बढ़िया, A is the correct answer. Next question के बारे में बात कर लेते हैं। सम मंथ ऑफ क्वेरिंग एक बच्चा बोल रहा है, गलत बोल रहा है भाई। चलो आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं हम लोग, आगे बढ़ सकते हैं। अब हमारा आ गया एक नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है टेस्ट ऑफ स्टोन, ठीक है बेटा, टेस्ट ऑफ स्टोन। बेटा देखो मजा आ रहा है तो रेगुलर पढ़ते रहो, मजा आ रहा है तभी आप सौ के सौ बच्चे क्लास में बैठे हुए हो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बात करते हैं, डिस्कशन करते हैं और अच्छा सा। अब आ गया बेटा टेस्ट। टेस्ट बहुत फास्ट पढ़ाऊंगा, बहुत सिस्टमेटिक वे में पढ़ाऊंगा, एक भी टेस्ट ऐसा नहीं होगा जो दिमाग से निकल जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें हम लोग, जल्दी से कमेंट बॉक्स में एक बार दिल विल आग बाग सब कुछ आ जाना चाहिए भाई, ताकि पता चले मुझे कि क्या एनर्जी चल रही है क्लास में, कितना आपको समझ में आ रहा है, कितना आप लोग क्लास को एंजॉय कर रहे हो। प्लीज एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे सभी लोग, जबरदस्त तरीके से एनर्जी दिख जानी चाहिए। आगे बढ़ेंगे, दो घंटे हो चुके हैं, एनर्जी बोला था शुरू से लास्ट तक, चाहे चार घंटे पढ़े, दस घंटे पढ़े, पांच घंटे पढ़े, सेम रहने वाली है। तो आप लोग इस एनर्जी को मेरे साथ बनाए रखिए, ठीक है। आप लोग यदि डिमांड करेंगे, एक मैं ऐसा भी सेशन लेके आऊंगा जब एग्जाम आपका पास होगा, एक ही पूरे पेपर को सॉल्व कराऊंगा जिसमें सारे सब्जेक्ट होंगे, जिसमें सिर्फ क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन का पेपर रहेगा, हंड्रेड क्वेश्चन पेपर रहेगा, hundred question all subject paper, all subject, जैसा आपके एग्जाम में आता है पेपर, ऑल सब्जेक्ट पेपर, उसको एकदम कंप्लीट डिटेल में, न्यूमेरिकल भी होंगे, वन लाइनर भी होंगे, उसके अंदर सारे सब्जेक्ट होंगे, सब कुछ होगा, और इस तरीके से आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा उसको, ठीक है बेटा, इस तरीके से आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा। आप लोग तैयार हो तो बताइए कमेंट बॉक्स में। हंड्रेड क्वेश्चन का कंप्लीट मॉक टेस्ट इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, कंप्लीट मॉक टेस्ट, कंप्लीट मॉक टेस्ट इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है, फुल लेंथ मॉक टेस्ट इसको बोलते हो, कंप्लीट या full length, full length complete mock test आपको बताऊंगा। हंड्रेड क्वेश्चन का होगा, सारे सब्जेक्ट होंगे, उनको पूरे को डिटेल में बताऊंगा, ठीक है बेटे। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले टेस्ट ऑफ द स्टोन। अब देखो स्टोन के बारे में हमने पढ़ लिया, इसका क्लासिफिकेशन बेसिक्स, इसके बारे में हमने आ, इसकी प्रोसेस को पढ़ लिया, उसके बाद में टेस्ट ऑफ द स्टोन आ गया। अब देखो जरा एसिड टेस्ट, इसमें क्लास है किसी की इसके बाद, हाँ कितने बजे, साढ़े बारह टाइम है अभी, कोई नहीं, देखेंगे एक बार नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, एसिड टेस्ट के बारे में बात करेंगे। तो एसिड टेस्ट देखो क्या है आपका, ठीक है। देखो सबसे पहले देखेंगे एसिड टेस्ट क्या होता है, समझने की कोशिश करेंगे। <clears throat> बेटा टेलीग्राम करवा तो दिया, टेलीग्राम का लिंक क्या है, तुम आप हो टेलीग्राम पे, आप हैं टेलीग्राम पे? नहीं है तो टेलीग्राम पे बेटा ये सर्च कर लो, मिल जाऊंगा मैं आपको, है ना, मिल जाऊंगा मैं आपको, इस इस नंबर इस वाले नाम से आपको मैं मिल जाऊंगा। बस ये ध्यान रखना, सर के बाद में स्पेस, ये जो डैश है एकदम टच में है और यहाँ पे स्पेस देके फिर पीडब्ल्यू है, ठीक है। ढूंढोगे तो मिल जाऊंगा, इस नाम को आप सर्च कर लेना, ठीक है। चलो बेटा अब देखो कैसे होता है, इस बात को समझते हैं। आज जितना हो जाएगा उतना पढ़ लेते हैं, कल हम लोग इसको कवर करेंगे और नेक्स्ट वाला चैप्टर भी पढ़ेंगे, ठीक है। चलो आज पहली क्लास थी तो थोड़ा एनर्जी आने में टाइम लग रहा है, ओके। क्लास का टाइमिंग है बेटा डेली आठ दस बजे से लेकर के और ट्वेल्व ट्वेल्व तक है, दस से बारह, दस से बारह आपका टाइमिंग है, टाइमिंग है डेली मॉर्निंग में, ठीक है। चलो देखो क्या क्या करते हैं हम लोग, एसिड टेस्ट को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे एसिड टेस्ट क्या होता है, तो प्रोसीजर समझेंगे इसका। हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले 0.5 से 1 नॉर्मेलिटी वाला सैंपल ले लेते हैं स्टोन का, उसके बाद उसको HCl के एक सॉल्यूशन के अंदर रखते हैं। एसिड टेस्ट कर रहे हैं हम लोग, स्टोन में एसिड प्रेजेंट है या नहीं इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं। टेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है बेटा। तो सबसे पहले देखते हैं एक बार, सबसे पहले देखते हैं एक बार 0.5 से 1 न्यूटन सैंपल हम लोग लेते हैं, उसको HCl के सॉल्यूशन में हम लोग डुबो के डाल देते हैं सात दिन के लिए। और अगर मान लो सात दिन तक डुबो के रखने के बाद यदि उस पत्थर के किनारे झड़ जाते हैं, पाउडर के रूप में झड़ के गिर जाते हैं, उसमें बिखर जाते हैं, तो इसका मतलब आपका जो जो आपका स्टोन है वो पुअर वेदरिंग रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी को शो करता है। मतलब कि मौसम के खिलाफ जो विरोध है वो उसके काफी कमजोर है, मौसम के खिलाफ विरोध नहीं कर पा रहा है, पहला पॉइंट। दूसरा, यदि उसमें आपका जो पत्थर है उसके किनारे पाउडर के रूप में झड़के नहीं गिरते हैं, इसका मतलब वो काफी मजबूत स्टोन है आपका, ठीक है। तो क्या लिख रहा है बेटा, टेक 0.5 टू 1 न्यूटन सैंपल ले लीजिए HCl के। अच्छा, HCl का सॉल्यूशन भी ऐसे नहीं बनेगा, ये आपका सॉल्यूशन है, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका पांच परसेंट एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, लेकिन 95 परसेंट आपका पानी ही मौजूद है। तो 95 परसेंट पानी और 5 परसेंट एच सी एल के सॉल्यूशन को मिला के एक घोल बनाते हैं। इसमें इस स्टोन सैंपल को हम लोग सात दिन तक के लिए डुबो के रखते हैं। यदि इसके किनारे, यदि एजेस मतलब किनारे पाउडर के रूप में टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, गिर जाते हैं, झड़ जाते हैं, तो ये पुअर वेदरिंग रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी को दिखाता है, अदरवाइज ये अच्छी रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी को दिखाएगा यदि पाउडर के रूप में नहीं झड़ेगा तो। क्लियर हो गया।
नेक्स्ट पॉइंट की हम लोग बात करते हैं, तो नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, ये जो आपका टेस्ट है ये सैंड स्टोन के लिए किया जाता है, लेकिन ये जो आपका टेस्ट है लाइम स्टोन के लिए नहीं किया जाता। अच्छा, ऐसा हम लोग क्यों बोल रहे हैं कि सारे लाइम स्टोन के लिए नहीं किया जाता? क्योंकि पाउडर जो प्रेजेंट होता है, जो पाउडर के रूप में झड़ाना, पत्थर के जो किनारे पाउडर के रूप में झड़े, तो हम ये मानते हैं कि पत्थर के किनारों पर CaCO3 यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि लाइमस्टोन उपस्थित था। क्या कह रहा हूं मैं? इस पत्थर के किनारों पर कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि CaCO3 limestone उपस्थित था और इस कारण से ही ये आपका झड़ नहीं पाया। क्या कह रहा हूं मैं? इस कारण से ये आप सॉरी इस कारण से आपका पाउडर के रूप में झड़ जाता है। तो जब ये पाउडर जो हम लोग बोल रहे थे अभी टेस्ट में, जब ये CaCO3 की उपस्थिति को ही शो कर रहा है, CaCO3 की लिख रहा है ना, powder present represent the presence of CaCO3 की उपस्थिति को शो कर रहा है, तो हम लोग कैसे इसको लाइमस्टोन के लिए यूज कर सकते हैं? नहीं कर सकते। समझ में आ रहा है? समझ में आ रही है? ठीक है, चलो, तो मैंने क्लियरली आपको बोल दिया ये जो टेस्ट है आपका ये सैंडस्टोन के लिए किया जाएगा, ठीक है, लाइमस्टोन के लिए नहीं किया जाएगा। लाइमस्टोन और कैल्शियम कार्बोनेट एक ही तो बात है दोस्त, क्लियर है, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं सर आगे नेक्स्ट टेस्ट की तरफ, समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टेस्ट है आपका कौन सा, बस नेक्स्ट टेस्ट की बात कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे। और कंटिन्यू करना मेरे साथ में, कोई भी बच्चा क्लास के अंदर इसी तरीके का भाई आप लोग एटीट्यूड रखिएगा, ठीक है। चलिए पढ़ेंगे एक बार। एट्रीशन टेस्ट क्या होता है? लिख रहा है कि स्टोन का जो वियरिंग रेजिस्टेंस होता है, वियरिंग का मतलब समझते हो, वियरिंग मतलब कोई चीज को पहन लेना, मतलब कि स्टोन अपने ऊपर कितने लोड को वियर कर पा रहा है, इसका टेस्ट होता है एट्रीशन टेस्ट। समझ में आया? स्टोन अपने ऊपर कितने लोड को, कितने वजन को या फिर कितने लोड को, स्ट्रेस को कैरी कर पा रहा है, पहन पा रहा है, उसका टेस्ट है एट्रीशन टेस्ट। कौन सी मशीन इस्तेमाल होगी? तो डोवेल टेस्टिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाएगा। पहली बात, इसका एम, उद्देश्य आपको पता होना चाहिए किसके लिए किया जा रहा है। दूसरा, मशीन का नाम क्या है। तीसरा, प्रोसीजर क्या है। चौथा, रिजल्ट क्या है। चार से पांच चीज आपको पता होनी चाहिए। देखो क्या करते हैं इस डॉवेल टेस्टिंग मशीन के अंदर, समझना इस बात को, डॉवेल टेस्टिंग मशीन के अंदर, इन दिस टेस्ट मशीन के अंदर दो सिलेंडर होते हैं। क्या लिख रहा है बेटा? इन दिस टेस्टिंग मशीन, इस मशीन के अंदर दो सिलेंडर होते हैं, एक 34 सेंटीमीटर का, एक 20 सेंटीमीटर का, जो कि 30 डिग्री पर हॉरिजॉन्टली एक दूसरे के साथ में सिचुएटेड रहते हैं। इन सिलेंडर के अंदर 60 mm साइज का स्टोन हम लोग डालते हैं। 60 mm, ऐसा नहीं एक ही पत्थर, कई सारे 60 mm साइज के पत्थर डालते हैं और सिलेंडर को हम लोग 30 आरपीएम पर 5 घंटे तक रोटेट करते हैं। क्या बोला मैंने? दो आपके पास सिलेंडर हैं, एक आपके पास में क्या लिख रहा है 34 सेंटीमीटर का है, एक 20 सेंटीमीटर का, 30 डिग्री पर आपके पास टिल्ट होते हैं और हॉरिजॉन्टल के साथ। इसके अंदर 60 सेंटीमीटर का हम 60 सेंटीमीटर साइज का हम लोग, सॉरी 60 mm साइज का स्टोन हम लोग डालते हैं, 30 आरपीएम पर 5 घंटे तक घुमाते हैं। घुमाने के बाद क्या होगा, जैसे मिक्सी में तुम कोई मटेरियल डाल रहे हो, घुमा रहे हो, तो क्या होगा, वो ब्लेड्स की वजह से पाउडर के रूप में बदल जाती है। तो यहाँ पे ऐसा होता है कि आपके पास इस ड्रम के अंदर एक अरेंजमेंट लगा होता है, ब्लेडिंग अरेंजमेंट, जब घुमाते हैं इसको आरपीएम पर, कितने आरपीएम पर, 33 आरपीएम पर, और सॉरी 30 आरपीएम पर 5 घंटे के लिए घुमाते हैं, तो पत्थर आपस में टकराते हैं और वो टुकड़ों के रूप में, पाउडर के रूप में झड़ना, टूटना चालू कर देते हैं। अब टूटने के बाद 5 घंटे घुमाने के बाद हम इसको एक 1.5 mm की छलनी में से छानते हैं, मतलब कि सीव करते हैं, सीव करते हैं। सीव करने के बाद में फाइनली क्या होता है बेटा, परसेंटेज वियर की बात करेंगे। परसेंटेज वियर का मतलब ये होता है कि जब इसके ऊपर लोड आया, आपस में टकराए, तो एक दूसरे के ऊपर लोड डाल रहे हैं, स्ट्रेस क्रिएट कर रहे हैं, तो वहां पर क्या होगा, पत्थर कितने लोड को कैरी कर पाया। अगर लोड को कैरी कर पाया होगा तो वो टूटा नहीं होगा, अगर लोड को उसने कैरी नहीं किया होगा तो ऑब्वियस सी बात है वो झड़ना चालू कर गया होगा, टूटना चालू कर दिया होगा उसने। तो यहाँ पे एक चीज लिखी हुई है, initial loss in weight upon initial weight into hundred. इसका मतलब ये हुआ कि पहले आपने पत्थर को जब लिया था 60 एम एम के साइज के स्टोन को, तो आपने उनका वजन कर लिया, जो भी एक सैंपल लिया और उसका आपने वजन कर लिया, और वजन करके मान लो उसका वजन था, मान लो फॉर एग्जाम्पल उसका वजन था 100 किलो, ठीक है। अब आपने उस मशीन के अंदर लिया, उसको डाला, उसको घुमाया 30 आरपीएम पर 5 घंटे के लिए। उसके बाद में आपने 1.5 एम एम सीव से उसको छान दिया। छानने के बाद में जो ऊपर शेष रह गया, शेष रह गया छलनी के अंदर, पाउडर तो झड़ के नीचे चला गया, अब जो शेष रह गया वो ऑब्वियस सी बात है उसका वजन जो होगा वो इनिशियल वेट से कम होगा, तो लॉस हो गया वेट के अंदर। तो loss in weight upon initial weight into hundred किया, तो अब हमें ये पता चलेगा उस स्टोन की लोड को वियर करने की कैपेसिटी क्या है। तो यहां पे लिखा हुआ है for a good building stone के लिए बियरिंग कैपेसिटी जो होती है should not be greater than three percent, तीन परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब ये होता है कि आपके पास जो परसेंटेज वियर है, मतलब जो स्टोन आपका घिस के पाउडर के रूप में बदल गया, तीन परसेंट से ज्यादा वो अपना वेट लॉस नहीं करना चाहिए, इतना आपको ध्यान रखना है। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे। आज हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। ठीक है बेटा, क्लियर हुआ सभी को? जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे और कितना आपको समझ में आया। कल हम इसको कंप्लीट करेंगे, ज्यादा नहीं बचा है, थोड़ा सा बचा हुआ है, टेंशन वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। जल्दी से एक बार बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों को कैसी लगी आपकी क्लास। कल वाली क्लास में सब कुछ एकदम प्रॉपर वे में यहीं से शुरू करूंगा और नेक्स्ट वाला चैप्टर भी हम लोग पढ़ेंगे। तो एक तो आपकी जो क्लास का टाइम है, क्लास का जो टाइम है, बहुत सारे बच्चे लेट आए होंगे, वो टाइम आपका है टेन टू ट्वेल्व मॉर्निंग में, ठीक है, टेन टू ट्वेल्व मॉर्निंग में। और यहाँ पे हम लोग डेली डेली हम लोग पढ़ेंगे, डेली क्लास टाइम है आपका ये, ठीक है। उसके बाद आप लोग मेरे साथ में टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल का मैंने जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल था उसका मैंने आपको लिंक दिया था, ठीक है, जिसमें मैंने आपको बताया था this is the Telegram channel, जहाँ पे आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ओके। और जैसे लिख रहा हूँ वैसे ही इसको सर्च करना, ओके। इसके अलावा आप लोगों को कल से हम डेली क्लास लेंगे, मजा आएगा क्लास के अंदर। इसके कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा ये वीडियो का, ये तो आपका चैट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताइएगा आपको इस सेशन कैसा लगा है, ठीक है।
सारी चीजें आप लोगों को पढ़ाई जाएंगी जो प्रॉमिस आपसे किए गए थे क्लास के अंदर। कल आपको एक सेशन लिया था जिसमें हमने आपको सारी चीजें बताई थी, वो सारे प्रॉमिसेस आपके कंप्लीट किए जाएंगे। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से इस क्लास को पढ़ रहे होंगे, बेहतरीन तरीके से आप लोगों को कंटेंट दिया जा रहा है। कल की क्लास में इसी एनर्जी के साथ मैं मिलूंगा, सेम एनर्जी के साथ आप लोग भी तैयार रहिएगा, ठीक है। होगा सर ये क्लास से डेफिनेटली बेटा ssc je या हर एक बच्चे को इस क्लास से फायदा होगा, it's my promise to you, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम उठा के देख लीजिए, यहां से आपको क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को पसंद आया होगा सेशन। और इसका जो पीडीएफ है वो आज जो पीडब्ल्यू का जो ऑफिशियल चैनल है उस पे, या फिर जो ऐप है आपका और पीडब्ल्यू ऐप, वहां पे आपको डाउनलोड कर लीजिए, उस पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो दूसरी चीज आप लोगों का जो पीडीएफ है साथ के साथ क्लासेस भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में यहीं पर अवेलेबल रहेंगी, आप कितनी भी बार इसको देख सकते हो। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करके जरूर बताना आपको क्लास कैसी लगती है, ठीक है। चलिए पोल को ठीक करा देना, पोल ठीक है, मैं क्या कराऊंगा भाई इसमें पोल को ठीक, ठीक है। चलिए ओके, हाँ टाइम को थोड़ा बढ़ा देंगे, आज इसमें क्लास है किसकी, किसी की ऑलरेडी, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, एंड तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया। Thank you so much, take care, love you all, see you tomorrow.